आज के टाइम के अंदर जितने भी एआई के टूल्स यूजर हैं, चाहे वो चैट जीपीटी हो, चाहे वो मिड जर्नी हो या कोई भी एआई के टूल्स हो, इन सभी के अंदर एक बहुत ही कॉमन चीज है और वो कॉमन चीज ये है कि आप कोई भी अपना प्रॉम्प्ट लिखते हैं तो उस प्रॉम्प्ट के जरिए आपको क्या मिलता है, टेक्स्ट रिटर्न होता है या फिर इमेज रिटर्न होती है या फिर वीडियो रिटर्न होती है। मार्केट के अंदर बहुत सारे चैटबॉट आ चुके हैं जो कि आपसे बात करते हैं, लेकिन इन सभी में एक कॉमन फंक्शनैलिटी है और वो कॉमन फंक्शनैलिटी है ये सारे जो एआई के सॉफ्टवेयर है वो आपके टेक्स्ट पे वर्किंग करते हैं। लेकिन एआई तो नंबर पे वर्क करती है क्योंकि एआई Machine Learning के थ्रू काम करती है, Deep Learning के थ्रू काम करती है। तो ये सारा जो वर्किंग होता है वो नंबर्स के ऊपर होता है। लेकिन हम जो इनपुट के तौर पे दे रहे हैं, मतलब हम जो प्रॉम्प्ट के तौर पे दे रहे हैं वो तो एक टेक्स्ट होता है। तो गाइज इसी चीज के लिए हमें पढ़ना होता है NLP, yes, natural language processing. इस Natural Language Processing के जरिए हम ये समझते हैं कि हम जो भी अपना प्रॉम्प्ट दे रहे हैं या जो भी अपना टेक्स्ट लिख रहे हैं उस टेक्स्ट को कैसे फिल्टर किया जाता है, उस टेक्स्ट को कैसे क्लीन किया जाता है और उस टेक्स्ट को नंबर के अंदर कैसे कन्वर्ट किया जाता है, ताकि हम एआई को ये जो टेक्स्ट है वो दे सकें और हमारा जो डिजायर आउटपुट है वो हम गेट कर सकें। तो इस कंप्लीट प्लेलिस्ट के जरिए हम इसे डिटेल के साथ यहाँ पर देखने वाले हैं। तो गाइस फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम यहाँ पर NLP की प्लेलिस्ट को। यदि आपको Python, Machine Learning, Data Science and data analysis जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है, इसके लिए WsCube Tech के online एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप हमारी टू डेमो फ्री क्लासेस ले सकते हैं। Okay Google, play Bollywood song.
Playing on YouTube.
Ruhi तुम किससे?
Wow, that is a nice feature. Yes, ये बहुत, ओ, ओ, बहुत, ओ, सॉरी, दैट्स, ये बहुत ही अच्छा फीचर है गूगल का, जिसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, हम किसी भी कमांड के थ्रू कुछ भी चीज रन करवा सकते हैं, चाहे वो फोन कॉल से रिलेटेड हो या फिर बॉलीवुड सॉन्ग से रिलेटेड हो या इससे किसी भी नाम से रिलेटेड हो। ये कभी आपने सोचा है ये कैसे बिल्ड हुआ है? या फिर आप सभी ने कभी ना कभी एलेक्सा जैसी चीजें परचेस की होगी, या फिर आप सभी ने गूगल ट्रांसलेट का यूज जरूर किया होगा। लाइफ के अंदर इन सभी चीजों का यूज एनी टाइम कभी ना कभी आप चीजों के अंदर करते ही रहते हैं। क्या आप सभी ने सोचा है ये सारी जो प्रोसेस होते हैं वो किस बेसिस पे होते हैं? क्या ऐसी चीज है, क्या ऐसी एक टेक्नोलॉजी है जिसके बेसिस पे ये सब कुछ काम होता है? तो आज के इस कंप्लीट वीडियो के जरिए हम यहाँ पर समझने वाले हैं कि ये जो टेक्नोलॉजी है ये टेक्नोलॉजी कैसे रन करती है, जिसका नाम है Natural Language Processing.
यस, आज के इस वीडियो के जरिए हम समझने वाले हैं Natural Language Processing क्या होता है और ये जो वॉइस असिस्टेंट है इसके पीछे ऐसे क्या चीज चल रही होती है कि हम कुछ भी बोलते हैं तो ये उसे सर्च करता है और सर्च करके उसका जो भी आंसर होता है वो आंसर देता है। या फिर आपके पास ट्रांसलेटर के अंदर ऐसी क्या टेक्निक्स होती है जिसकी वजह से वो हमारी जो सेंटेंस हम देते हैं उसे ट्रांसलेट कर देता है। तो आज के इस कंप्लीट वीडियो के जरिए हम समझने वाले हैं Natural Language Processing के बारे में। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। ओके, तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा Natural Language Processing के बारे में। Natural Language Processing आपके पास क्या काम करती है, तो जो भी आप सिंटैक्स कर रहे हैं, मतलब जो भी आप बोल रहे हैं उसको क्या करती है, टेक्स्ट के अंदर कन्वर्ट करने का काम करती है, या फिर एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने का काम करती है, या आपके पास और भी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स हैं यहाँ पर, जैसे स्पेलिंग चेकिंग का काम करती है। तो देखिए आपके पास जो भी लैंग्वेज से रिलेटेड जो भी वर्क होता है वो सारा काम आपके पास Natural Language Processing करती है। Natural Language Processing की डेफिनेशन के ऊपर चले तो जो प्रोसेसिंग है एक टेक्निक्स है जिसकी थ्रू आप क्या करते हैं, मशीन जो आपकी लैंग्वेज है, जो ह्यूमंस की लैंग्वेज है, उसे अंडरस्टैंडिंग करती है, उसे एनालिसिस करती है, फिर उसके बाद इंटरप्ट करके हुए एक कोई भी बेस्ट आंसर दिखाती है। अब ये जरूरी नहीं है कि आपके पास ह्यूमंस की राय आपके पास लैंग्वेज हो, आपके पास कंप्यूटर की भी लैंग्वेज हो सकती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की लैंग्वेज हो सकती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब बाइनरी कोडेड हो सकता है। तो बेसिकली बात करें आज के टाइम के अंदर आप सभी ने कुछ ना कुछ ऐसे डिवाइस देखे होंगे जो कि लैंग्वेज बेसिस पे काम करते हैं, या फिर आपके पास यहाँ पर कंप्यूटर लैंग्वेज के बेसिस पे काम करते हैं। तो बेसिकली उन सभी के पीछे, मतलब जहां पे भी आपका लैंग्वेज का यूज होता है, उन सभी के पीछे आपके पास क्या यूज कर रखा होता है, NLP का यूज किया होता है। Natural Language Processing को शॉर्ट फॉर्म में NLP बोलते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे NLP का यूज कर रखा होता है। चलिए इसके लाइव डेमोटेशन देखते हैं। जैसा एक फर्स्ट डेमोटेशन तो आपने देखा है, अभी जस्ट मैंने आपको बताया था हमारे फोन के अंदर, यस आपका, आप, आप सभी के फोन के अंदर एक गूगल असिस्टेंट होता है। जैसे कि मैं इसके अंदर ट्राई कर रहा हूं यहाँ पर फिर से एक बार, okay Google, what is your name,
My name's the Google Assistant. I just wish that everyone had a nickname as cool as mine. Would you like me to give you a super cool nickname?
bye Google. Okay, तो
That's too bad. I've been told I give pretty good nicknames.
Okay, इस, इसने बहुत ही अच्छा नाम पूछा है हमसे कि भाई इसका निकनेम क्या होना चाहिए, बट हम नेम नहीं दे रहे।
Talk to you later.
अ, एक और, एक और ट्राई करता हूं यहाँ पर, Google, okay Google, I love you. अब मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है बट मैं इसको आई लव यू बोलूंगा यहाँ पर। तो देखिए आई लव यू के ऊपर क्या बोला, अरे अरे अरे, अरे बहुत कुछ सुनना।
That's high praise coming from you. And what made you say that?
Okay Google, I love you.
No one's ever said that.
Okay,
And what do you love about me?
I love you Google.
Thank you for sharing. You should know I think you're the best.
Okay, तो ये देखिए आपके पास यहाँ पर इसके अंदर बहुत ही कूल फीचर होता है फोन के अंदर, एंड आप सभी ने इस चीज़ का तो जरूर इस्तेमाल किया होगा। जैसे मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर आप जब भी क्रोम ब्राउजर के ऊपर जाते हैं और आपको लैंग्वेज ट्रांसलेट करने की जरूरत होती है। देखिए जैसे कि मैं यहाँ पर लैंग्वेज ट्रांसलेटर का यूज़ कर रहा हूँ, गूगल ट्रांसलेटर का यूज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। तो देखिए गूगल एंड ट्रांसलेट का यूज़ करने पर देखिए आप यहाँ पर कुछ भी डालते हैं, जस्ट लाइक आपने यहाँ पे इंग्लिश डाल दी है और मैं इंग्लिश के ऊपर काम करना चाह रहा हूँ। गूगल दो मिनट शांत रहिए प्लीज़, मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ। ओके चलिए, तो मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा कि जैसे कि मैं यहाँ पे डालना चाहूँगा इंग्लिश के अंदर, जैसे my name is, just my name is Gaurav, yes मैंने माय नेम इज गौरव डाल दिया यहाँ पर। और इसने देखिए डिटेक्ट, फर्स्ट चीज़ यहाँ पर इसने डिटेक्ट किया है कि ये इंग्लिश लैंग्वेज है। ओके, और गौरव की स्पेलिंग थोड़ी सी चेंज हो गई है, G A U R A V. Okay, तो फर्स्ट थिंग्स इसने चेंज किया है। देन सेकंड चीज यहाँ पर जो मुझे दूसरी लैंग्वेज चाहिए, जैसे कि हिंदी चाहिए, तो इसने हिंदी में भी आपके पास क्या किया है, करेक्ट करके दिया। पहली चीज तो यहाँ पे ये काम आती है। देन सेकंड चीज यहाँ पर देखिए, यदि मैं कुछ रॉन्ग स्पेलिंग भी डाल दूं यहाँ पर, जैसे वाई ओ यू डाल के मैं देखिए यहाँ पर डाल दूं तो यूट्यूब मुझे ऑटोमेटिकली सजेस्ट करता है यहाँ पर। एंड इसके अलावा यदि कोई रॉन्ग स्पेलिंग डालता है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ भी डाल दिया, गूगल की स्पेलिंग डालता हूँ, तो देखिए गूगल के अंदर स्पेलिंग को मैंने थोड़ा अपर केस लोअर केस किया, किया है, तब भी ये क्या करी, सही वर्क कर दिया। तो गूगल के अंदर आपने काफ़ी चीज़ देखी होगी कि आपने यहाँ पर जब भी आप कोई चीज़ सर्च करते हैं तो सर्च करने पर आपके पास क्या होता है कि ऑटोमेटिकली ऑटो सजेशन आता है। देन स्पेलिंग भी आप यदि रॉन्ग डालते हैं तो गूगल उसे राइट स्पेलिंग के अंदर कन्वर्ट करके देता है। तो ये बहुत ही कूलेस्ट जो फीचर्स होते हैं वो सारे जो टेक्स्ट से रिलेटेड होते हैं, जो लैंग्वेज से रिलेटेड होता है, वो आपके पास कौन हैंडल करता है, वो हैंडल करता है NLP. Yes, natural language processing का जो काम होता है यहाँ पर वो लैंग्वेज से रिलेटेड काम होता है। यहाँ पे क्या करती है, ये लैंग्वेज के ऊपर डिटेक्ट करती है और उसके ऊपर वर्क करते हुए आपका जो भी आउटपुट है वो आउटपुट आपको शो करती है। तो बेसिकली ये होती है Natural Language Processing. और आज के टाइम के अंदर हर किसी डिवाइस के अंदर या हर किसी फीचर्स के अंदर Natural Language Processing का यूज किया जाता है। अब हम बात करना चाहेंगे कि Natural Language Processing होता क्या है। Natural Language Processing आपके पास क्या करता है कि कोई भी आपके पास मशीन है, मशीन कैसे हो सकती है, तो देखिए यहां पर हमने एक रोबोट का इस्तेमाल किया है। इस रोबोट को हम क्या करते हैं, बहुत से आपके पास फीचर्स की स्टडी करवाते हैं। अब ये स्टडी आप चाहें तो सिस्टम के थ्रू करवा सकते हैं, आपके पास बुक्स के थ्रू करवा सकते हैं, मतलब कुल मिला के हम रोबोट्स को बहुत सारी अलग-अलग तरीके की नॉलेज देते हैं। और जब कभी भी ह्यूमंस आपके पास उस रोबोट से इंटरप्ट करता है, ह्यूमन से, ह्यूमंस रोबोट से बात करता है। अब जैसे यहाँ पर तो रोबोट का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन जब हम बात करते हैं आपके पास गूगल असिस्टेंट से, तो गूगल असिस्टेंट भी तो एक तरीके का रोबोट ही है। अब वो फिजिकल रोबोट नहीं है, वो एक केवल असिस्टेंट की तरह काम करता है। तो एक तरीके से वो क्या है, एक सिस्टम है, एक मशीन है हमारे पास, जिसे हमने क्या किया पहले से बहुत अच्छे तरीके से ट्रेंड किया है। और ट्रेंड करने के बाद जब भी हम उससे स्पीक करते हैं, हम कभी भी कुछ बोलते हैं तो हमारी तो एकदम टेक्स्ट हमारी तो बोलने वाली जो लैंग्वेज होती है वो आपके पास कहती है एक वॉइस लैंग्वेज होती है, उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करता है और टेक्स्ट में भी कैसा टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है, टेक्स्ट में ऐसा कि मशीन उसे अंडरस्टैंडिंग कर सके। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, बहुत सारे ह्यूज ऑफ नॉलेज इसे देते हैं और ह्यूज ऑफ नॉलेज के बेसिस पे फिर हम जब भी इंटरप्ट करते हैं तो वो हमें उसी तरह से फीडबैक आंसर देती है। तो बेसिकली Natural Language Processing का काम क्या होता है कि पहले आपके पास जो ह्यूमंस, जो आपके पास मशीन है उस मशीन को अच्छे तरीके से ट्रेन करना होता है। अब ट्रेन कैसे करना होता है, तो लैंग्वेज के बेसिस पे करना होता है, अलग अलग तरीके की लैंग्वेज देनी होती है और उस लैंग्वेज के बेसिस पे मशीन ट्रेंड होती है। और ट्रेंड होने के बाद जब भी आप उससे इंटरप्ट करते हैं तो इंटरप्ट करने के बाद आपके पास जो भी आंसर होता है वो फीडबैक के तौर पर हमारा आंसर मिलता रहता है। तो ये पूरा प्रोसेसर किसका होता है, Natural Language Processing का होता है। अब इसके एप्लीकेशन की बात करें तो मैंने आपको बहुत सारी एप्लीकेशन अभी बता दी है। जैसे आपके पास कोई भी आप असिस्टेंट यूज करते हैं अमेजॉन का वगैरह का, उसके अंदर काम करता है। स्पेलिंग चेकिंग का भी काम होता है। अच्छा देखिए, स्पेलिंग चेकिंग का जो काम होता है वो आपके पास आजकल हर किसी सॉफ्टवेयर के अंदर है, चाहे आप माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की बात करें, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की बात करें, तो इनके अंदर भी स्पेलिंग चेकिंग का ऑप्शन आने लग गया है यहाँ पर। और इसके साथ गूगल के अंदर बात करें तो गूगल के अंदर भी आप क्या आता है। इसके साथ साथ मैं बात करूं तो चैटबॉट जो होता है जिसके अंदर ऑटोमेटिकली चैटिंग की जाती है, वहां पे भी इसका काम किया जाता है। और सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है यहाँ पर NLP का, वो है आपके पास यहाँ पर मेल के स्पैम और नॉट स्पैम डिटेक्शन के अंदर कि आपका कोई भी मेल स्पैम है या नहीं है उसके बारे में डिटेक्ट कौन करता है, यहाँ पर NLP के जरिए यहाँ पे होता है। मतलब NLP के कुछ प्रोसेस लगते हैं जिसके बेसिस पे आपका जो भी मेल आता है वो स्पैम है या नहीं है उसके बारे में डिटेक्ट करता है। जैसे कि मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिखाऊं तो देखिए ये पर मेरा मेल बॉक्स है, जीमेल अकाउंट है यहाँ पर। इस जीमेल अकाउंट के अंदर आप देखेंगे तो इसके अंदर सेशन बने हुए हैं यहाँ पर, जैसे first session is inbox number, तो यहाँ पे वो आपके पास मैसेज आएंगे जो कि बहुत ही आपके पास इंपॉर्टेंट है, बहुत ही काम के मैसेज है, वो यहाँ पर आ जाते हैं। एंड then spam के अंदर जाके देखेंगे तो स्पैम के अंदर वो मेल हमारे पास आएंगे जो कि एक्चुअल में स्पैम है। स्पैम मतलब कि ये काम के नहीं है, इसमें एडवर्टाइजमेंट वगैरह चल रहा है। तो ये जितने भी आपके पास होते हैं ये सारी चीजें आपके पास किसके अंदर आती है, एप्लीकेशन ऑफ NLP के अंदर आती है। तो ये रियल लाइफ एप्लीकेशन है जिनके अंदर आपके पास क्या करते हैं, NLP का इस्तेमाल करते हैं। अब बात करना चाहूंगा NLP के अंदर कितने टाइप के कंपोनेंट्स होते हैं, मतलब NLP किस किस बेसिस पे काम करती है। तो देखिए Natural Language Processing आपके पास दो बेसिस पे काम करती है। बेसिस तो NLP आती है यहाँ पर, लेकिन इस पे भी दो प्रोसेसर पे काम करती है आपके NLP। फर्स्ट NLP आपके पास यहाँ पर नेचुरल लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग के ऊपर और दूसरी है नेचुरल लैंग्वेज जनरेशन के ऊपर है। देखिए नेचुरल लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग के ऊपर बात करें तो नेचुरल लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग का मतलब होता है कि आप जो भी मशीन को कुछ लिख रहे हैं, जो भी आप यहाँ पर बोल के बता रहे हैं, ये उसको क्या करती है, आपके पास उसे एनालिसिस करती है, उसे टेक्स्ट के अंदर कन्वर्ट करती है और फिर उसे अंडरस्टैंडिंग करने का काम करती है। मतलब मैं बात करूं यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग के अंदर क्या होता है कि आपका जो भी राइट प्रेसेंस होता है, मतलब आप जो भी चीज लिखते हैं, जो भी चीज करते हैं, जैसे कि अभी मैं आपको बताऊं यहाँ पर इस गूगल के अंदर जाके जाऊं मैं, आ, मैं इस गूगल के अंदर जाऊं और गूगल के अंदर आपने एक चीज ऑप्शन देखी होगी, बहुत ही बढ़िया फीचर्स है। जैसे मैंने बहुत ही टाइम से व्हाट्सएप वेब का इस्तेमाल कर रहा हूं यहाँ पर, तो देखिए व्हाट्सएप वेब ऑटोमेटिकली लिखा रहा है, या फिर देखिए मैं डब्ल्यू लिखता हूं तो डब्ल्यू करने पर ऑटोमेटिकली व्हाट्सएप वेब का ऑप्शन मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पर।
तो ये चीज क्या अंडरस्टैंडिंग प्रोसेसर के अंदर आती है NLP के अंदर, क्योंकि देखिए जब भी आप कोई टेक्स्ट लिखते हैं यदि आप फ्रिक्वेंटली उस टेक्स्ट को लिखते हैं तो वो उसे क्या करती है, रीड करती है, मतलब उसे समझती है और अपने सिस्टम के अंदर राइट कर लेती है। देन उसके बाद जब भी आपको जरूरत होती है तो ऑटो सजेशन आपको यहाँ पर दिखाती है। दैट ये पूरा जो प्रोसेसर होता है दैट इज अंडरस्टैंडिंग प्रोसेसर होता है। नेक्स्ट होता है यहाँ पर लैंग्वेज जनरेशन का प्रोसेसर। लैंग्वेज जनरेशन का प्रोसेसर आपके पास ट्रांसलेटर के अंदर यूज किया जाता है, क्योंकि आप उसके अंदर क्या करते हैं कि आपके पास कोई पर्टिकुलर एक लैंग्वेज के अंदर होते हैं और फिर उसके बाद उसी का मीनिंग निकाल के आपको दूसरे लैंग्वेज के अंदर आपको दिखाना होता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए लैंग्वेज जनरेशन के अंदर मैं आपको एग्जांपल दूं तो ये ट्रांसलेटर है। ट्रांसलेटर के अंदर मैंने देखिए यहाँ पे इंग्लिश में लिखा और ये क्या कर रहा है, मुझे हिंदी में अंडरस्टैंडिंग करके दिखा रहा है। अब जरूरी नहीं है हिंदी में चाहिए मुझे, यहाँ पर मैं यहाँ पे अफ्रीकन, अफगानिस्तान, पंजाबी, पंजाबी में भी ले सकता हूँ, तो पंजाबी भी मुझे मिल रही है यहाँ पर। तो बेसिकली आप देखेंगे तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि आप जो भी लैंग्वेज देते हैं, राइट, लैंग्वेज को वो क्या कर रहा है यहाँ पर अंडरस्टैंड करके फिर उसका मीनिंग निकाल के आपका दूसरी लैंग्वेज के अंदर उसका आंसर जनरेट करके देता है। तो बेसिकली बात करें तो Natural Language Processing के दो कंपोनेंट निकलते हैं, पहला अंडरस्टैंडिंग का प्रोसेस हो गया, दूसरा आपके पास क्या हो गया, जनरेशन का प्रोसेस हो गया। तो ये कुछ आपके पास फीचर्स होते हैं जो कि Natural Language Processing आपके पास वर्क करती है। अब Natural Language Processing के ऊपर कुछ चैलेंजेस है। अब ये चैलेंजेस का मतलब क्या होता है कि देखिए ऐसा नहीं है कि आपके पास Natural Language Processing बहुत ही आसानी तरीके से वर्क करती है, क्योंकि देखिए Natural Language Processing बहुत ही ओल्डेस्ट टेक्निक है। अब पहले के जमाने में Natural Language Processing के अंदर क्या होता था, मैनुअली काम होता था। लोग क्या करते थे, आपके पास यहाँ पर अलग अलग सर्वे करते थे, सर्वे करके अंडरस्टैंडिंग करते थे, या फिर देखिए मुझे गूगल ट्रांसलेटर भी बनाना है ना, तो मैं क्या करता था कि पहले मैं एक लैंग्वेज सीखता था, फिर उसके बाद दूसरी लैंग्वेज सीखता था, फिर तीसरी लैंग्वेज सीखता था, फिर चौथी लैंग्वेज सीखता था, फिर उसके बाद अलग अलग मीनिंग निकालते हुए मैं राइट करता था, फिर उसके बाद मैं उसके ऊपर काम करता था। तो ये काम पहले प्रोसेस में चलता था, लेकिन आज के काम, आज के टाइम के अंदर ये मशीन के थ्रू होता है। लेकिन उसमें भी बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस आपके पास आते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके पास कोई भी आप एक पर्टिकुलर लैंग्वेज दे रहे हैं तो उस लैंग्वेज के अंदर वो जो काम है वो बहुत ही आसानी तरीके से हो सकता है, नहीं, इसके अंदर भी बहुत से प्रॉब्लम्स आते हैं। अब इनमें से मैंने कुछ बहुत ही आपके पास लिमिटेड प्रॉब्लम्स को यहाँ पर शो किया है, जो कि आपके पास हर किसी Natural Language Processing के अंदर जब भी आप काम करेंगे तो ये प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेगी, और ये प्रॉब्लम्स आपके पास डे बाय डे आपके पास क्या होती है, रिजॉल्व होती जा रही है। अब जरा इनको प्रॉब्लम को समझते हैं कि ये प्रॉब्लम्स क्या है। तो देखिए contextual word and paras and harmonics harmonics. देखिए ये क्या कहता है यहाँ पर कि आपके पास क्या होता है कि कभी-कभी कंसेप्चुअल वर्ड आपके पास देखने को मिलते हैं। कंसेप्चुअल वर्ड का मतलब क्या होता है कि एक ऐसे वर्ड, यस, एक ऐसा वर्ड मैं, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, या फिर एक दूसरा वर्ड हो रहा है यहाँ पर, दो वर्ड यहाँ पर दिए जाना है और उन दोनों वर्ड के मीनिंग एक साथ सेम निकलते हैं। यस, जैसे कि गुड और बेटर, गुड और बेटर दोनों का जो आंसर आप देखेंगे तो वो हमेशा अच्छे के अंदर रिप्रेजेंट करता है। मतलब मैं यदि गुड बोलूं किसको कि this is person is very good, that is a बहुत अच्छा पर्सन है यहाँ पर, and this is person is बेटर, तो इसका मतलब क्या है, ये पर्सन अच्छा है। अब यहाँ पे बहुत अच्छा और अच्छा ये हमारे हिंदी में डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है, लेकिन इंग्लिश के बेसिस पे मैं बात करूं तो इन दोनों का सिमेंटिक्स अर्थ यहाँ पे निकलता है, मतलब सेम टू सेम यहाँ पे वर्ड निकलता है। दैट इज आपके पास कंस्ट्रक्चुअल वर्ड हो जाता है कि आपके पास गुड का मतलब भी अच्छा है और यहाँ पर बेटर का मतलब भी अच्छा है, good better and best, best का मतलब भी आपके पास अच्छा होता है। हाँ, हिंदी के में बात करें कि ये ज्यादा अच्छा है, ये अच्छा है और ज्यादा अच्छा है, तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हो जाती है। काफी बार ऐसे वर्ड्स आपके पास निकल के आ जाते हैं जिनके आपके पास यहाँ पर हिंदी जो मीनिंग है, मतलब किसी और लैंग्वेज के अंदर बात करें तो उनका जो मीनिंग है वो एक ही है, बट आपके पास जो उनके स्पेलिंग्स है या फिर उनके इंग्लिश में मीनिंग की बात करें यहाँ पर तो वो डिफरेंट डिफरेंस है। तो मशीन भी इसमें कंफ्यूज हो जाती है कि दैट इज अ पर्सन किस वे के अंदर बात की गई है या किस सिमेंटिक्स के अंदर बात की गई है, दैट ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। उसके बाद बात करते हैं सिनोनिमस। अब सिनोनिमस के बारे में कौन नहीं जानता है यहाँ पर, जैसे कि एक ही चीज के बहुत से डिफरेंट डिफरेंट अर्थ मीनिंग निकल जाते हैं। जैसे कि मैं बात करूं यहाँ पर हिंदी में बात करें तो हिंदी में तो आपका जैसे पर्यायवाची बोलते हैं ना, दैट इज वो चीज हो जाती है। जैसे सूरज है, अब सूरज को सूरज भी बोल रहे हैं, भानु भी बोल रहे हैं, दैट्स और भी बहुत चीजें बोल रहे हैं। इंग्लिश के अंदर भी आपके पास बहुत सारे सिनोनिमस वर्ड निकल जाते हैं यहाँ पर। तो एक्चुअल में बात प्रॉब्लम कहाँ आती है कि कोई कोई सेंटेंस के अंदर कुछ और वर्ड यूज किया जाता है, कोई सेंटेंस के अंदर कुछ और वर्ड यूज किया जाता है, क्योंकि सिनोनिमस वर्ड जो होते हैं वो बहुत ज्यादा यहाँ पर निकलते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आपके पास यहाँ पर। तो ये इस प्रॉब्लम्स को भी हमें क्या करना पड़ता है, रिजॉल्व करना पड़ता है। देन उसके बाद है आइडेंटिटी प्रॉब्लम्स है, उसके बाद आपके पास एम्बिग्यूटी। एम्बिग्यूटी प्रॉब्लम्स बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स है। एम्बिग्यूटी प्रॉब्लम्स का मतलब ये होता है कि जस्ट लाइक आपके पास क्या होता है कि एक सेंटेंस मैंने आपको बोला, अब वो सेंटेंस का एक्सप्रेशन बोलने का कुछ और होता है और आपके पास यहाँ पर उसको समझाने का अर्थ कुछ और हो जाता है कभी-कभी। जैसे मैं बोलता हूँ कि आ, यार आज स्कूल चलेंगे क्या, यस क्या स्कूल चलेंगे क्या। अब यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन पूछा है यहाँ पर कि क्या स्कूल चलेंगे क्या। अब मेरे मन में चला कि नहीं यार मुझे तो आज लीव करनी है, दैट छुट्टी मारनी है यहाँ पर, तो फिर इसका सिंटेक्स हो गया नहीं के अंदर आंसर होना चाहिए। लेकिन अगला वाला इंटरेस्टिंग हो सकता है स्कूल जाने के अंदर, तो वो क्या बोलेगा, हाँ यार स्कूल तो चलना चाहिए। तो अब वो क्वेश्चन मैंने पूछा ना, दैट इज अ मेरा जो मीनिंग है, जो मेरे को बताने का तरीका है यहाँ पर आ, थोड़ा सा अलग हो जाता है यहाँ पर। तो फिर उस केसेस में आपके पास जो वर्ड है उसमें एम्बिग्यूटीज आपके पास आ जाती है। Then error in the text and speech, मतलब आपके पास क्या होता है कि स्पेलिंग एरर बहुत आ जाती है यहाँ पर। जैसे कि आपने बहुत ही आपके स्पेलिंग बोली, जैसे कि मैं बोलना चाहता हूँ यहाँ पर class, C L A S S class लिखा है यहाँ पर, और आपने दे दिया C L E S S class यहाँ पर दे दिया, तो मशीन उसको नहीं समझेगी। क्यों नहीं समझेगी? मशीन उस वक्त एरर दे देगी, मशीन उसे रिकरेक्ट बहुत ही बहुत ही रेयर केसेस में कर पाएगी, क्योंकि आप उसे क्लास समझाना चाह रहे हैं और क्लास के अंदर आपने स्पेलिंग की छोटी सी मिस्टेक कर दी है। इसके अंदर कभी कभी आपने देखा होगा कि कुछ साइलेंट वर्ड होते हैं यहाँ पर, राइट। जैसे नॉलेज की बात की जाए यहाँ पर, तो नॉलेज की स्पेलिंग के एन एल ओ जी होती है यहाँ पर, ठीक है, और जबकि होनी कहाँ से चाहिए थी, के नौ बोला है तो एन ओ से स्टार्ट होनी चाहिए, जबकि आपके पास के से स्टार्ट हुई है। अब उस के के अंदर क्या होता है, आपके पास जो नॉलेज के अंदर जो के होता है वो साइलेंट होता है।
तो उस केसेस के अंदर आप क्या होगी स्पेलिंग मिस्टेक होगी। अब किसी ने नॉलेज की स्पेलिंग एनओएलजी लिख दी तो ये तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है यहाँ पर। एंड then यहाँ पर आपके पास आता है को इक्विलिसिटी एंड स्लैम्स वर्ड आपके पास आता है, जिसके अंदर देखिए आप कुछ और बोलना चाह रहे हैं और काम कुछ और हो रहा हो रहा है यहाँ पर, तो फिर उस केसेस में भी ये सारा काम करता है। एंड देखिए domain specific language, domain specific language जैसा कि मैंने अभी आपको बोला कि पुराने लैंग्वेज टाइम के अंदर क्या होता था कि आपके पास एक पर्सन को बहुत सारी लैंग्वेज सीखनी पड़ती थी, फिर उसके बाद वो क्या करता था उसका अंडरस्टैंडिंग करके फिर उसके बाद उसको प्रोग्रामिंग करता था। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि आज के टाइम के अंदर लैंग्वेज जो है वो बहुत ज़्यादा आपके पास बहुत बढ़ गई है। यहाँ पर पहले एक बहुत ही लेवल लिमिटेड लेवल पे काम होता था, लेकिन आज के टाइम के अंदर यदि आप NLP की बात करेंगे तो वो बहुत ही लार्ज स्केल पर हो गई, जैसे कि मैं अभी आपको बताया था ट्रांसलेटर के ऊपर। तो उस वक्त क्या होता है कि आपकी जो लैंग्वेज होती है वो लैंग्वेज हर एक एरिया के अंदर अलग अलग होती है। जस्ट लाइक मैं बात करता हूँ राजस्थान के बारे में, राजस्थान के अंदर आपके पास क्या होनी चाहिए लैंग्वेज, दैट्स राजस्थानी लैंग्वेज होनी चाहिए। दैट ऑफिशियली बात करें तो राजस्थानी लैंग्वेज नहीं होती है, कुछ भी राजस्थानी लैंग्वेज नहीं है, राइट। मारवाड़ी लैंग्वेज नहीं है, मारवाड़ी लैंग्वेज इसलिए नहीं है क्योंकि आप एक चीज को नोटिस करेंगे तो उसके अंदर क्या है कि हर एक सिटी के अंदर आप पहुंचेंगे तो उनकी लैंग्वेज चेंज हो जाती है। जस्ट लाइक मैं बात करना चाहूँ जैसलमेर साइड की बात करूं तो वहां पे प्योर मारवाड़ी बोली जाती है। देन यदि आप चित्तौड़गढ़ तरफ चले जाएं, यहाँ पर मतलब एक मैप के अंदर बताने जा रहा हूं मैं यहाँ पर, जस्ट आप चित्तौड़गढ़ के थोड़े उधर की तरफ चले जाएं तो फिर वहां पर आप देखेंगे तो वहां पे हाड़ौती भाषा बोली जाती है, दैट्स हाड़ौती लैंग्वेज होती है। एंड जब आप यहाँ पर जयपुर वगैरह की तरफ चले जाएं तो वहां पे आपके पास थोड़ी और लैंग्वेज चेंज हो जाती है, वहां पे आपके पास एमपी टाइप की लैंग्वेज आपके पास हो जाती है, दैट इज अदर लैंग्वेज यहाँ पर है। एंड यदि आप यहाँ पर थोड़ा सा और आगे चले जाए, गंगानगर वगैरह की तरफ चले जाए तो वहां पे हरियाणवी लैंग्वेज बोली जाती है। तो एक स्टेज के अंदर भी आप देखेंगे तो हर एक पर्टिकुलर सिटी के अंदर, हर एक पर्टिकुलर एक जोन के अंदर आपके जो लैंग्वेज है वो चेंज होती रह रही है। और यदि आप उस लैंग्वेज के ऊपर काम करना चाहते हैं तो दैट्स उसके ऊपर उस डोमेन के अंदर मुझे एक्सपर्टीज होनी चाहिए, उस लैंग्वेज उसके अंदर आपका काम होना चाहिए। उसके बाद आपके पास आता है लॉस लॉ सोर्सेज, मतलब बहुत ही कम आपके पास यहाँ पर है, आपके पास बहुत ही कम सोर्सेज होते हैं यहाँ पर। और lack of the research and development, बहुत कम रिसर्च हो पाती है क्योंकि यदि आप एक डोमेन के अंदर जाके काम करेंगे, मतलब मैं किसी एक सिटी के अंदर जाके उसके ऊपर काम करूंगा तो वहां पे मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो आप क्या करते हैं, बहुत ही लिमिटेड चीज़ों के ऊपर काम करना स्टार्ट कर देते हैं। तो बहुत सी प्रॉब्लम्स आती है जब भी आप NLP के ऊपर काम करते हैं। लेकिन आज के टाइम के अंदर इनके ऊपर बहुत अच्छे ढंग से काम करने लगा है क्योंकि आज के टाइम के अंदर जो टेक्नोलॉजी है वो ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो आपके पास क्या है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए क्या करते हैं और भी चीज़ों को चेंजेस करते हैं। तो बेसिकली ये मेजर चेंजेस चैलेंजेस है जिसके ऊपर NLP काम करती है। अब बेसिकली हम बात करना चाहेंगे कि यदि मैं NLP के ऊपर काम करना स्टार्ट करूंगा तो मुझे क्या आना चाहिए, क्योंकि हम बेसिकली बात करेंगे, हम प्रोग्रामिंग के बेसिस पे ये सारी चीजें बनाने वाले हैं और प्रोग्रामिंग के बेसिस पे ये सारे काम करने वाले हैं। तो बेसिकली Natural Language Processing के ऊपर जब हम काम करते हैं तो आपके पास लाइब्रेरीज कौन कौन से काम करती हैं, तो इनमें से आपके पास कोई भी आप लाइब्रेरी को चूज कर सकते हैं। ये सारी लाइब्रेरीज आपके पास नेचुरल प्रोसेसिंग लैंग्वेज पे काम करती हैं, जिसके अंदर आपकी साइकिट आ गई, आपके पास यहाँ पर NLTK आ गई, स्पेसिफाई आ गई, यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स आ गई, यहाँ पर एलियन NLP आ गई एंड जेंसपी आ गई, टेंसर फ्लो आ गई। तो ये बहुत ही पॉपुलर लाइब्रेरी है और जिसके अंदर हमारी जो पॉपुलर लाइब्रेरी जिसके ऊपर हम काम करने वाले हैं दैट इज NLTK. एंड मैं टेंसर फ्लो के ऊपर भी आपको थोड़ा बहुत समझाऊंगा यहाँ पर कि टेंसर फ्लो के थ्रू आप NLP के ऊपर कैसे काम कर सकते हैं।
तो बेसिकली आपके पास ये कुछ पॉपुलर लाइब्रेरीज है यहाँ पर, तो जिनके ऊपर हम बात करेंगे, आगे चलते हुए काम करेंगे, मतलब हम किसी टेक्स्ट के ऊपर काम करने वाले हैं यहाँ पर स्पेसिफाइड तरीके से। तो बेसिकली आपके पास इन सारी आपके पास लाइब्रेरी के ऊपर काम करेंगे। लाइब्रेरी जो यूज होगी वो कौन सी होगी, NLP की लाइब्रेरी यूज होगी, जो कि Python की एक लाइब्रेरी है, और हम Python के बेसिस पे NLP को समझने वाले हैं। NLP क्या होता है और कैसे काम करती है आज के रियल वर्ल्ड के अंदर, ये सब कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर रखी है। और यदि आपने ये चीज़ें नहीं समझी है तो प्लीज़ पहले लास्ट वाले वीडियो लेक्चर से समझें कि NLP क्या होती है, राइट, तभी आप NLP के अंदर आगे बढ़ पाएंगे और अदरवाइज <laughs> बहुत सी मेजर प्रॉब्लम्स आपको देखने मिल जाएगी। बेसिकली बात करें NLP के बारे में तो Natural Language Processing होती है, एंड then आप जो भी बोलते हैं या फिर जो भी लैंग्वेज के अंदर काम करते हैं उसको मशीन को अंडरस्टैंडिंग करवाना होता है और फिर उसके बाद आपको वापस रिवर्ट बैक आपका आंसर लेना होता है। तो बेसिकली ये पूरा काम जो होता है वो NLP के बेसिस पे होता है। अब यहाँ पे ये काम होता कैसे है, मतलब क्या पाइपलाइन होगी हमारे पास यहाँ पर, आ, कैसे हम स्टार्ट करेंगे NLP के ऊपर काम करना, आ, किस तरीके से करना है यहाँ पर, कहाँ से हमें डेटा गैदर करना है और फिर डेटा गैदर करने के बाद हमें कहाँ पे जाना है, कौन सी एल्गोरिथम्स यूज़ करनी है, इन सारी चीज़ों के बारे में पहले नॉलेज होनी जरूरी है, तभी हम NLP के प्रैक्टिकल के ऊपर से बढ़ पाएंगे। तो पहली चीज़ यही हो गई कि हमें ये जानना जरूरी है कि हमें NLP के ऊपर हम काम करने जा रहे हैं तो डेटा कहाँ से आएगा, डेटा आ गया तो फिर डेटा के बाद में उस डेटा के साथ क्या करना है और डेटा के साथ करने के बाद हमें कौन सी एल्गोरिथम्स यूज़ करनी है, कौन सी लाइब्रेरीज यूज़ करनी है। अच्छा, लाइब्रेरीज के बारे में हम पहले ही बता चुके हैं, हम NLT के लाइब्रेरी के ऊपर बेसिकली काम करेंगे। आपकी इच्छा है तो आप बहुत सी और भी लाइब्रेरीज है उनके ऊपर काम कर सकते हैं। और आगे आने वाले वीडियो के अंदर फर्दर हम देखेंगे भी कौन कौन सी लाइब्रेरीज होती है, किस किस काम करती है, मतलब बेसिक चीज़ें हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो बेसिकली बात करें यहाँ पर तो हम कौन सी लाइब्रेरी इस्तेमाल करेंगे और लाइब्रेरी के इस्तेमाल करने के बाद हम यहाँ पर उस लाइब्रेरी के अंदर कैसे कैसे फंक्शंस को इस्तेमाल करेंगे, ये सारी चीज़ें हमें जाननी जरूरी है। तो बेसिकली आज के इस वीडियो के जरिए हम समझने वाले हैं NLP के पाइपलाइन के बारे में कि NLP के ऊपर काम कैसे शुरू करके कब एंड करना है, इसके बारे में पूरा नॉलेज लेने वाले हैं।
यदि आपको Python, machine learning, data science and data analysis जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है, इसके लिए WsCube Tech के online एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप हमारी टू डेमो फ्री क्लासेस ले सकते हैं।
तो फिर शुरू करें यहाँ पर NLP के पाइपलाइन के बारे में। तो मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा NLP के पाइपलाइन के अंदर तो कि आपको NLP में क्या करना है। तो सबसे पहला जो काम होता है NLP के अंदर वो होता है आपका डेटा कलेक्शन। अब डेटा कलेक्शन कहाँ कहाँ से करना है, किस तरह करना है, तो वो अभी हम यहाँ पर समझेंगे कि डेटा कलेक्शन कहाँ से करना है। उसके बाद देखिए डेटा जो आपके पास आता है, मतलब आप जो डेटा गैदर करते हैं यहाँ पर, जैसे कि मैं जस्ट आपको गूगल ओपन करके देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। गूगल ओपन करने के बाद यदि आप यहाँ पर कुछ भी लिखते हैं, जैसे tell me about myself यदि लिख देते हैं यहाँ पर, तो अबाउट माई सेल्फ लिख देता हूँ यहाँ पर। तो अबाउट माई सेल्फ खोल के कोई भी वेबसाइट, जैसे जस्ट मैं ये सी वेबसाइट का कोई डेटा गैदर कर रहा हूँ और यही डेटा मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, कैप्चर कर रहा हूँ, यही डेटा मैं यहाँ से लिख रहा हूँ। तो बट ये डेटा यदि मैं लेता हूँ यहाँ पर तो ये मशीन नहीं समझेगी इस डेटा को। क्यों नहीं समझेगी कि इसके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। यहाँ पर क्या प्रॉब्लम्स है, वैसे तो ये डेटा के लिए सही है, ह्यूमंस के लिए सही है, लेकिन एज ए मशीन के लिए मैं बात करूँ तो एज ए मशीन के लिए ये डेटा जो है वो थोड़ा सा आपके पास यहाँ पर रॉन्ग वे के अंदर काम करता है।
अब रॉन्ग वे में कैसे, जैसे कि बहुत सी प्रॉब्लम्स आती है यहाँ पर, जैसे सेमी कॉलम्स वगैरह हो गए, उनको मशीन को नहीं अंडरस्टैंडिंग कराना होता है कि सेमी कॉलम समझो, यहाँ पर आपके पास यहाँ पे कॉलम को समझो, डॉट को समझो, पंक्चुएशन वर्ड होते हैं यहाँ पर, परसेंटेज वगैरह साइन होता है, तो ये मशीन को समझाना इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। फर्स्ट ग्रामेटिकल की मिस्टेक्स होती है आपके पास यहाँ पर, आपके पास स्पेलिंग मिस्टेक्स होती है यहाँ पर, तो उन सबको चेकिंग जरूर होना करना होता है। तो जब भी आप डेटा कलेक्ट करोगे, डेटा कलेक्ट करने के बाद डेटा की क्लीनिंग होना बहुत जरूरी है, मतलब टेक्स्ट की क्लीनिंग होना जरूरी है, क्योंकि टेक्स्ट की क्लीनिंग यदि आप नहीं करेंगे तो आपके आगे चलते हुए बहुत सी प्रॉब्लम्स होने वाली है। उसके बाद आपके पास होता है प्री प्रोसेसिंग का पार्ट। प्री प्रोसेसिंग के अंदर आपका डेटा जो होता है वो फिल्टर हो जाता है, और फिल्टर होने के बाद आप कभी-कभी वेक्टराइजेशन फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, या फिर मैं बात करूँ उसे बाइनरी फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, क्योंकि यदि आप कोई भी एल्गोरिथम का इस्तेमाल करेंगे तो एल्गोरिथम के अंदर डेफिनेटली होता है कि आपके पास यहाँ पर आपकी जो डेटा है वो जीरो वन के अंदर कलेक्ट होता है, मतलब एज ए न्यूमेरिकल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट होता है। क्योंकि जब भी आप कोई एल्गोरिथम का इस्तेमाल करते हैं या फिर कोई भी न्यूरल नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं तो वहां पे एक्चुअल में एक मैथमेटिकल फॉर्मुला वर्क करता है, मतलब मैथमेटिकल आपके पास इक्वेशंस वर्क करती है। अब मैथमेटिकल इक्वेशंस है यहाँ पर, तो वो आपके पास किसके ऊपर काम करती है, एज ए नंबर के ऊपर काम करती है, और जब आपको नंबर के ऊपर काम कराना है तब उसके लिए प्री प्रोसेसिंग होना बहुत जरूरी है। तो आपके जब डेटा आता है तो उस डेटा को वेक्टर के अंदर कन्वर्ट करना होता है, नंबर्स के अंदर कन्वर्ट करना होता है, अदरवाइज वो काम नहीं कर पाती है। फिर उसके बाद आता है फीचर इंजीनियरिंग। फीचर इंजीनियरिंग में एक्चुअल में होता क्या है कि आपके पास जो डेटा आपने लिया है, जैसे कि मैं कोई डेटा ले रहा हूँ यहाँ पर, उस डेटा के ऊपर बात करें तो उसके अंदर आपके पास क्या होता है, फीचर इंजीनियरिंग लगाना जरूरी होती है। कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं, मतलब कुछ ऐसी चीजें होती है जो हमें हटानी होती है, कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट फीचर होता है, कुछ इंपॉर्टेंट फीचर नहीं होते हैं, तो उन सबको भी हमें हटाना होता है। दैट वहां पे आपके पास फीचर इंजीनियरिंग वर्क करती है, मतलब डेटा क्लीनिंग से रिलेटेड आपके पास वर्क करती है। फिर उसके बाद आप क्या करें, अपने मॉडल को क्या करें, बिल्ड करें। आप मॉडल को बिल्ड करने के लिए अलग अलग लाइब्रेरीज है, अलग अलग लाइब्रेरी के थ्रू अलग अलग काम किया जा सकता है। फिर आपके पास जो मॉडल है उसे आप इवैल्यूएशंस करें, मतलब आपके उसके टेस्टिंग करें। आपके पास यहाँ पर बहुत सारे टेस्टिंग के मेथड्स होते हैं यहाँ पर, जिसके अंदर क्रॉस वैलिडेशन मेथड है आपके पास यहाँ पर, और क्रॉस वैलिडेशन के अलावा भी और भी मेथड्स होते हैं यहाँ पर, रैंडम क्रॉस वैलिडेशन है, रैंडमाइज क्रॉस वैलिडेशन आपके पास होता है। तो ऐसे भी बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पर। उसके बाद अपने मॉडल को डिप्लॉय करना है। मॉडल को डिप्लॉय कहाँ करना है, तो आप मॉडल को वेबसाइट के ऊपर डिप्लॉय कर सकते हैं, और उसके बाद आप उसकी मॉडल की मॉनिटरिंग करें, अपडेटिंग करें, बहुत सी चीजें होती है। अब वन बाय वन समझते हैं कि डेटा कलेक्शंस कहाँ कहाँ से करना पड़ेगा हमें, यहाँ पर क्लीनिंग के लिए कौन कौन से टूल्स इस्तेमाल करने को पड़ेंगे, प्री प्रोसेसिंग में क्या क्या मेथड है, उन सारी चीजों को समझे। तो सबसे पहले बात करना चाहूंगा डेटा कहाँ से करना है। तो डेटा आपके पास, यदि आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो कंपनी के अंदर डेटाबेस के अंदर आपको मिल जाएगा डेटा, या फिर किसी सर्वर या सिस्टम के अंदर आपको डेटा मिल जाएगा। फर्स्ट ये दो चीजें होती है जब आप किसी कंपनी के अंदर काम कर रहे होते हैं। यदि आप कंपनी के अंदर काम नहीं कर रहे हैं और आप खुद अपना पर्सनली काम करना चाहते हैं और कुछ अच्छा सा प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं, तो फिर आपको किसी एपीआई से डेटा आपको गेट करना पड़ता है, या फिर कभी-कभी आपको स्क्रैपिंग भी करनी पड़ती है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि वेब स्क्रैपिंग जो होती है वो इलीगल होती है, तो आपको इलीगल एक्टिविटीज में नहीं जाना है। थोड़ी लीगल नॉलेज ले लीजिएगा वेब स्क्रैपिंग से रिलेटेड कि वो क्या काम करती है, किस तरह से हम यहाँ पर किसी भी वेबसाइट के ऊपर स्क्रैप कर सकते हैं, तो वहां से भी आप डेटा ऐसे गैदर कर सकते हैं।
या फिर ये सब कुछ काम नहीं होता है तो आपके पास मेन लास्ट बचा सर्वे। यस, आप सर्वे करें यहाँ पर। सर्वे करने के लिए आप यहाँ पर अलग अलग लोगों से मिलें, उनसे समझें क्या क्या लैंग्वेज है, क्या डेटा है, उनसे कलेक्ट करें यहाँ पर। तो ये बहुत से डेटा एक्विजिशंस के बहुत से प्रोसेस होते हैं जिससे आप यहाँ पर अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह से जाके डेटा एक्विजिशंस कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट बात करें, अब यहाँ पर होता है टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है आपके लिए यहाँ पर किसी भी Natural Language Processing का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होता है। अब टेक्स्ट प्रोसेसिंग के अंदर बात करें तो देखिए टेक्स्ट की क्लीनिंग होती है। अब टेक्स्ट की क्लीनिंग के अंदर जैसे कि बात हो गया इमोजीज वगैरह होती है। काफी बार आपके पास एक सेंटेंस निकलता है उसमें इमोजीज होती है। अब इमोजीज को आपको समझाना नहीं होता मशीन को, इमोजीज के यूनिक कोड अलग चल होता है तो वो यूनिक कोड आपको चेंजेस करने होते हैं। देन उसके बाद हो गया स्पेलिंग चेकर्स हो गया यहाँ पर एचटीएमएल, यदि आप किसी वेबसाइट से स्क्रैप कर रहे हैं डेटा तो उसमें हमें एचटीएमएल टैग वगैरह लगे होते हैं, तो इन सबको रिमूव करना बहुत ज्यादा जरूरी है, इन सबकी क्लीनिंग जरूरी होती है। फिर उसके बाद बेसिक प्री प्रोसेसिंग होती है। बेसिक प्री प्रोसेसिंग के अंदर आपके पास क्या होता है, टोकनाइजेशन आपके पास हो गया, आप टोकनाइजेशन का इस्तेमाल करते हैं, स्टॉप वर्ड रिमूवल करते हैं, आपके पास जो लोअर केस होता है उसे अपर के या अपर केस होता है उसे लोअर केस में अंदर कन्वर्ट करते हैं, डिजिट वगैरह रिमूव करते हैं। तो ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो कि आपके पास प्री प्रोसेसिंग में काम आती है। देन एडवांस प्री प्रोसेसिंग के अंदर काम करें तो एडवांस प्री प्रोसेसिंग के अंदर जो भी आपका डेटा बन चुका है उस डेटा को आप एक पैराज के अंदर कन्वर्ट करते हैं या फिर उसके अंदर टैक्स वगैरह लगाते हैं। तो ऐसे बहुत सी चीजें होती है जो कि आपके पास काम आती है। तो ये पूरा क्या है, टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग का काम है, जो कि आपके पास क्या होती है, एक नेचुरल जो टेक्स्ट होता है उसके ऊपर यहाँ पे परफॉर्म की जाती है। अब उसके बाद आती है फीचर इंजीनियरिंग। फीचर इंजीनियरिंग में जनरल जैसे कि मैंने आपको बोला था कि आपका जो टेक्सचुअल डेटा है यहाँ पर, उस टेक्सचुअल डेटा को हमें कन्वर्ट करना होता है किसके अंदर, बाइनरी फॉर्मेशन के अंदर, मतलब नंबर्स के अंदर कन्वर्ट करना होता है। आपके पास बहुत ही अलग अलग नंबर्स के अंदर कन्वर्ट करना होता है। तो उसके लिए फिर आप क्या करते हैं, यहाँ पर आप फीचर इंजीनियरिंग का इस्तेमाल करते हैं, राइट। और उसमें से कुछ भी आपके पास इंपॉर्टेंट फीचर नहीं है तो उस इंपॉर्टेंट अनइम्पॉर्टेंट जो फीचर्स है उन्हें भी आपको हटाना पड़ता है। जैसे कि बात करें यहाँ पर तो उसके लिए वन हॉट एनकोडिंग। अब एनकोडिंग क्या होती है, तो ये Machine Learning की जो प्लेलिस्ट है हमारी उसके अंदर हमने बहुत ही अच्छे तरीके से समझ रखा है कि एनकोडिंग क्या होती है और कैसे परफॉर्म की जाती है। तो एनकोडिंग हो गई, बैक टू वर्ड हो गया, एनग्राम्स हो गए आपका, ये सारे प्रोसीजर होते हैं जो फीचर इंजीनियरिंग के पार्ट होते हैं यहाँ पर, जो कि फीचर्स के ऊपर काम करते हैं आपका, मतलब आपका जो टेक्सचुअल डेटा आपके पास आ गया है उसके ऊपर ये परफॉर्म किया जाता है। देन नेक्स्ट बात करें, अब आ गया हमारा मॉडल बिल्डिंग के ऊपर। अब मॉडल बिल्डिंग के अंदर बात करें तो मॉडल बिल्डिंग आपके पास अलग अलग तरीके से होती है। अब जैसे यहाँ पर मैंने चार अलग अलग तरीके की मॉडल बिल्डिंग बताई है। सबसे पहले आपके जो आती है जिसको आज के टाइम के अंदर यूज नहीं किया जाता है, that is a heuristic approach. इसके अंदर क्या होता है, आप खुद मैनुअली कलेक्ट करते हैं, मैनुअली सब कुछ काम करते हैं, मतलब बेसिक्स आप प्रोग्रामिंग करते हैं, बेसिक्स आप खुद की प्रोग्रामिंग करते हैं, आपके पास कोई आपके पास कोई लाइब्रेरीज का इस्तेमाल नहीं करते, आप खुद की खुद प्रोग्रामिंग लिख के काम करते हैं। That is a heuristic approach जो कि बहुत ही पुराने जमाने में होती थी, क्योंकि आज के टाइम के अंदर मैं बात करना चाहूँ तो आजकल बहुत सी एडवांस लाइब्रेरीज आ चुकी है जो कि डिफरेंट डिफरेंट वर्क करती है, मतलब आपका डिफरेंट डिफरेंट काम करती है लाइब्रेरीज। आपका स्मार्ट लाइब्रेरीज आ गई जो कि काम करती है, जिसमें टेंसर फ्लो हो गई आपका यहाँ पर, NLTK हो गई, मैंने आपको बहुत सी बताई, स्पेसिफाई हो गई यहाँ पर, तो ऐसी बहुत सी लैंग्वेज हो गई। अब उसके बाद यदि आप यहाँ पर लाइब्रेरीज का इस्तेमाल करें तो Machine Learning का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके अंदर। यस, डेटा ट्री प्रोसेसिंग के अंदर आप Machine Learning का इस्तेमाल कर सकते हैं, Machine Learning एल्गोरिथम का इस्तेमाल कर सकते हैं। और Machine Learning से ज्यादा आजकल टाइम के अंदर जो पॉपुलर है that is a deep learning, तो आप Deep Learning के ऊपर भी काम कर सकते हैं।
इसके अलावा आप यहाँ पे क्लाउड एपीआई जो होती है आपके पास यहाँ पर उनके बेसिस भी काम कर सकते हैं, एडब्ल्यूएस आपके पास होता है तो उनके ऊपर भी जाके आप यहाँ पर प्रोसेसिंग कर सकते हैं। तो मॉडल बिल्डिंग के लिए ये सारे अप्रोच है जिनके ऊपर आप काम कर सकते हैं। अब मॉडल बिल्डिंग कैसे करना है तो इनके अलग अलग वीडियो बन चुके हैं। Machine Learning के एक अलग प्लेलिस्ट है, Deep Learning की अलग प्लेलिस्ट है, और Deep Learning के पार्ट ही हम Natural Language Processing को हम डिस्कस करें। तो ये इनकी अलग अलग टेक्निक्स है जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आ गया यहाँ पर मॉडल का इवोल्यूशन। इवोल्यूशन मतलब मॉडल आप जो बन चुका है यहाँ पर उसकी एक्यूरेसी कितनी आई है वो चीज हमें चेक करनी है, मतलब आपके पास कितना अच्छा परफॉर्म करना है दैट इज हमें वो चेक करना है। तो इसमें दो तरह के इवोल्यूशन होते हैं। फर्स्ट है आपके पास इंट्रिंसिक इवोल्यूशन, जैसे सेकंड पास है एक्सट्रिंसिक इवोल्यूशन। इंट्रिंसिक इवोल्यूशन के अंदर आप क्या करते हैं कि जैसे आप Machine Learning का इस्तेमाल कर रहे हैं और Machine Learning के अंदर कोई आप एक अच्छी सी एल्गोरिथम का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके अंदर अलग अलग तरीके के लॉस फंक्शंस होते हैं। उन लॉस फंक्शन से आप देखते हैं कि भाई जो आपके पास यहाँ पे मॉडल बिल्ड हुआ है उस मॉडल बिल्डिंग के अंदर कितने परसेंट एरर आ रही है या फिर उसके अंदर कितना आपके पास रॉन्ग प्रेडिक्शन हो रहा है। दैट इज वो फर्स्ट आपके पास हो गया इंट्रिंसिक आपके पास इवोल्यूशन, जिसके अंदर आप खुद यहाँ पे काम करें। देन सेकंड आपके पास है यहाँ पर एक्सट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक इवोल्यूशन, जिसके अंदर बेसिकली बात करें यहाँ पर तो उसके अंदर क्या होता है ह्यूमंस खुद चेक करता है उस चीजों को। मतलब आपने एक बार मशीन बिल्ड कर दी, अब मैं यहाँ पे बार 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 उसकी टेस्टिंग कर रहा हूँ खुद बेसिस पे। जैसे मैंने यहाँ पर एक गूगल ट्रांसलेटर बनाया, अब ट्रांसलेटर मैंने डिजाइन किया यहाँ पर खुद बनाया, यहाँ पर मॉडल बिल्डिंग करके यहाँ पर काम किया है यहाँ पर, अब मैं खुद ही उसके ऊपर बार बार टेस्टिंग कर रहा हूँ। रीजन क्या है यहाँ पर, तो आपके पास यहाँ पे क्या होता है कि जब भी आप मशीन को तैयार करते हैं तो उसके बाद खुद की प्रैक्टिस जरूरी होती है, क्योंकि कभी कभी आपका जो मशीन होती है वो मशीन गलत आंसर भी दे सकती है। देखिए मशीन की जो एक्यूरेसी होती है वो नाइन्टी परसेंट होती है, लेकिन ह्यूमंस की जो एक्यूरेसी होती है वो हंड्रेड परसेंट होती है, क्योंकि ह्यूमंस अच्छे तरीके से अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। ह्यूमंस के अंदर ब्रेन है बहुत अच्छा जिसके ऊपर वो काम करता है, और दैट्स आपके पास यहाँ पर खुद की आपके पास टेक्निक्स चेक करनी होती है। तो मॉडल जब भी आप बन जाए तो मॉडल के अंदर आप यहाँ पर दो तरीके के आपका इवोल्यूशन लगाने होते हैं, that is intrinsic and second is extrinsic evolution, जो कि आपके पास यहाँ पे उस मॉडल को और अच्छा बिल्ड करने के लिए काम में ली जाती है। देन आपके पास बात करें यहाँ पर तो मॉडल के इवोल्यूशन आपके लिए बहुत जरूरी होती है, राइट। तो ये सब कुछ काम होता है। तो बेसिक बाय बात करूं, यदि आपको कभी भी आपके पास NLP के ऊपर काम करना है तो आप क्या कर सकते हैं, डेटा एक्विजिशन वगैरह बहुत कुछ कर सकते हैं। डिप्लॉयमेंट की बात करें यहाँ पर तो डेटा डिप्लॉयमेंट के अंदर क्या होगा कि आप ये जो मॉडल बना दिया है अब इसको वेबसाइट के ऊपर डिप्लॉय कर सकते हैं, एप्लीकेशन के ऊपर डिप्लॉय कर सकते हैं, या फिर आप किसी भी आपके पास एडब्ल्यूएस सर्वर के ऊपर डिप्लॉय कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सी चीजें हैं यहाँ पर। फिर उसके बाद आप मॉनिटरिंग करें और उसके अंदर मॉडल को डेली बाय डेली अपडेट करते रहें, क्योंकि आज के टाइम के अंदर NLP जो होती है वो बहुत चेंजेस होती है, क्योंकि आप एक लैंग्वेज के ऊपर काम कर रहे हैं, फिर आपके पास दूसरी नई लैंग्वेज आ गई, तीसरी नई लैंग्वेज आ गई, क्योंकि there is a text language, right, there is a text language. और टेक्स्ट लैंग्वेज में बात करें तो इंग्लिश एक लैंग्वेज नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज है, तो उनके ऊपर भी हमें काम करना होता है। तो बेसिकली आप इस तरह से आपका जो आपके पास NLP है उस NLP को अपडेट कर सकते हैं, और यह पूरी आपके पास पाइपलाइन दी जिसके जरिए आप एक अच्छा सा मॉडल बिल्ड कर सकते हैं।
NLP के अंदर जो टेक्सचुअल डेटा इस्तेमाल करते हैं उस टेक्सचुअल डेटा के बारे में समझेंगे कि टेक्सचुअल डेटा के अंदर क्या-क्या चीज़ें कैसी होती है। जैसे आपको एक सेंटेंस दिखते हैं तो सेंटेंस के अंदर बहुत सी चीज़ें होती है जिनको हमें समझना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। जस्ट पहले एक सेंटेंस देंगे और सेंटेंस के बारे में हम आगे चलते हुए डिस्कस करेंगे। तो चलिए मैं एक सेंटेंस उठा लेता हूँ, जैसे इंटरनेट से कोई सेंटेंस उठा लेते हैं, what is a deep learning या what is NLP के ऊपर ही उठा लेते हैं, ठीक है। तो मैं NLP के ऊपर लिखा रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो मैंने what is NLP, natural language processing, और ये हम कहाँ से उठा रहे हैं, विकीपीडिया से उठा रहे हैं, राइट। तो मैंने विकीपीडिया से उठाया what is NLP. तो ये NLP के बारे में कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रहा है। The NLP is the subfields of बहुत कुछ यहाँ पर दे रहा है, और यहाँ तक मैं डेटा उठा लेता हूँ, दैट्स कॉपी करता हूँ। और कॉपी करने के बाद अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, हमारे अंदर समझते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती है, ठीक है। तो जस्ट पेस्ट कर देते हैं यहाँ पर और इसके ऊपर हम आगे डिस्कशन करने वाले हैं। चलिए, तो अब हम बात करेंगे कि भाई टेक्सचुअल डेटा के अंदर क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल हो रही है, क्या क्या काम हो रही है यहाँ पर। मतलब एक बहुत बड़ा टेक्स्ट हमारे पास दिखा है उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें का इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि जब भी आप टेक्सचुअल डेटा के ऊपर बात करते हैं तो ये कुछ एलिमेंट्स होते हैं। सबसे पहले होता है hierarchy of text. Hierarchy of text का मतलब यहाँ पे ये होता है कि आपके टेक्स्ट के अंदर कितने नंबर ऑफ यहाँ पर वर्ड्स का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर, ठीक है, और कितने नंबर ऑफ यहाँ पे अल्फाबेट्स का इस्तेमाल किया है, क्योंकि आगे चलते हुए वर्ड्स के ऊपर भी हमें काम करना पड़ता है और अल्फाबेट्स के ऊपर भी काम करता करना पड़ता है। जब हम वर्ड्स के ऊपर काम करते हैं that is tokenising काम होता है यहाँ पर, और जब हम अल्फाबेट्स के ऊपर काम करते हैं that is एनग्राम्स काम होता है। यस, एनग्राम्स का जो आगे चलते हुए आप वीडियो देखेंगे तो वहां पे आपको समझ में आएगा। उसके बाद आपके जो वर्ड्स मिले हैं उनको आप टोकनाइज करते हैं। टोकनाइज करने का मतलब अलग अलग करते हैं ताकि आप उनको एक नंबर फॉर्मेट के अंदर कन्वर्ट कर सकें। तो टोकनाइज भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। उसके बाद आपके वर्ड्स के अंदर किसी वोकैबुलरी का इस्तेमाल किया है। वोकैबुलरी मतलब इन द सेंस मतलब कि उसके अंदर नाउन कितनी है, प्रोनाउन कितनी है, आपका एडजेक्टिव कितनी है, यहाँ पर ऐसी बहुत सी चीजें होती है। उसके बाद आता है पंक्चुएशन, फिर उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच, एंड उसके बाद आपके पास यहाँ पर roots words, base words and stop words आते हैं। चलिए इनको वन बाय वन समझते हैं यहाँ पर कि क्या क्या है। सबसे पहले हायरार्की ऑफ डेटा सेट की बात करूँ तो ये हमारे पास एक बहुत बड़ा स्ट्रिंग लिया मैंने NLP के बारे में। तो इसके अंदर कितने नंबर ऑफ यहाँ पर वर्ड्स का इस्तेमाल किया गया है, that is a natural language processing, language processing पूरा आया है, is a सब फील्ड आपके पास आया है, that logistic, computer science आपके पास आया है, and artificial intelligence connected interfaction. मतलब इसके अंदर बात करें तो बहुत सारे नंबर ऑफ वर्ड आए हैं, लेकिन देखिए नेचुरल और नेचुरल एंड लैंग्वेज जो आपके पास आई है that is a two times आई है। तो इसकी काउंटिंग क्या रहेगी आपके पास यहाँ पर, यदि मैं काउंट की बात करूँ तो काउंटिंग इनकी वन टाइम रहेगी। क्यों रहेगी? क्योंकि ये दोनों वर्ड जो है वो बार बार रिपीट हुए हैं। तो आपके पास ऐसे टेक्स्ट के अंदर बहुत से ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी बार बार रिपीटेशन होती है। तो हायरार्की ऑफ डेटा के अंदर क्या करते हैं, डेटा की काउंटिंग करते हैं और काउंटिंग करके रिजल्ट निकाला जाता है कि आपके पास कौन सा डेटा कितने नंबर ऑफ टाइम के लिए यूज किया गया। जैसे कि आप देखेंगे तो Natural Language Processing यहाँ पर बात करें, नेचुरल लैंग्वेज जो है वो दो टाइम यूज किया गया है, तो आपके पास यहाँ पर क्या आएगा, आपके पास वन वन टाइम आएगा।
That second चीज है यहाँ पर टोकनाइज। टोकनाइज की बात करें तो टोकनाइज के अंदर आपके पास क्या होता है कि आपके जो वर्ड्स हैं उनको हम क्या करते हैं, अलग अलग करते हैं। क्यों अलग अलग करते हैं कि जब भी आप यहाँ पे काम करें, जैसे मैं इस इस पूरे पैराग्राफ के ऊपर काम कर रहा हूँ, तो उस वक्त हम सेंटेंस की प्री प्रोसेसिंग कभी भी नहीं कर सकते। प्री प्रोसेसिंग मतलब इसको नंबर्स के अंदर कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो फिर उस केसेस के अंदर हमें क्या करना पड़ता है, वर्ड को यहाँ पर कटिंग करनी पड़ती है, वर्ड को सेपरेशन करना पड़ता है और उस वर्ड के सेपरेशन के ऊपर हमें आगे फर्दर काम करना पड़ता है। आप डायरेक्टली कभी भी यहाँ पर सिंपल वे के अंदर काम नहीं कर सकते, इसके लिए हमें टोकनाइज का इस्तेमाल करना पड़ता है। और टोकनाइज आपके पास दो तरीके के होते हैं यहाँ पर, वो आपके डिपेंड करता है कि किस चीज का कब इस्तेमाल करें। That is the first is यहाँ पर सेंटेंस टोकनाइजिंग होता है यहाँ पर, देन सेकंड इज यहाँ पर वर्ड टोकनाइज होता है यहाँ पर, राइट। वर्ड आपके पास यहाँ पर टोकनाइज होता है। तो ये दो चीजें होती है जिनका आप टोकनाइज का इस्तेमाल करते हैं। वर्ड के अंदर छोटे छोटे वर्ड को इस्तेमाल किया जाता है। सेंटेंस टोकनाइज के अंदर क्या होता है कि आपका जहां पे फुल स्टॉप लगा है, जैसे ये फुल स्टॉप लगा है, इससे पहले भी कहीं और लगा होगा, दैट्स नहीं लगा, जैसे मान लीजिए यहाँ कहीं लगा होगा, तो ये जहां जहां फुल स्टॉप होगा वहां वहां से वो सेंटेंस को ब्रेक करेगा और आपको यहाँ पर शो करेगा। दैट अंदर आता है आपका वोकैबुलरी। वोकैबुलरी के अंदर आपके पास क्या होती है कि कौन से वर्ड कितने यूनिक आए हैं यहाँ पर, उनकी काउंटिंग करना, और कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जिनको बार बार रिपीटेशन किया गया है यहाँ पर, वो वर्ड चीजें आपके पास किसमें आती है, वोकैबुलरी में आती है। चलिए नेक्स्ट अब बात करते हैं पंचुएशन। पंचुएशन का मतलब होता है कि आपके पास यहाँ पे जब आप इसका पूरा इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पर इस आर्टिकल का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इस आर्टिकल के अंदर आपके पास कॉमा कितने हैं, जैसे कि ये नंबर ऑफ कॉमास की बात करें, ये नंबर ऑफ कॉमा कितने हैं, फुल स्टॉप कितने हैं, ये सारे क्या करते हैं, पंचुएशन कराते हैं। अब पंचुएशन के अंदर बहुत सी चीजें आती है, जैसे कि मैं बात करूँ कि कभी-कभी सेंटेंस के अंदर आपके पास क्या होता है, क्वेश्चन मार्क लगा होता है, इस तरह के साइन लगे होते हैं यहाँ पर। यदि मैं बात करूँ सेमी कॉलम होता है, कॉलन होता है, आपके पास कॉमा होता है, इन्वर्टेड कॉमा आपके पास होते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीजें होती है जो पंचुएशन का पार्ट रहती है, तो उन सारे पंचुएशन को भी हमें हटाना पड़ता है। दैट उसके बाद आता है parts of speech. Parts of speech का मतलब मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आपके पास कौन सा वर्ड जो इस्तेमाल किया गया है वो क्या है, मतलब वो एडजेक्टिव है, आपके पास यहाँ पर नाउन है, प्रोनाउन है, क्या चीज है, उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन देता है। अभी हम पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में बात करेंगे। देखिए इससे पहले जितनी भी चीजें हैं that is a theoretical process, that is hierarchical जो है वो आप यहाँ पर सिंपल से वे में काउंटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर टोकनाइज के लिए हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है जहां पे हमने word tokenization and sentence tokenization के बारे में डिस्कस करके, तो आप यहाँ पर डेडिकेटेड वीडियो को देख लीजिएगा आगे आने वाले टाइम के अंदर। वोकैबुलरी के अंदर बात करें तो वोकैबुलरी के अंदर काउंटिंग की बात की गई है, तो आप काउंटिंग का बेसिस इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको यदि Python आती है तो Python के बेसिस पे वर्ड की काउंटिंग कैसे की जाती है वो आपको सिंपली क्लियर हो जाएगी। अब नेक्स्ट चीज है पंचुएशन। पंचुएशन के लिए भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है जहां पे हमने वर्ड आपके पास जो स्टिमिंग होती है उसके अंदर हमने बताया है यहाँ पर कि आप पंचुएशन को कैसे हटा सकते हैं यहाँ पर। तो स्टिमिंग के अंदर आप जाके आराम से देखिएगा, पंचुएशन वहां पे मिल जाएगा। पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर बात करेंगे तो पार्ट्स ऑफ स्पीच को मैं अभी आपको क्लियर कर दूंगा कि पार्ट्स ऑफ स्पीच कैसे काम करती है यहाँ पर और किस तरह से किसी भी आपका सेंटेंस के अंदर कौन कौन से वर्ड इस्तेमाल हुआ है, उनके अंदर से कैसे कैसे कौन से जो वर्ड है वो क्या है, मतलब एडजेक्टिव है, नाउन है, प्रोनाउन है, इन सब चीजों के बारे में कैसे बताता है वो अभी हम देख लेंगे।
उसके बाद आते हैं roots of word. Roots of word आपके पास क्या आता है, स्टेमिंग का ही पार्ट है यहाँ पर। जैसे रूट्स ऑफ वर्ड्स के अंदर बात करूँ तो देखिए क्या होता है, जैसे मैंने लिखा है यहाँ पर स्टडी, यस स्टडीज लिख दिया यहाँ पर, तो स्टडीज या स्टूडेंट्स लिख दिया यहाँ पर। जैसे मैंने लिखा है यहाँ पर स्टडीज लिख दिया यहाँ पर, आई एस का इस्तेमाल कर दिया। तो ये जो पीछे वाला चीज है इसको हटा के हमारा इसका जो रूट वर्ड है वो निकालना है। जैसे क्या होगा रूट वर्ड यहाँ पर स्टडी आपके पास होगा यहाँ पर रूट वर्ड, तो ये रूट वर्ड निकालने के लिए काम आती है। जैसे यहाँ पर बात करूँ, मैं लिखता हूँ यहाँ पर प्लेइंग, यस क्या लिख रहा है मैंने यहाँ पर प्लेइंग, तो प्लेइंग आपके पास क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म या फिर आपके पास वर्किंग के ऊपर आपके पास काम आ रहा है। इसका यदि रूट वर्ड की बात करें that is a play root word होता है, तो वो रूट वर्ड भी आपको निकालना होता है। उसके बाद बात करें यहाँ पर बेस वर्ड के बारे में, तो base words and root words काफी हद तक सेम काम करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, रूट वर्ड के अंदर आपके पास कभी कभी क्या होता है कि जैसे आप यहाँ पर लिख रहे हैं, जैसे मैंने लिखा प्लेइंग, राइट, मैंने लिखा प्लेइंग लिखा है यहाँ पर, तो प्लेइंग के अंदर क्या होता है कि आपके पास यहाँ पर रूट वर्ड के अंदर क्या होता है, आपके पास यहाँ पर प्ले भी नहीं होता है, यहाँ पर पी ए एल वाई मतलब पी एल ए भी रह जाएगा आपके पास यहाँ पर, वाई भी आपके पास हट जाएगा यहाँ पर, काफी हद तक ऐसे केसेस हो जाता है। लेकिन बात करें बेस वर्ड के ऊपर, तो बेस वर्ड के अंदर क्या होता है कि आपका जो उसका ओरिजिनल वर्ड है आपका यहाँ पर, उसके बारे में आपको दिखाया जाता है। फिर आपका आता है स्टॉप वर्ड्स। स्टॉप वर्ड्स वो वर्ड होते हैं जो कि आपके पास आपके पूरे डेटा सेट के अंदर बहुत ही कम इंपैक्ट करते हैं आपके, आपके स्पीच के ऊपर या फिर सेंटेंस के ऊपर। जैसे मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसे यहाँ पे बात करें तो स्टॉप वर्ड्स क्या है यहाँ पर, जैसे यदि मैं इस सेंटेंस को पढ़ूं तो इस सेंटेंस के अंदर ए जो है that is a stop words, इसका कोई हमें जरूरत नहीं है यहाँ पर। दैट इज आपके पास बात करें कॉमा सेमी कॉलम, ये हमारे पास इसकी कोई जरूरत नहीं है यहाँ पर। यदि मैं आगे फर्दर स्टडी के लिए चलूँ तो वहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं करेगा यहाँ पर। इसी तरह से एंड जो है ये भी आपका कोई फर्दर रोल नहीं करने वाला है। ऐसे बहुत से वर्ड है जैसे हाउ हो गया, तो ऐसे स्टॉप वर्ड्स की पूरी लिस्ट होती है जिसके अंदर से आप क्या कर सकते हैं, वो पॉपुलर स्टॉप वर्ड्स आप पूरे हटा सकते हैं जो आपके इम्पैक्ट नहीं करते हैं आगे चलते हुए, ठीक है। जब भी आप यहाँ पर Natural Language Processing के थ्रू आप कोई भी कमांड वगैरह देते हैं तो उस वक्त क्या होता है कि आपके पास उसमें से कुछ पर्टिकुलर वर्ड को ही सर्चिंग करके आगे कमांड में लिया जाता है, प्रॉपरली पूरा कमांड्स नहीं लिया जाता है। तो फिर उस केसेस के अंदर फिर आपको स्टॉप वर्ड्स को यूज करना पड़ता है। तो स्टॉप वर्ड्स की एक डेडिकेटेड वीडियो आपको मिल जाएगी यहाँ पर, जहाँ पे स्टॉप वर्ड कैसे रिमूव किए जाते हैं वो चीज आपको समझ आ जाएगी। अब हम बात करते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में कि पार्ट्स ऑफ स्पीच हमें कैसे हटानी है। तो चलिए मैं इसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन पे ले जाता हूँ, पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में समझाएं। तो जैसे कि मेरे पास ये पूरा डेटा सेट है यहाँ पर, ठीक है। मैं इस डेटा सेट को लूंगा, दैट्स मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक्स एक्सेस का एक वेरिएबल बनाऊंगा और इसके अंदर ये डेटा पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो ये हमारा आ गया डेटा, दैट रन करते हैं। अब जब भी हम पार्ट्स ऑफ स्पीच का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे पहले मुझे पहले तो वर्ड जो है वो टोकनाइज होना चाहिए, और उसके बाद हम बात करें तो आपका जो यहाँ पे स्टॉप वर्ड्स है, यस, उनको भी हमें हटाना पड़ेगा, मतलब एक क्लियरिफाई हमें आंसर चाहिए यहाँ पर, ठीक है। और यदि क्लियरिफाई आंसर नहीं होगा तब भी हमारे पास काम करेगा बेसिकली, लेकिन वो कॉमा वगैरह को नहीं बता पाएगा कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। चलिए देखिए इसको बात करें तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फ्रॉम आपके पास इस्तेमाल करूंगा NLTK की जो लाइब्रेरी है यहाँ पर उसको, और उसके अंदर हमारे पास क्या है, टोकनाइज का है यहाँ पर, दैट्स मैं टोकनाइज करूंगा इसे, ओके। तो मैं टोकनाइज का इस्तेमाल कर रहा हूँ, जैसे हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, टोकनाइज करने वाले हैं, दैट मैं यहाँ पे इंपोर्ट करूंगा, और इंपोर्ट किसे करूंगा, यहाँ पर वर्ड टोकनाइजर को करूंगा। तो मैंने वर्ड टोकनाइज किया और डब्ल्यू नाम से वेरिएबल बनाया, जिसके अंदर मैंने यहाँ पे वर्ड टोकनाइज का इस्तेमाल किया है, और इसके अंदर मैंने एक्स को डाल दिया और रन करें तो इसने क्या किया, टोकनाइज कर दिया। अब ये टोकनाइज कैसे हो रहा है इसको आप आगे चलते हुए डेडिकेटेड वीडियो के अंदर अच्छे तरीके से समझिएगा यहाँ पर कि टोकनाइज कैसे हो रहा है, मतलब आपके जो वर्ड्स है वो कैसे अलग अलग हो रहे हैं।
राइट। तो ये हमारे वर्ड जो है वो अलग अलग हो चुके हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में कि पार्ट्स ऑफ स्पीच कैसे काम करेगा। तो फिर पार्ट्स ऑफ स्पीच के लिए मैं करता हूँ रो ऐड करता हूँ और मैं इस बार फिर से जाता हूँ फ्रॉम इसके अंदर NLTK के अंदर चलता हूँ। तो NLTK के अंदर चलता हूँ, NLTK के अंदर मैं जाके मैं यहाँ पे कर रहा हूँ इंपोर्ट कर रहा हूँ। और इंपोर्ट कैसे कर रहा हूँ, यहाँ पर आपके पास पार्ट्स ऑफ स्पीच मतलब यहाँ पे आपका होगा पोस्ट टैग। पोस्ट टैग क्या करेगा, पार्ट्स ऑफ स्पीच का ही काम करने वाला है। अब पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर चले तो मैं पी नाम से एक वेरिएबल बनाता हूँ यहाँ पर और इसके अंदर जाके पार्ट्स ऑफ स्पीच टैग्स का इस्तेमाल करूंगा यहाँ पर। और जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो ये आपको टोकनाइज जो वर्ड है दैट वो आपको मिलेगा। इसके अंदर लैंग्वेज को भी आप चेंज कर सकते हैं, अलग अलग लैंग्वेज के हिसाब से आपका काम करती है, दैट लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल हम लैंग्वेज को चेंज नहीं कर रहे हैं और इस पोज ऑफ टेक्स्ट को देख रहे हैं यहाँ पर रन करते हैं। अच्छा, इसके अंदर एक एरर आ चुकी है, दैट्स वो एरर इसलिए आई है क्योंकि हमने यहाँ पे ये जो लाइब्रेरी है पार्ट्स ऑफ स्पीच के लिए वो बोला है कि इस लाइब्रेरीज को आप क्या करो डाउनलोड करो। काफ़ी बार क्या होगा NLTK के अंदर आप कुछ चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो उसमें आपको एरर देखने को मिलेगी। क्यों मिलेगी? क्योंकि काफ़ी जो लाइब्रेरीज होती है वो आपके पास उसी वक्त आपको इस्तेमाल करनी होती है जब आप वो चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं। तो फिलहाल मैंने इन दो लाइब्रेरीज को इस्तेमाल कर लिया। अब मैं फिलहाल ऊपर वापस चलता हूँ और पार्ट्स ऑफ स्पीच को फिर से मैं रन करता हूँ यहाँ पर। तो मेरा पार्ट्स ऑफ टैग यहाँ पर हो चुका है यहाँ पर। अब मुझे क्या करना है यहाँ पर कि ये जो मेरा पार्ट्स ऑफ स्पीच हुआ है इसको प्रिंट करना है। दैट्स पी लगा के मैं रन करूँ तो ये देखिए मुझे मिल चुका है। दैट देखिए नेचुरल जो है that is a J J. अब ये जे जे क्या चीज़ है जरा इसको समझते हैं यहाँ पर। तो इसकी पूरी जे जे क्या है इसको जरा समझते हैं यहाँ पर। इसकी पूरी एक लिस्ट है और जे जे का मतलब है एडजेक्टिव। यस, नेचुरल जो है आपका क्या है वो एडजेक्टिव है। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पर। यस, आगे की बात करते हैं यहाँ पर कि आगे क्या आया है यहाँ पर। लैंग्वेज की बात करें तो लैंग्वेज इसने लिखा है एन एन है यहाँ पर, एन एन। तो चलिए मैं एन एन को दिखाता हूँ एन एन क्या चीज़ है। तो इसके अंदर देखिए पूरी लिस्ट है। एन एन मतलब नाउन है, सिंगुलर है और क्या है मैस है। मतलब एन एन का मतलब क्या है, नाउन है आपका यहाँ पर। उसके बाद नेक्स्ट क्या है यहाँ पर target the pre processing. Pre processing को भी इसने क्या बोला, नाउन है यहाँ पर। अच्छा, इसके बाद यहाँ पर कॉमा को इसने नहीं डिटेक्ट किया क्योंकि कॉमा आपका डिटेक्टिंग नहीं होता है, दैट्स वो not is a parts of speech. That आगे बात करें यहाँ पर NLP, NLP को लिखा है एनएनपी है यहाँ पर। अब NLP क्या चीज़ है जरा इसके अंदर सर्च करें तो NLP इज द यहाँ पे है प्रॉपर नाउन है यहाँ पर, दैट्स यहाँ पर सिंगुलर है, मतलब प्रॉपर नाउन का इस्तेमाल किया है NLP को। वैसे NLP नाउन <laughs> है आपके पास, प्रॉपर नाउन नहीं है, देख ओनली फॉर नाउन है, राइट। अब ये ज़्यादा समझता है यहाँ पर हमसे क्योंकि इसके अंदर बहुत अच्छी रिसर्च करके यहाँ पर चीज़ें डाली है। दैट इज मतलब इसको लिखा है वर्ब, वर्ब्स मतलब वर्ब ही होगा आई थिंक। यस, मैं इसमें रिसर्च कर लेता हूँ, W V Z, okay W B Z the verb है और वर्ब मतलब third person is singular person, मतलब ये भी आपका दोनों मिक्स है यहाँ पर। ओके, फिर इसके बाद ए को बोले तो ए क्या है, इज द डी टी। अब डी टी क्या है यहाँ पर जरा बात करें तो डी टी को सर्च करते हैं यहाँ पर तो D T is a determinate, ठीक है, डिटर्मिनर है। डिटर्मिनर का मतलब यहाँ पे है ये आपको सिर्फ शो करने के लिए काम आता है। सब फील्ड के बारे में नाउन बताया गया है यहाँ पर और ऑफ के बारे में इसने इन बताया। चलिए एक बार इनको भी देख लेते हैं लास्ट टाइम। तो यहाँ पर मैं इन के बारे में बात करूँ तो इनका मतलब है प्रपोजिशंस ऑन द आपके पास सब रोटेशन कंजक्शन, मतलब प्रपोजिशंस का इस्तेमाल है, मतलब इन आपका ऑफ जो है दैट इज प्रपोजिशंस के लिए इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर। तो इस तरह से यहाँ पर आपके जितने भी वर्ड्स हैं उन सारे वर्ड्स का इन्होंने क्या किया है, पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच के जरिए यहाँ पर सारी चीज बता दी है कि कौन सी चीज क्या है। जैसे सॉफ्टवेयर क्या है, आपके पास कंप्यूटर क्या है, नाउन है, साइंस क्या है, एक नाउन है यहाँ पर, आर्टिफिशियल क्या है यहाँ पर, एडजेक्टिव है, इंटेलिजेंस क्या है, नाउन है, कॉन्क्रीट क्या है यहाँ पर, वर्ब्स है यहाँ पर। तो ये सारी चीजें यहाँ पर इन्होंने क्या है पूरी एक्सप्लेन करके दिखा दी आपको कि किस तरह से चीजें यूज की जा रही है। That is a parts of speech जिसका आप इस्तेमाल आगे चलते हुए करते हैं, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी जो सेंटेंस होते हैं ना आपके पास यहाँ पर, उसके अंदर हमें ये पता करना पड़ता है कि कौन सी कब वर्ब इस्तेमाल हो रही है और कब जो है आपका नाउन इस्तेमाल हो रहा है। तो काफी हद तक हमारी जो इंग्लिश होती है, वेल नोन आपकी इंग्लिश अच्छी होगी यहाँ पर, जिससे आप अच्छे तरीके से पता लगा सकते हैं, लेकिन काफी बार हमारी जो इंग्लिश होती है और जो NLP की इंग्लिश होती है दैट्स उसमें काफी डिफरेंस आ जाता है। तो फिर उस केसेस में हमें NLP की जो आपके पास इस इंग्लिश है उसी के बेसिस पे जाना पड़ेगा कि कब वो नाउन बोला है और कब उसे वो एडजेक्टिव बोला है, ठीक है। तो ये हमारी बेसिक चीज होती है। Okay Google, open YouTube.
Opening YouTube.
Okay, that's night cool feature. Okay Google, will you marry me?
This is one of those things we both have to agree on. I prefer to keep our relationship friendly.
Okay, what is your name Google?
My name is the Google Assistant. I like to think of it as a cool nickname. You look like you need a nickname too. Should I give you one?
Yes,
Fantastic. I'll only use it this one time. I hope you remember it. But first, I have to ask, do you want a fancy or short nickname?
my name is Gaurav.
You'd like me to call you by the name Gaurav. Is that right?
Yes.
Sure, I'll call you Gaurav from now on.
Okay, what is my name?
Your name is Gaurav.
Okay, that's ये एक बहुत ही कूलिंग फीचर है जिससे मैं अपने गूगल असिस्टेंट से बात कर सकता हूँ। आप सभी के फोन के अंदर भी ऐसा ही कुछ आपके पास फीचर होता है। और ये फीचर होता किस वजह से है, ये फीचर के बारे में हमने जाना कि ये NLP के जरिए होता है। NLP मतलब Natural Language Processing के जरिए काम में लिया जाता है। Natural Language Processing के अंदर आपकी जो वॉइस है वो वॉइस मतलब एक सेंटेंस की बात कर ली जाए यहाँ पर या टेक्स्ट की बात कर ली जाए, उस टेक्स्ट को आपके पास मशीन को समझाती है और उसके ऊपर वर्क करती है। अब ये वर्क कैसे होता है तो इसके बारे में हम पहले जान चुके हैं कि इस वर्किंग की क्या पाइपलाइन है।
आज के इस कंप्लीट वीडियो के जरिए हम यहाँ पर समझने वाले हैं कि जो ये हम टेक्स्ट बोलते हैं वो मशीन कैसे अंडरस्टैंडिंग करती है, क्योंकि हमारे टेक्स्ट के अंदर बहुत सारी मिस्टेक्स होती है। जैसे मैंने इससे बात कर रहा था तब यहाँ पर बहुत सी ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स आई थी जिसको वो अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पा रहा था, तब वो बार बार रिपीट कर रहा था। तो अब उसको कैसे अंडरस्टैंडिंग बनाना है, कैसे उसे यहाँ पर सही कूलेस्ट फीचर्स देना है, मतलब हम जो यहाँ पर सेंटेंस देते हैं उस सेंटेंस को कैसे यहाँ पर प्रिपेयर करना है, आज के इस कंप्लीट वीडियो के बारे में जानेंगे।
तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के बारे में कि आपके पास जब भी कोई आपके पास टेक्स्ट होता है जो कि आप किसी वॉइस असिस्टेंट को या फिर मशीन को देना चाहते हैं जिससे वो समझे, तो उससे पहले उस टेक्स्ट की प्री प्रोसेसिंग होती है। अब ये टेक्स्ट की प्री प्रोसेसिंग कैसे होती है, क्या टेक्निक्स है, किन किन चीजों को हमें ध्यान में रखना चाहिए, उन सारी चीजों के बारे में जानते हैं।
यदि आपको Python, machine learning, data science and data analysis जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है, इसके लिए WsCube Tech के ऑनलाइन एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप हमारी टू डेमो फ्री क्लासेस ले सकते हैं।
तो सबसे पहले मैं यदि आपसे पूछूं कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ, तो आप क्या बोलेंगे? I am a person who is the positive about every aspect of my life वगैरह वगैरह, बहुत सी थिंग्स आप यहाँ पर चीजें बोलेंगे। यदि आप वॉइस असिस्टेंट के बारे में भी बात करें तो उसके अंदर भी ऐसी बहुत सी चीजें लिखी हुई आती है। लेकिन मैंने आपसे क्या पूछा, टेल मी अबाउट योरसेल्फ, या फिर मैंने अभी आपसे पूछा कि आपके पास आपका जो सेल्फ, आप टेल मी अबाउट योरसेल्फ के अंदर जो आपका सेंटेंस बोला है वो आप बोल के बताइए। फिर उसका मैं क्या करूंगा, उसको ट्रांसलेट करके दूंगा या तो हिंदी में या फिर आप जो भी प्रेफर्ड लैंग्वेज करते हैं उसके अंदर मैं ट्रांसलेट कर दूंगा। तो जब भी आप इस सेंटेंस को देखते हैं तो इस सेंटेंस के अंदर बहुत सारी मिस्टेक्स है, या फिर मैं बात करूं ये सेंटेंस इंग्लिश पर्सपेक्टिव के अंदर या फिर लैंग्वेज पर्सपेक्टिव के अंदर बात की जाए तो ये बहुत ही करेक्ट सेंटेंस लिखा हुआ है। बट जब मैं बात करना चाहूंगा मशीन के बारे में तो मशीन इस सेंटेंस को प्रॉपरली अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पाता है, क्योंकि मशीन का जो वर्किंग सिस्टम होता है, क्योंकि मशीन आपके पास आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क पे काम करती है, तो वहां पे जो आपके पास इनपुट टर्म्स होती है वो आपके पास एक न्यूमेरिकल नंबर्स के अंदर होती है। तो बेसिकली हमें यहाँ पर बहुत सी चीजों को मॉडिफाई करना पड़ता है, मतलब हमारे पास जो सेंटेंस है या फिर हमारे पास जो टेक्स्ट लिखा है उसको प्री प्रोसेसिंग करना पड़ता है। अब प्री प्रोसेसिंग के अंदर हम क्या क्या करते हैं, जस्ट लाइक ये जो कॉमा लगा है इसे हमें हटाना पड़ता है, और इसके बाद में देखिए यहाँ कॉमा है, यहाँ सेमी कॉलम है, यहाँ पर डॉट आप देख पा रहे हैं, ये भी आपके पास है। इसके साथ साथ आपके पास कुछ ऐसे वर्ड्स है जो बार बार रिपीट हुए हैं, तो उन रिपीट्स को भी यहाँ पर सही करना पड़ता है। तो बेसिकली बात करें सेंटेंस प्रोसेसिंग के अंदर आपका जो ये सेंटेंस है, इस सेंटेंस को बहुत ओके, मेरा गूगल यहाँ पे रेडी हो चुका है वापस फिर से। तो ये जो सेंटेंस हम बोल रहे हैं यहाँ पर, इस सेंटेंस के अंदर भी बहुत सारी अलग-अलग तरीके की मिस्टेक्स होती है, जो कि आपके पास यहाँ पर उस मिस्टेक्स को हम यहाँ पर मशीन को नहीं दे सकते, तो फिर उस केसेस के अंदर हमें इस मशीन, इस जो सेंटेंस है इसको हमें सही करना पड़ता है।
तो अब ये सही कैसे करते हैं, तो इसके कुछ प्रोसीजर है, कुछ टेक्निक्स है, जरा उनको टेक्निक्स को समझे। तो इन टेक्निक्स को मैंने दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया है। फर्स्ट वो टेक्निक्स हैं जिसके अंदर आपके पास यदि आपका सेंटेंस आ रहा है यहाँ पर या कोई टेक्स्ट आपके पास दिखा रहा है, वो टेक्स्ट आपके पास प्रॉपरली सही तरीके से ही नहीं है, सही तरीके से नहीं है। जैसे कि मैं यदि यूआरएल लूं, किसी भी आपके पास वेबसाइट का यूआरएल की बात करूं, तो उस यूआरएल के केसेस के अंदर आप देखेंगे तो आगे एचटीटीपी आता है, दैट उसका डबल स्लैश आता है, फिर उसके बाद आपके पास यहाँ पर यूआरएल आता है, मतलब जो भी आपकी वेबसाइट का नाम है वो आता है डब्ल्यू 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 को डॉट करते हुए, फिर उसके बाद कहीं आता है। तो अब उस सेंटेंस के अंदर मुझे एचटीटीपी से कोई मतलब नहीं है, डबल स्लैश से भी कोई मतलब नहीं है। मेरा जो यूआरएल कहलाएगा वो डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट आगे जो भी, जैसे W W dot WsCube Tech dot com कहलाएगा, तो वो मेरा एक्चुअल यूआरएल कहलाएगा। एचटीटीपी जो है सर्वर, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। दैट्स उस केसेस के अंदर भी मुझे क्या करना पड़ता है, हमारे टेक्स्ट की प्री प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। तो बेसिक बात करें तो हमारे पास दो केसेस हैं। पहले केसेस के अंदर यदि हमारा टेक्स्ट ही पूरा रबिश है तो उसको हमें सही करना है। सेकंड केसेस के अंदर क्या होता है कि जब भी आप कोई असिस्टेंट तैयार कर रहे हैं, जैसे मैं गूगल असिस्टेंट तैयार करने की कोशिश कर रहा हूं या फिर मैं यहाँ पर आपके पास ट्रांसलेटर बनाने की कोशिश कर रहा हूं, तो फिर उस केसेस के अंदर मुझे यहाँ पर हमारे जो सेंटेंस हैं उनको यहाँ पर अलग तरीके से प्री प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने वही दो कैटेगरी में बांटा है। पहली कैटेगरी के अंदर वो मैंने चीजें ली है जिसके अंदर आपके पास जो आपका टेक्स्ट आ रहा है वही आपके पास यहाँ पर पूरा रबिश है। देन सेकंड टेक्निक्स के अंदर वो चीजें ली है जिसके अंदर आपका जो टेक्स्ट है वो रबिश नहीं है, सही फॉर्मेट के अंदर है, बट हम उसके अंदर क्या करना चाह रहे हैं, कुछ और मॉडिफाई करना चाह रहे हैं ताकि हमारी मशीन समझे। अब इसके अंदर कौन कौन से केसेस आते हैं, तो सबसे पहले आता है लोअर केसेस। लोअर केस मतलब आपके पास जो भी आपका सेंटेंस है उसके अंदर यदि आपके पास अपर केस का इस्तेमाल किया गया है तो उसे हम लोअर केस करेंगे। एचटीएमएल टेक्स्ट यदि आपको हटाने हैं, यूआरएल्स हटाने हैं, पंक्चुएशन हटाने हैं, चैट वर्ड ट्रीटमेंट करना है या स्पेलिंग करेक्शंस करना है, तो ये सारे केसेस आते हैं यहाँ पर। देन नेक्स्ट, यदि हमारे पास यदि सेंटेंस पूरा सही है लेकिन हमारे मशीन के लायक हमें बनाना है तो उसके अंदर आपके टोकनाइजर आता है। टोकनाइजर इन द सेंस मतलब वर्ड को अलग अलग करना। दैट स्टॉप वर्ड रिमूवल आता है, जैसे कि डॉट्स वगैरह हो गए, सेमीकॉलम्स वगैरह हो गए, इनको हटाना। एनग्राम्स आता है, स्टेमिंग्स आता है, वर्ड सेंटेंस डायग्नोसिस आता है, आपके पास काउंटिंग वेक्टराइजेशन आता है, लेमिनेशन आता है, एफटीआईडी वेक्टराइजेशन आता है और हैश वेक्टराइजेशन आता है। तो ये सारी टेक्निक्स आती हैं जिनकी हेल्प से आप टेक्स्ट की प्री प्रोसेसिंग कर सकते हैं। अब आगे आने वाले वीडियो के अंदर हम ये जितनी भी टेक्निक्स है इन टेक्निक्स को वन बाय वन डिस्कस करेंगे और समझेंगे कि ये टेक्निक्स किस तरीके से काम करती है। तो फिलहाल आज के वीडियो के अंदर हमने ये समझा कि हमारे पास जो असिस्टेंट आपके पास यूज लिया जा रहा है उस असिस्टेंट के अंदर जो हमारी वॉइस जा रही है उस वॉइस को कैसे क्लेरिफाई करके हमें यूज करना पड़ता है। अब आप चाहे खुद का वॉइस असिस्टेंट बनाएं या गूगल का यूज करें या फिर एलेक्सा को यूज करें, राइट। तो उस सभी के अंदर इन सारी टेक्निक्स को इस्तेमाल किया जा रहा है।
NLP को जब भी आप स्टार्ट कर रहे हैं उस वक्त आपको सेंटेंस की प्री प्रोसेसिंग करनी होती है। अब सेंटेंस की प्री प्रोसेसिंग के लिए हमने बहुत सारे स्टेप टेक सीखे हैं यहाँ पर, बहुत सारी टेक्निक्स के बारे में सीखा है यहाँ पर। लेकिन आज के इस वीडियो के जरिए जो हम टेक्निक सीखने वाले हैं that is a tokenizer. Yes, हम क्या करने वाले हैं, सेंटेंस प्री प्रोसेसिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं और उसके अंदर टोकनाइजर का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो पहले ये जानेंगे कि टोकनाइजर होता क्या है, कैसे काम में लिया जाता है और कहाँ पे हमें काम लेना है, इसके बारे में हम डिटेल के साथ देखने वाले हैं। तो देखिए, मैं टोकनाइजर की बात करूं यहाँ पर, तो टोकनाइजर क्या होता है कि आपके पास कोई भी एक सेंटेंस लिखा होता है या फिर एक बहुत बड़ा पैराग्राफ लिखा होता है, उस पैराग्राफ को मल्टीपल स्मॉल स्मॉल सेंटेंस के अंदर यदि आपको कन्वर्ट करना होता है तो आप टोकनाइजर का इस्तेमाल करते हैं। या फिर आपके पास एक कंप्लीट सेंटेंस दे रखा है और उस सेंटेंस के अंदर हर किसी वर्ड को आपको डिफरेंशिएट करना है तो आप टोकनाइजर का इस्तेमाल करते हैं। तो टोकनाइजर का बेसिक काम क्या होता है कि आपके पास जो भी आपका डेटा है, जो भी आपका टेक्सचुअल डेटा है यहाँ पर, उसे यदि आपको स्प्लिटिंग करनी है, यहाँ पर उसको ब्रेक करना है, तो आप टोकनाइजर का इस्तेमाल करते हैं। अब टोकनाइजर आपके पास बहुत से तरीके से वर्क करता है। इसके अंदर आप यहाँ पर जो स्टॉप वर्ड्स हैं इसको भी रिमूव कर सकते हैं, लेकिन ये हम फर्दर आगे आने वाली क्लासेस के अंदर डिस्कस करेंगे कि स्टॉप वर्ड्स क्या होता है, कैसे रिमूव किया जाता है। तो फिलहाल अभी की वीडियो के अंदर बस हम ये देख रहे हैं कि टोकनाइज कैसे किया जाता है किसी वर्ड को या फिर सेंटेंस को, किसी को भी यदि आपको टोकनाइज करना है दैट आप उसे टोकनाइज कर सकते हैं। अब टोकनाइज करना क्यों है, रीजन क्या है, वाई दैट्स टोकनाइज करना। तो देखिए, जब भी आप किसी भी डेटा को, जब भी आप किसी डेटा को आप किसी एल्गोरिथम्स के अंदर या फिर न्यूरल नेटवर्क के अंदर देते हैं तो उस वक्त आपका डेटा किस फॉर्म में होता है, न्यूमेरिकल फॉर्मेट के अंदर होता है। आपका टेक्सचुअल डेटा आपकी जो मशीन है वो नहीं समझ पाती है। तो जब आप यहाँ पर उसे अपना टेक्सचुअल डेटा की जगह न्यूमेरिकल डेटा देते हैं तो न्यूमेरिकल भी आपके पास किसी न किसी पर्टिकुलर वर्ड से मिलकर बना होता है। अब यदि आप पूरा पैराग्राफ को यूज करके आप यहाँ पर उसको न्यूमेरिकल वर्ड के अंदर कन्वर्ट करेंगे तो that is a very big task. इसकी कंपैरिजन में हम क्या करते हैं कि जो भी हमारा सेंटेंस है उस सेंटेंस को हम पहले छोटे-छोटे पार्ट्स के अंदर ब्रेक करते हैं। ब्रेक करने के बाद जो उसके अंदर अनयूजफुल चीजें हैं, जस्ट लाइक मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर कि जैसे परसेंटेज हो गया, जैसे डॉट हो गया, सेमी कॉलम हो गया, या फिर ऐसे बहुत से वर्ड होते हैं जिनको हमें हटाना पड़ता है। लेकिन हटाने के लिए भी हमारे पास जो आपका सेंटेंस है या पैराग्राफ है उन्हें ब्रेक करना पड़ता है, क्योंकि ब्रेक करे बिना आप उसमें से वो सेंटेंस या वो जो वर्ड्स है उनको नहीं हटा सकते। तो बेसिकली टोकनाइज आपके पास क्या है, एक बेसिक स्टेप्स है जिसके हेल्प से आप क्या करते हैं, अपना जो भी वर्ड है या जो भी सेंटेंस है उसमें से उसे ब्रेक करके जो आपके पास चीजें हैं उनको निकाल सकते हैं। तो ये फर्स्ट स्टेप है जब हम टोकनाइज का इस्तेमाल करते हैं। अब टोकनाइज कितने टाइप्स की होती है, तो टोकनाइज आपकी दो टाइप्स की होती है। फर्स्ट इज आपके पास sentence tokenize, then second is यहाँ पर वर्ड टोकनाइज।
अब सेंटेंस टोकनाइज के अंदर क्या होता है कि जो भी आपका सेंटेंस लिखा है, जैसे लाइक ये आपका एक टेक्स्ट के अंदर एक बहुत बड़ा सेंटेंस लिखा है यहाँ पर, अब मुझे इसको यहाँ पर फर्दर और ब्रेक करना है, मतलब छोटे छोटे सेंटेंस के अंदर तोड़ना है, तो आप यहाँ पर सेंटेंस टोकनाइज का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि नहीं मुझे यहाँ पर क्या करना है और छोटे छोटे वर्ड्स के अंदर कन्वर्ट करना है, जैसे ओ, ऑफ, द, इन सबको अलग अलग करना है, that is a word tokenize, जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, वर्ड की टोकनाइज कर सकते हैं। आज के इस लेक्चर के अंदर हम दोनों को समझेंगे कि सेंटेंस टोकनाइज कैसे परफॉर्म करना है और वर्ड टोकनाइज कैसे परफॉर्म करना है। लेकिन इसके लिए हमें एक लाइब्रेरी की जरूरत पड़ेगी, that is NLTK की लाइब्रेरी। तो फर्स्ट एंड फॉल मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूंगा कि आप क्या करें, क्रोम ब्राउजर के अंदर जाएं और क्रोम ब्राउजर के अंदर जाने के बाद आप वहां पर जाके सर्च करें NLTK को। यस, NLTK जो कि एक Python की लाइब्रेरी है यहाँ पर, तो NLTK आपको Python सर्च करना है। NLTK in Python search करेंगे तो आपको NLTK मिल जाएगी और इसके अंदर आपको डाउनलोड करने का प्रोसेस मिल जाएगा। जैसे NLTK इंस्टॉलेशन देख लीजिए यहाँ पे आप, NLTK इंस्टॉलेशन के अंदर आपकी इसकी लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना, मतलब लाइब्रेरी को आपको अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल करना है, दैट्स ये मिल जाएगा। आप इसे जस्ट कॉपी करें, कॉपी करने के बाद कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना है और कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर ये जो NLTK जो लाइब्रेरी है इसे आप सिंपल सा क्या करें, डाउनलोड कर लें। फिलहाल अभी सिस्टम के अंदर है मेरे यहाँ पर, इसलिए ये रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाई दिखा रही है, और नहीं तो ये क्या है, एक बहुत ही बड़ी लाइब्रेरी है जिसके थ्रू आप यहाँ पर जो जितने भी परफॉर्मेंस होने वाले हैं, आगे आने वाले जितने भी हमारे पास यहाँ पर जो टेक्स्ट के साथ प्री प्रोसेसिंग होने वाली है, वो सारी चीजें आप इसके बेसिस पे कर सकते हैं। तो फिलहाल आप पहले सबसे क्या करें, NLTK को क्या करें, इसे इंस्टॉल कर लें अपने सिस्टम के अंदर। अब फिर आप यहाँ पर एक Python की फाइल बना लें जिसके ऊपर हम ये पूरा प्रोसेस समझने वाले हैं कि टोकनाइजर कैसे काम करने वाला है, राइट। अब मुझे कुछ सेंटेंस की जरूरत पड़ेगी। अब सेंटेंस तो आप चाहें जहां से लेके आ सकते हैं। तो फिलहाल मैं सेंटेंस यहाँ पर देखिए Natural Language Processing का जो आर्टिकल लिखा है यहाँ पर विकीपीडिया के ऊपर, इसमें से लूंगा मैं यहाँ पर, और इसके अंदर देखेंगे तो बहुत सी चीजें हैं यहाँ पर। जैसे आप इस सेंटेंस को पढ़िए, यहाँ पर natural language processing, bracket close, NLP वगैरह बहुत कुछ यहाँ पर लिखा है। तो मैं चाहता हूँ कि इसको टोकनाइज कर दिया जाए प्रॉपर वे के अंदर। तो पहले तो मुझे सेंटेंस की जरूरत पड़ेगी, तो मैं एक काम करता हूँ, वेरिएबल बनाता हूँ यहाँ पर, और वेयर नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ जिसके अंदर ये जितना भी टेक्सचुअल डेटा मैंने लिया है इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब ये मैंने क्या किया, एक सिंगल लाइन के अंदर पेस्ट किया है। अब इसके अंदर काफी प्रॉब्लम्स आ रही है क्योंकि हमने यहाँ पर सेमी कॉलम का इस्तेमाल इसके अंदर कर रखा है, तो ये सेमी कॉलम इसमें से हटा देता हूँ ताकि ये जो टेक्सचुअल डेटा है थोड़ा बहुत तो यहाँ पर सही फॉर्मेट में रहे। दैट ये मेरे पास यहाँ पे एक पूरा सेंटेंस यहाँ पे आ चुका है जिसके अंदर बहुत सारे सेंटेंस है, बहुत सारे स्टॉप वर्ड्स लगे हुए हैं यहाँ पर और बहुत सारे फुल स्टॉप भी लगे हैं। तो अभी हम यहाँ पे देखेंगे कि हम इसे टोकनाइज कैसे कर सकते हैं। तो फिलहाल ये वेर नाम के वेरिएबल के अंदर हमारा पूरा सेंटेंस आ चुका है, राइट। तो इसको आप यहाँ पर देख भी सकते हैं यदि आपको देखना है तो दैट्स आप वेर को वेरिएबल को प्रिंट करें तो ये पूरा आपका टेक्सचुअल डेटा आ चुका है। अब हमारा काम क्या है, हमें सबसे पहले यहाँ पर सेंटेंस टोकनाइजर को समझना है और उसके बाद हमें वर्ड टोकनाइजर को समझना है। तो इसके लिए हमें NLTK की जरूरत पड़ेगी। तो आप क्या करें, फ्रॉम की हेल्प से NLTK जो लाइब्रेरी है यहाँ पर उसे क्या करें, इंपोर्ट करें।
दैट उसके बाद में इसके अंदर क्या होता है आपके पास टोकनाइजर, राइट। टोकनाइज के नाम से आपके पास यहाँ पे क्या है, क्लास है जिसके अंदर आपके पास बहुत सारे फंक्शंस हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने NLP के टोकनाइज का इस्तेमाल किया है, दैट यहाँ पर मैं इंपोर्ट करने जा रहा हूँ और इंपोर्ट किसे करने जा रहा हूँ, यहाँ पर फर्स्ट एंड फॉल मुझे यहाँ पर वर्ड टोकनाइज करना है, दैट वर्ड टोकनाइज, और उसके बाद मुझे सेंटेंस टोकनाइज भी करना है, दैट मैं यहाँ पर सेंटेंस टोकनाइज का इस्तेमाल करूंगा। सेंटेंस टोकनाइज के लिए आपके पास सेंट टोकनाइज का इस्तेमाल कर सकते हैं आप यहाँ पर। दैट रन करेंगे तो ये दोनों आपके सिस्टम में आ चुके हैं। तो पहले आप मुझे क्या करना है, सेंटेंस टोकनाइज करना है। अब सेंटेंस टोकनाइज करने के लिए मैं यहाँ पर सेंट नाम से एक वेरिएबल बनाऊंगा जो कि इस क्लास को आपके पास कॉल करेगा, मतलब इस फंक्शन को कॉल करेगा जो कि आपका डेटा लेके आएगा और उसके अंदर हमारे जो सेंटेंस है वो आपके पास ब्रेक हो चुके होंगे फुल स्टॉप के बेसिस पे। अब इसके अंदर कितने फुल स्टॉप से पहले वो हम काउंट कर लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट एंड फॉल देखें तो यहाँ से लेके यहाँ तक बहुत बड़ा एक सेंटेंस है और ये पूरा यहाँ तक एक सेंटेंस है। इसके अंदर फर्स्ट फुल स्टॉप यहाँ पे ही है, देन सेकंड फुल स्टॉप यहाँ पे, तो दो फुल स्टॉप्स यहाँ पे लगे हुए हैं। लेकिन हम चाहते हैं कि इसके अंदर बहुत ज्यादा फुल स्टॉप हो जाए, तो मैं काम करता हूँ इसके अंदर मैं खुद सेल्फ यहाँ पर फुल स्टॉप बना लेता हूँ। वैसे ये सेंटेंस थोड़ा सा बिगड़ जाएगा, लेकिन हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको ब्रेक कर देंगे। जस्ट लाइक मैं यहाँ से क्या करता हूँ एंड एक काम करते हैं, इसको एंड को रहने देते हैं क्योंकि ये जो अगला टेक्सचुअल है यहाँ पर एंड कॉन्करेंट इधर लगा देते हैं full stop, that's full stop first लगा दिया मैंने यहाँ पर। ओके, मैं और कहीं फुल स्टॉप लगाने की सोच रहा हूँ यहाँ पर ताकि uh, ये थोड़ा सा अच्छा हो जाए। यहाँ लगा देते हैं द आगे। ओके, तो मैंने दो फुल स्टॉप्स और लगा दिए यहाँ पर, और यदि मैं यहाँ पर रन करूँ तो देखिए इसके अंदर और फुल स्टॉप्स आपको मिल जाएंगे। तो सेंट टोकनाइज क्या करेगा, जहां जहां फुल स्टॉप्स आपके पास आ रहे हैं वहां वहां से आपके जो सेंटेंस है उसे ब्रेक करेगा और ब्रेक करके छोटे छोटे आपके पास यहाँ पर टेक्सचर आपका जो सेंटेंस है उसमें कन्वर्ट कर देगा। चलिए तो मैं सेंट टोकनाइज को यहाँ पे कॉल करता हूँ और सेंट टोकनाइज के अंदर जाके मैं ये जो वेर नाम का जो वेरिएबल है इसे पेस्ट कर देता हूँ। दैट रन करते हैं यहाँ पर, तो इसने मेरे टोकनाइज कर दिया है। इस टोकनाइज को यदि आपको देखना है तो आप यहाँ पर सेंट का इस्तेमाल करें जो कि आपने यहाँ पे वेरिएबल बनाया है। दैट रन करेंगे तो देखिए ये पूरा आपका टेक्सचर के अंदर आपका ब्रेक हो चुका है। कैसे, देखिए फर्स्ट टाइम फॉल ये आपके पास यहाँ से लगाकर एक आपका डेटा है वो यहाँ तक टोकनाइज हो चुका है। आई थिंक इसको मैंने रन नहीं किया सही तरीके से, मैं फिर से रन करता हूँ एंड दैट फिर से रन करता हूँ, फिर से रन करता हूँ, फिर से रन करता हूँ, फिर से रन करता हूँ। ओके, तो देखिए इसने परफेक्टली वर्क कर लिया यहाँ पर। और देखिए ये फर्स्ट आपके पास यहाँ पर सेंटेंस हो चुका है एंड दूसरा मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर से ब्रेक किया था तो दैट इज इंफ्रास्ट्रक्चर पे आ गया। देन थर्ड इज मैंने गोल से यहाँ पर इसको ब्रेक किया, दैट गोल से आ गया। और थर्ड फोर्थ इज यहाँ पर ये आपके पास हो चुका है इस तरह से। तो आपका चार अलग अलग डेटा लाइन आ चुकी है। और यदि आप इसको परफेक्टली देखना चाहते हैं तो मैं काम करता हूँ, इसको फोर लूप के थ्रू चला के आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन सी लाइन्स ब्रेक हुई है। तो फोर आई एन मैं यहाँ पर सेंट का इस्तेमाल करूंगा, सेंट के जरिए सब कुछ काम करने वाला हूँ। तो सेंट का इस्तेमाल किया और उसके बाद मैंने यहाँ पर प्रिंट ऑफ यहाँ पर क्या किया, आई का इस्तेमाल किया। दैट जैसे ही रन करेंगे आपके पास यहाँ पर तो ये आपका हो चुका है। अच्छा एक काम करते हैं, इन दोनों के इसके बीच में थोड़ा सा गैप लाते हैं यहाँ पर प्रिंट ऑफ लाइन का इस्तेमाल करते हुए। ओके, तो देखिए ये पहला सेंटेंस यहाँ पर ब्रेक हो चुका था जो कि मैंने यहाँ से यहाँ तक लिखा, द के आगे ब्रेक लगाया था आई थिंक।
तो इसके अंदर आप देखेंगे तो द के आगे यस द के आगे ब्रेक है। दैट उसके बाद में नेक्स्ट आपके पास क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर्स वाला है, तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर वाला गया, दैट गोल वाला हो गया, तो और उसके बाद ये हो गया। तो वैसे तो फिलहाल हमारे पास एक ही सेंटेंस था, लेकिन हमने इसको ब्रेक करके दिखाया ताकि आपको अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सके कि आपके पास किस तरह से सेंटर जो आपके पास है वो टोकनाइज काम करता है। देन नेक्स्ट अब आपके पास आ गया वर्ड टोकनाइज। वर्ड टोकनाइज क्या करेगा, इसके अंदर जितने भी आपके पास डेटा है, जैसे कि नेचुरल आपके पास ये हो गया, लैंग्वेज हो गया, प्रोसेस हो गया, NLP एक पूरा हो गया, दैट इज इज एक हो गया, फिर उसके बाद सब फील्ड्स हो गया, फिर उसके बाद ये हो गया, फिर इसके बाद ये आपके पास कॉलन भी, यस ये आपके पास कॉमा है, ये भी आपके पास कॉलन भी एंड देन डॉट भी, ये सब टोकनाइज आपके पास हो जाएंगे। तो मैं अगला यहाँ पे बता रहा हूँ वर्ड टोकनाइज के अंदर। तो वर्ड टोकनाइज के अंदर क्या होता है कि आपका जो पूरा वर्ड है, राइट, पूरा वर्ड है वो पूरा का पूरा टोकनाइज हो जाता है यहाँ पर, और एक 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 वर्ड हो जाता है। अब वर्ड के अंदर आपके सारी चीजें आती है, राइट। तो आप यहाँ पर वर्ड टोकनाइज का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके लिए भी मुझे एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा जो कि एक डेटा होल्ड करके रखेगा यहाँ पर। तो मैं वर्ड का इस्तेमाल किया। अब ये वर्ड आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं है, that is a data holding variable है यहाँ पर, इस चीज का ध्यान रखिएगा यहाँ पर। और अब मुझे क्या देना है, कौन सा डेटा देना है, तो डेटा जो आपके पास वेरिएबल के अंदर चल रहा है वही आपको देना है, ज्यादा दूसरा डेटा नहीं देना है। दैट्स मैं वर्ड का डेटा दूंगा यहाँ पर, और इस वर्ड को मैं आपको शो करके दिखाऊंगा वापस। तो मैंने यहाँ पे वर्ड को वापस लगा दिया यहाँ पर, और जैसे ही रन करूंगा यहाँ पर देखिए आपका सब कुछ ब्रेक हो चुका है। दैट देखिए नेचुरल अलग हो चुका है, लैंग्वेज अलग हो गया, प्रोसेसिंग अलग हो गया, आपके पास ये ब्रैकेट्स NLP अलग हो गया, दैट ब्रैकेट, फिर इज सब टाइटल, फिर देन सेमीकोलन, जैसा कि मैंने आपको बोला सेमीकोलन भी आपका अलग हो जाएगा। ओके, सेमीकोलन भी आपका अलग हो जाएगा। और यहाँ पर देखेंगे तो आपका सारी चीजें जो है वो यहाँ पर एकदम सही फॉर्मेशन के अंदर ब्रेक हो चुकी है, राइट। तो पूरा जो भी आपका सेंटेंस था उस सेंटेंस के अंदर जितने भी वर्ड का इस्तेमाल किया है वो सारे के सारे आपके पास क्या हो चुका है, टोकनाइज हो चुके हैं। अब इसके अंदर जैसे आपको जहाँ पे यूज करना है दैट आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो टोकनाइज के अंदर हमने दो चीजें देखी यहाँ पर। पहली जो टोकनाइज के अंदर देखी दैट इज वो आपका सेंटेंस टोकनाइज, जिसके अंदर हमने सेंटेंस को ब्रेक किया, and second is word tokenize, जिसके अंदर हमने क्या किया, जो वर्ड होते हैं हमारे उनको हमने टोकनाइज किया। तो बेसिकली टोकनाइज का इस्तेमाल आपके पास बेसिक्स, मतलब मैं इसको बात करूँ तो ये फर्स्ट स्टेप से आपके पास किसी भी आपके पास टेक्स्ट प्रोसेसिंग की बात करें या पे NLP की बात करें तो that is first process is tokenize. तो आपको टोकनाइज सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है। स्टॉप वर्ड रिमूवल के बारे में देखिए, जब भी आप यहाँ पर NLP के अंदर टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के ऊपर काम कर रहे हैं तो टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के अंदर जो फर्स्ट स्टेप होता है that is a tokenizer. Then second step की हम बात करें तो स्टॉप वर्ड रिमूवल होता है। स्टॉप वर्ड रिमूवल आपके लिए बहुत जगह पे काम में लिया जाता है और काफी जगह पे इसका यूज केस बहुत अच्छा है यहाँ पर। तो बेसिकली मैं बात करना चाहूँ स्टॉप वर्ड रिमूवल करता क्या है। स्टॉप वर्ड रिमूवल आपके पास जो भी आपके स्टॉप वर्ड्स होते हैं, अब स्टॉप वर्ड्स क्या होते हैं जरा अपन समझते हैं यहाँ पर। तो स्टॉप वर्ड बहुत सारे होते हैं, जैसे ए एन डी हो गया यहाँ पर, डॉट हो गया, कॉमा हो गया, ऐसे बहुत सारे स्टॉप वर्ड्स आपके पूरे एक सेंटेंस के अंदर लगे होते हैं जो कि सेंटेंस की मीनिंग को इफेक्ट नहीं करते हैं यहाँ पर। दैट्स वो एक हम रखते हैं, बस उसको सेंटेंस के अंदर रखते हैं ताकि उससे क्या होगा, सेंटेंस का थोड़ा अच्छा रहता है। जैसे इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर बात करें तो इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर उसका एक प्रोनाउंसिएशन के बेसिस पे काम में लिया जाता है, या फिर आपके पास थोड़ा सा अच्छे दिखाने के लिए काम में लिया जाता है। दैट्स आप उनका इस्तेमाल करते हैं, जिसमें प्रीपोजिशंस हो गया, आर्टिकल्स हो गया, प्रोनाउंस हो गया, इस सब चीजों का यूज करते हैं। लेकिन जब आप उन्हें एक्चुअल लैंग्वेज के अंदर बात करेंगे ना, तो एक्चुअल लैंग्वेज के अंदर उनका कोई रोल नहीं होता। जैसे मैं बात कर रहा हूँ कि I am a boy, I am a boy मतलब मैं एक लड़का हूँ, राइट। तो यहाँ पे जो अ है ना, यहाँ पर वो अ कोई एक सिग्निफिकेंट मीनिंग नहीं निकाला।
I am boy लिखूंगा मतलब मैं लड़का हूं, that is वो ही मीनिंग निकलेगा, और I am a boy, मैं एक लड़का हूं, ये भी वही एक मीनिंग निकलेगा। मतलब जो सेंटेंस बोला जा रहा है वो उसी पर्टिकुलर बॉय के लिए बोला जा रहा है, उसी लड़के के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे जो अ है वो अ एक इतना इफेक्ट नहीं डाल रहा है आपके सेंटेंस के ऊपर। तो देखिए जब भी हम Natural Language Processing के ऊपर बात करते हैं, Natural Language Processing के ऊपर वर्क करते हैं, तब आपके पास ऐसे बहुत से वर्ड्स होते हैं, राइट। और जब भी हम यहाँ पर इस डेटा को आपके पास मशीन को देते हैं, मशीन को देने का मतलब क्या हो गया, आप कोई भी एल्गोरिथम्स को आप यहाँ पर देते हैं तो एल्गोरिथम्स के अंदर क्या होता है, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स होती है कि आपके पास इतने ज्यादा वर्ड्स इकट्ठे हो जाते हैं कि वो खुद अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पाता कि कौन सा वर्ड क्या चल रहा है और किस तरह से काम चल रहा है। तो फिर उस केसेस के अंदर हमें क्या करना पड़ता है, जो अनयूजफुल वर्ड है, जैसे I am a boy, फिर उसका डॉट लगा होता है इंग्लिश के अंदर, that is dot is a full stop, ताकि वो यहाँ पर क्या करे उस सेंटेंस को कंप्लीट करे। तो वहां पे जो फुल स्टॉप्स है वो एक इफेक्टिव मीनिंग नहीं डाल रहा है यहाँ पर, right. I am a boy से ही मेरा काम चल जा रहा है और I am अ में भी काम नहीं चला। जैसे the sunrise, the sunrise, okay, the sunrise in east या ऐसा कुछ सेंटेंस बोला जाता है, तो सन के आगे हम द लगाते हैं क्योंकि ए एन डी आपके पास उसको सेंटेंस को अच्छा बनाता है, राइट। तो that is इस तरह की जो द है या तो ये हमारे सेंटेंस के लिए या बात करें Natural Language Processing के लिए इतना इंपॉर्टेंट रोल नहीं करते हैं। तो फिर उस केसेस के अंदर हमें उनको हटाना पड़ता है, क्योंकि यदि हम उसे नहीं हटाएंगे तो हमारे पास यहाँ पे बहुत सारा गार्बेज इकट्ठा हो जाएगा और जो कि हमारी मशीन समझ जाएगी और समझने के बाद यहाँ पर बहुत ही रॉन्ग प्रेडिक्शंस करना स्टार्ट हो जाएगी।
यदि आपको Python, machine learning, data science and data analysis जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है, इसके लिए WsCube Tech के online एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप हमारी टू डेमो फ्री क्लासेस ले सकते हैं।
अब जैसे मैं एक छोटे से एग्जांपल के तौर पर समझाता हूँ, जैसे यहाँ पे मैंने कुछ दो लाइंस लिखी है, जैसे I believe is the word help to the reachers understand stop, ऐसे बहुत सी चीजें लिखी है। अब इसके अंदर दिस जो है that is a not important points यहाँ पर। एंड उसके बाद बात करें तो यहाँ पर देखिए अ का भी कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है तो इन्होंने हटा रखा है यहाँ पर। एंड उसके बाद बात करें तो और भी बहुत सारे वर्ड है, जैसे कि हाउ आपके पास हो गया, तो ऐसे इसको भी हटा सकते हैं। इसी तरह से देखिए एज वेल एज के अंदर देखिए एज एज जो है वो आप हटा सकते हैं यहाँ पर, तो ये और इट्स को भी हटा सकते हैं, क्योंकि ये जो होते हैं वो आपके लिए सेंटेंस के लिए परफेक्ट, आपके पास जो मशीन के लिए अंडरस्टैंडिंग के लिए काम के नहीं होते। तो बस हमें इन सारी चीज़ वर्ड्स को हटाना पड़ता है। अब बात करें यहाँ पर कि ये कैसे हटाया जा सकता है, तो आप NLTK की लाइब्रेरी के थ्रू आप हटा सकते हैं। तो पहले आपको फर्स्ट टाइम फॉल क्या करना है, NLTK की जो लाइब्रेरी है आप उसे क्या करें, इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद आप कैसे काम करना है तो उसको जरा समझते हैं। तो मैं ले चलता हूँ आपको प्रैक्टिकल पार्ट के अंदर। तो अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर एक Python की फाइल बना लेते हैं जिसके ऊपर हम ये काम करने वाले हैं। लेकिन मुझे उससे पहले आपको सेंटेंस की जरूरत पड़ेगी। तो मैं Natural Language Processing के विकीपीडिया के पेज पर आ चुका हूँ, जहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर यहाँ से कुछ सेंटेंस उठा लेता हूँ, जस्ट लाइक यही सेंटेंस एक उठा लेता हूँ यहाँ पर। और इसके अंदर आप देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे यूज़ की गई है। और इसको एक काम करते हैं, एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा देते हैं। दैट मैं इसके अंदर वेरिएबल के अंदर स्टोर करा चुका हूँ। अब इसके अंदर देखिए एक छोटी सी प्रॉब्लम हो चुकी है, क्योंकि हमने यहाँ पे सेमीकोलन
इन्वर्टेड कॉमा का इस्तेमाल किया है यहाँ पर। तो हम चाहें तो इस इन्वर्टेड कॉमा को रख सकते हैं और हम चाहें तो इसे इन्वर्टेड कॉमा को हटा सकते हैं। लेकिन यदि आप इन्वर्टेड कॉमा को रखना चाहते हैं तो इसे ब्लैक सेल्स से कंप्लीट कर लें, क्योंकि ये ब्लैक सेल जैसे आप लगाएंगे यहाँ पर तो ये इन्वर्टेड कॉमा भी वर्किंग पोजीशन के अंदर आपके पास आ जाएंगे, राइट। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर ये ब्लैक स्लैश है, इसको लगा के यहाँ पर क्या किया, मैंने को भी वर्किंग में लगा लिया, ताकि हम हमारे पास कभी इन केस ऐसे कुछ सेंटेंस आ जाए तो आप इसे कैसे हटाएंगे। तो इसलिए हमने क्या किया, इस वेयर को लगा दिया। अब मैं इस वेयर को प्रिंट करके दिखाऊंगा आपको कि वेयर कैसा दिख रहा है। तो ये वेयर आपके पास कुछ इस तरह से आपके पास दिखाई दे रहा है और इसके अंदर देखिए हमने यहाँ पे डबल कोट का इस्तेमाल किया तो डबल कोट यहाँ पे दिखाई भी दे रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर काफी ऐसे वर्ड है, जैसे कि इज हो गया आपके पास यहाँ पर, ये ब्रैकेट्स वगैरह दिख रहे हैं यहाँ पर, ये भी आपको हटाना है। तो इन सब चीजों को आप हटा सकते हैं, मतलब रिमूव कर सकते हैं। अब रिमूव करने के लिए हमें क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा, तो पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा भाई स्टॉप वर्ड कौन कौन से होते हैं। दैट स्टॉप वर्ड होने के बाद में हम नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे कि इन सारी जो चीजें, जैसे ये आपका डबल कोट्स वगैरह हो गए यहाँ पर, इनको कैसे हटाया जा सकता है वो भी हमें देखना पड़ेगा कि हमें इनकी जरूरत कैसे है। तो सबसे पहले मैं स्टॉप वर्ड्स के ऊपर आता हूँ। तो स्टॉप वर्ड के आने, आने के लिए आप क्या करें, फ्रॉम NLTK के पास जाएं, NLTK में जाना है। NLTK में जाने के बाद स्टॉप वर्ड्स पे जाना है। स्टॉप वर्ड्स पे जाने के बाद जो भी स्टॉप वर्ड्स है मैं इनको एक साथ कलेक्ट करने वाला हूँ। दैट स्टॉप के नाम से एक वेरिएबल बनाऊंगा। दैट स्टॉप वर्ड्स के पास जाऊंगा मैं, यहाँ पर स्टॉप वर्ड्स के पास गया। स्टॉप वर्ड्स के अंदर आपके पास क्या है, बहुत सारे जो वर्ड्स हैं वो आपके पास पड़े हैं जिनका आप यूज करना चाहते हैं। अब इसके अंदर बहुत सारी लैंग्वेज है जिन लैंग्वेज का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज का इस्तेमाल करूंगा क्योंकि आप वर्ड्स को ओपन करेंगे तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर वर्ड इंग्लिश लैंग्वेज, जो भी आपको लैंग्वेज चाहिए वो आप यहाँ पर लैंग्वेज ले सकते हैं कि आपको कौन सी लैंग्वेज चाहिए। दैट मैं यहाँ पर कौन सी लैंग्वेज इस्तेमाल करने वाला हूँ, इंग्लिश लैंग्वेज इस्तेमाल करने वाला हूँ। एंड फिर रन करते हैं यहाँ पर और जितने भी स्टॉप वर्ड्स हैं पहले मैं इनको देखता हूँ कि स्टॉप वर्ड्स कौन कौन से हैं यहाँ पर, क्योंकि ये हमें समझ में आएगी कि स्टॉप वर्ड कौन कौन से, फिर हम यहाँ पर देख पाएंगे। तो देखिए इन्होंने स्टॉप वर्ड्स कौन कौन से बना रखे हैं यहाँ पर, I, me, myself, we, our, myself, our self, our ID, yours, wells वगैरह बहुत से स्टॉप वर्ड्स इन्होंने लगा रखे हैं जो कि काम करेंगे। इसके अंदर ए एन डी भी आएगा यहाँ पर, यदि आप रिसर्च करेंगे तो इसके अंदर ए एन डी भी आपका दे रखा है। तो बहुत सारे स्टॉप वर्ड्स दे रखे हैं जो कि इंग्लिश के अंदर यूज नहीं होते हैं, मतलब ये आपके लिए इतना इफेक्टिव नहीं होते। ओके, तो आप इन सभी वर्ड्स को हटा सकते हैं यहाँ पर। और ऊपर चलेंगे तो देखिए ए एन डी का इस्तेमाल कर रखा है, yes, A N D and but if, तो ये सारे बहुत सारे स्टॉप वर्ड्स हैं। तो ये सारे स्टॉप वर्ड्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने कहा स्टॉप वर्ड्स के अलावा भी तो हमारे पास बहुत सारी चीज़ें होती है। जस्ट लाइक मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पर कि ये आपका सेमी कॉलम्स हो गया, आपके पास ब्रैकेट्स वगैरह हो गए, तो ये सब कैसे पता चलेंगे। तो फिर इसके लिए फिर आपको क्या करना पड़ेगा, एक और लाइब्रेरी का यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं फ्रॉम के हेल्प से यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर आपके पास स्ट्रिंग नाम की एक लाइब्रेरी होती है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यस, तो स्ट्रिंग नाम की लाइब्रेरी का इस्तेमाल करें, दैट इसके अंदर इंपोर्ट करें और इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे एक पंचुएशंस नाम से यहाँ पर क्या होता है, क्लास होती है जो कि आपके पास क्या करती है, जिसके अंदर सारे पंचुएशंस हैं। अब जैसे मैं आपको पंचुएशंस आपको दिखाऊं यहाँ पर कौन कौन से पंचुएशन है, तो रन करें तो देखिए आपके पास ये सारे के सारे पंचुएशंस आपको मिल जाएंगे, जिसके अंदर आपके पास जो आपके कीबोर्ड होते हैं उस कीबोर्ड के अंदर जितने भी आप यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं, जो भी स्पेशल करेक्टर्स इस्तेमाल करते हैं, वो सारे के सारे स्पेशल करेक्टर्स आपको दिख जाएंगे। तो बेसिक बात करें तो ये पंचुएशन मिल जाएगा आपको यहाँ पर। अब एक काम करते हैं, इसको एक लिस्ट बना लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये लिस्ट जो है वो आगे काम आने वाली है। तो मैं एक लिस्ट के अंदर डाल देता हूँ ताकि ये लिस्ट में बन जाए और रन करें तो ये देखिए लिस्ट आ गई आपके पास, तैयार हो गया।
अब लिस्ट क्यों बनाई, क्योंकि जो आपके स्टॉप वर्ड्स हैं वो भी एक लिस्ट है यहाँ पर, और पंक्चुएशन भी है वो भी एक लिस्ट है। तो बेसिकली अब हमारा स्टॉप वर्ड्स तैयार हो चुके हैं यहाँ पर, और स्टॉप वर्ड्स कैसे तैयार हुए हैं जरा देखें यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे stop underscore stop underscore word के नाम से एक पहले यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ, क्योंकि इसके अंदर सारे स्टॉप वर्ड्स आ जाएंगे, जिसके अंदर देखिए आपका लिस्ट ऑफ पंक्चुएशंस भी आ जाएगा, दैट आपका स्टॉप के नाम से जो मैंने यहाँ पर पहले वेरिएबल बनाया था जिसके अंदर स्टॉप वर्ड्स का इस्तेमाल किया था जो कि NLP के थ्रू है, तो वो भी हमारे पास आ गया। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो आपके पास यहाँ पे लाइब्रेरी यहाँ पे जो मैंने यहाँ पर सेंटेंस इस्तेमाल किया है, इस सेंटेंस के अंदर से सारे स्टॉप वर्ड्स यहाँ पे रिमूव हो जाए। अब यहाँ पे क्या करते हैं, हम इन स्टॉप वर्ड्स को हटाते हैं। स्टॉप वर्ड्स को हटाने के बाद हमारे पास जो सेंटेंस बचता है उसको हम यहाँ पे देखते हैं। तो अब इसको कैसे किया जाए, तो बेसिकली मैं क्या करूंगा, यहाँ पर जो मेरा सेंटेंस है उस सेंटेंस के अंदर क्या करूंगा, एक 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 वर्ड को गेट करूंगा, और एक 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 वर्ड को गेट करने के बाद मैं चेक करूंगा कि क्या वो स्टॉप वर्ड्स के अंदर है। यदि वो स्टॉप वर्ड्स के अंदर है तो फिर उसे क्या करें, हटा दें। यदि स्टॉप वर्ड्स के अंदर नहीं है तो उसे रख लें, राइट, और रख के एक पूरा सेंटेंस तैयार कर ले या फिर एक लिस्ट के अंदर रख दें। ऐसा कुछ काम हम करने वाले हैं। तो फिलहाल अभी पहले यहाँ पे क्या करता हूँ, एक फॉर लूप चलाता हूँ यहाँ पर, फॉर I इन यहाँ पर, और ये क्या करना है हमें यहाँ पर कि जो वर्ड हमारे पास आया, ये जो वर्ड लिस्ट का जो वर्ड आया इसको हम लेते हैं, जो कि हमें क्या करेगा, एक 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 करके वर्ड्स देगा। अब इसके अंदर स्पेस वगैरह सब कुछ आपके पास आएंगे। तो मैं इसके अंदर जो आपका डेटा है वो सबको लेने वाला हूँ। स्टॉप वर्ड्स है यहाँ पर, ये स्टॉप वर्ड्स जो हम यहाँ पर जो वर्ड ले रहे हैं वो स्टॉप वर्ड की लिस्ट के अंदर नहीं होना चाहिए, तो फिर not in काम आएगा, मतलब मेंबरशिप ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे कंडीशन बना रहा हूँ यहाँ पर कि जो मेरे पास आई आ रहा है वो आपके पास क्या होना चाहिए, not in, मतलब नहीं होना चाहिए। किसके अंदर नहीं होना चाहिए, स्टॉप वर्ड की जो लिस्ट है हमारे पास यहाँ पर, उस स्टॉप वर्ड की लिस्ट के अंदर नहीं होना चाहिए। और यदि नहीं है तो आप क्या क्या करें, प्रिंट कर दें। तो मैं प्रिंट करने जा रहा हूँ, और प्रिंट कैसे कर रहा हूँ, आई को प्रिंट कर रहा हूँ। That run करेंगे तो ये आपके पास आ चुका है। एंड uh, देखेंगे यहाँ पर नेचुरल लैंग्वेज, अच्छा ये तो बहुत ही गड़बड़ हो गया है यहाँ पर, क्योंकि गड़बड़ क्या हुआ है यहाँ पर, क्योंकि इसने एक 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 वर्ड को यहाँ पर स्टिमिंग कर दिया और इसमें से जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं वो भी चले जा चुके हैं। तो एक काम करते हैं, पहले ये जो सेंटेंस आपका है इसको आप क्या करते हैं, टोकनाइज करते हैं, और टोकनाइज करने के बाद ही हम इसका क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। तो मैं यहाँ पे फ्रॉम NLTK में जाऊंगा एंड NLTK के अंदर जाने के बाद मैं यहाँ पे क्या करूंगा, टोकनाइज का इस्तेमाल करूंगा, और टोकनाइज के बाद मैं इस्तेमाल करूंगा यहाँ पर टोकनाइजर का। और कौन से टोकनाइज का इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पर वर्ड टोकनाइज का इस्तेमाल करेंगे। एंड then मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर रहा हूँ, और इंपोर्ट किसे कर रहा हूँ, यहाँ पर वर्ड टोकनाइज का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो वर्ड टोकनाइज का इस्तेमाल करके मैं अभी सेंटेंस को पहले टोकनाइज करता हूँ और उसके बाद यूज करते हैं। तो वेर मैं अंडरस्कोर न्यू के नाम से वेरिएबल बनाऊंगा यहाँ पर, वेर अंडरस्कोर न्यू मतलब नया वेरिएबल बन गया है यहाँ पर, और जिसके अंदर क्या होगा कि वर्ड का जो है वो टोकनाइज होगा, और वर्ड टोकनाइज के जरिए हमारे सब कुछ काम होने वाला है। और इसके अंदर जो हमारा ओल्ड वर्ड है उसको डाल देते हैं। चलिए ये टोकनाइज हो चुका है। अब टोकनाइज कैसे किया जाता है तो हमारी लास्ट वाली वीडियो के अंदर जाके देख सकते हैं आप यहाँ पर। ओके, तो अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, जो हमारे वेयर न्यू आया है उसको इस्तेमाल करेंगे और फिर उसके बाद रन करते हैं। देखिए यस, इसने आप सब कुछ हटा दिया। देखिए natural language processing NLP ये अलग कर दिया, फिर उसके बाद सब field linguistic, computer, computer science, artificial intelligence, human language, और देखिए सारे के सारे वर्ड्स को ऑलमोस्ट इसने हटा दिया यहाँ पर। कैपेबल रह गया, एंड कैपेबल के बाद में ये कुछ वर्ड इस्तेमाल किए हैं और ये एक्चुअल में सेंटेंस के अंदर सही तरीके से नहीं है। तो फिर चेक करते हैं यहाँ पर किसके बाद है, कैपेबल के बाद में। तो कैपेबल के बाद में जाके रिसर्च करते हैं कि कैपेबल के बाद में क्या ये इस्तेमाल किया गया।
Capable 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 and capable के बाद में ये आपका इसका इस्तेमाल किया गया। तो एक्चुअल में यही हमें फंसा रहा था पहले भी और अभी भी यही फंसा रहा है। तो एक काम करते हैं, इसको रन करते हैं, फिर इसको रन करते हैं, फिर इसको रन करते हैं। ओके, क्योंकि ये आपके पास क्या करता है, कॉर्ड को लेता है और इस आई थिंक इसके अंदर कॉर्ड को ये सही तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर पाया है, इस वजह से ये हटा चुका है। तो ऑलमोस्ट देखिए सारे जो वर्ड्स हैं वो हट चुके हैं यहाँ पर, और जो भी आप देखेंगे ना यहाँ पर स्टॉप वर्ड्स तो वो भी हट चुके हैं। जैसे स्टॉप वर्ड के अंदर बात करें तो सबसे पहले आता है इज और ए, या सब फील्ड से पहले इज और ए आना चाहिए। तो देखिए सब फील्ड से पहले इज और ए जो है वो आपका हट चुका है। अब आप इसे चाहें तो एक कंप्लीट सेंटेंस बना सकते हैं, ओके, क्योंकि ये आपका जो डेटा है वो एक तरीके से टेक्सचुअल डेटा आपके पास आ चुका है। इसका जो सिंटैक्स है वो कैसा है, स्ट्रिंग है। यदि आप इसका सिंटैक्स देखना चाहें तो सिंटैक्स देख सकते हैं। दैट मैं प्रिंट करूंगा यहाँ पर टाइप के बारे में, और टाइप ऑफ मैं यहाँ पे आई दिखाऊँ, यहाँ पर रन करूँ तो देखिए सबके स्ट्रिंग क्या है, स्ट्रिंग टाइप्स का है। अब स्ट्रिंग टाइप का जो डेटा आपके पास आया है, स्ट्रिंग टाइप्स के डेटा को आप क्या करें, आगे से आगे ऐड कर सकते हैं और फिर उसके बाद सेव कर सकते हैं। तो बस ये आपका टोकनाइज, आपका स्टॉप वर्ड रिमूव हो चुका है, जिसके अंदर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स, जो अनइम्पॉर्टेंट वर्ड्स थे वो हट चुके हैं और जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं वो आपके पास यहाँ पे रह चुके हैं। तो I think I hope so समझ में आ चुका होगा कि आप किस तरीके से यहाँ पर स्टॉप वर्ड रिमूविंग कर सकते हैं। स्टिमिंग एंड लेमिनाइजेशन टेक्निक्स के बारे में कि ये दोनों कैसे काम करती हैं। वैसे फिलहाल मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक्स हैं, क्योंकि आप जब भी Natural Language Processing के अंदर काम करते हैं तो Natural Language Processing के अंदर जब भी आप सर्चिंग वगैरह करते हैं यहाँ पर, तो उस वक्त ये टेक्निक आपके सबसे ज़्यादा काम में रहती है। क्योंकि जब भी आप डेटा यहाँ पर मशीन को देते हैं तो मशीन के वक्त आपका जो दिया हुआ डेटा होता है वो आपका स्टिमिंग एंड लेमिनाइजेशन के थ्रू दिया जाता है। अब यहाँ पर क्या होता है ये तो हमने समझ लिया यहाँ पर, लेकिन एक्चुअल में इनका काम क्या है वो देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए स्टिमिंग का काम क्या होता है कि जो भी आपके पास वर्ड होते हैं, अब देखिए काफ़ी वर्ड के कुछ कुछ फॉर्म्स होते हैं। जैसे कि मैं बात करना चाहूंगा कि चेंजिंग के बारे में बात करूंगा, तो देखिए एक्चुअल वर्ड तो चेंज है, राइट, लेकिन इसके अंदर आपके पास क्या होता है कि आपका जो वर्ड होता है वो वर्ड आपके पास कभी कभी चेंजिंग हो जाता है, कभी चेंज हो जाता है, कभी चेंजिंग हो जाता है, राइट। तो बेसिकली बात करें तो हर एक वर्ड के कुछ कुछ फॉर्म चल रहे होते हैं, वर्ड की कुछ फॉर्म्स चल रही होती है। तो एक्चुअल बात करें तो ये जो फॉर्म्स होती है ये फॉर्म्स हमारे इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि देखिए चेंज, चेंजिंग, चेंज्ड, तो ये तीनों का जो मीनिंग्स होता है यहाँ पर चेंज करने से मतलब है, मशीन को केवल चेंज से ही मतलब है, चेंजिंग चेंज से मतलब नहीं है इतना यहाँ पर। तो उस वक्त आपको क्या करनी पड़ती है, इसे स्टेमिंग करनी पड़ती है। स्टेमिंग का मतलब होता है एक तरीके से काट के अलग रखना। जैसे आपके पास क्या होता है, कभी कभी जो पेड़ होता है वो पेड़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो आपके इसके क्या करते हैं, ब्रांचेस और लीव को क्या करते हैं, कट करते हैं। तो उसी तरीके से आपके पास क्या होता है कि आपके पास कोई भी वर्ड होता है, उस वर्ड के अंदर आपके पास सफिक्स होते हैं, आपके पास बहुत सारे इफेक्ट्स होते हैं, तो उन सभी को यहाँ पे क्या करना होता है, आपको हटाना होता है, क्योंकि वो आपके लिए सेंटेंस के लिए या फिर उस पर्टिकुलर वर्ड के लिए इतने इंपॉर्टेंस रोल नहीं करते हैं। दैट्स उसके लिए हम क्या करते हैं, स्टेमिंग का यूज करते हैं। अब नेक्स्ट मैं बात करना चाहूंगा स्टेमिंग कितने टाइप्स की होती है। तो बेसिकली बात करें यदि आप NLTK की लाइब्रेरी इस्तेमाल कर रहे हैं तो NLTK के अंदर स्टेमिंग आपको चार तरीके की दिखेगी। यहाँ पर आपका है पहले पहले पोस्ट मास्टर, फिर रेगुलराइजेशन, फिर स्नेबोल्स और फिर उसके कहते हैं
इसके अंदर मैं बात करना चाहूँगा कि जो स्नोबॉल्स हैं वो स्नोबॉल्स आपके पास यहाँ पर क्या करते हैं, 15 डिफरेंट टाइप्स की लैंग्वेज के ऊपर भी काम करती है। बाकी जो आपके पास है यहाँ पर वो इंग्लिश के ऊपर काम करती है और ये सारी चीज़ें यहाँ पर रिमूवल करने के लिए काम में ली जाती है। तो अलग अलग आप जिसमें जो चाहें आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं आपको चारों को इस्तेमाल करके दिखाऊंगा कैसे कैसे क्या क्या तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। चलिए तो स्टीमिंग को समझते हैं यहाँ पर, तो इसको प्रैक्टिकली समझते हैं। चलिए तो इसके लिए एक Python की फाइल बनाते हैं और उस Python की फाइल के अंदर हम स्टीमिंग को जरा समझते हैं। सबसे पहले मैं क्या करना हूँ, यहाँ पर फ्रॉम की हेल्प से जो NLT की जो लाइब्रेरी है उसे कॉल करूंगा और इसके अंदर आपके क्या है, स्टीम के नाम से है यहाँ पर क्लास, ठीक है। तो उस स्टीम को यूज करेंगे तो स्टीम के अंदर आपके पास ये सारी चीजें मिल जाएगी दैट मैं यहाँ पे इंपोर्ट करने वाला हूँ। अब क्या कौन सी है यहाँ पर क्लासेस, तो देखिए पहले है पोर्ट स्टीमर, फिर आपके पास रिजेक्ट स्टीमर, स्नोबॉल्स है यहाँ पर एंड लैंकेस्टर है। तो इन सारी चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। तो पहले देखिए मैं लैंकेस्टर को इस्तेमाल कर रहा हूँ यहाँ पर, फिर उसके बाद यहाँ पर रिजिक्स को कर रहा हूँ यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर पोस्ट में पोस्टर स्टीमर को कर रहा हूँ यहाँ पर, और लास्ट में रह गया स्नोबॉल्स, तो स्नोबॉल्स को भी कर रहा हूँ। तो दैट्स इन सबको यूज़ करें। अब एक काम करते हैं, इन सब की क्लासेस हैं ये, तो क्लासेस के लिए ऑब्जेक्ट तैयार करते हैं और फिर उसके बाद एक ही को समझते हैं ऑब्जेक्ट को और फिर स्ट्रीमिंग करके देखते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर एल नाम से वेरिएबल बना रहा हूँ जो कि आपके पास क्या कर रहा है, यहाँ पर लेंस स्ट्रीमर को इस्तेमाल कर रहा है यहाँ पर, और लेंस स्ट्रीमर के लिए ऐसा कुछ देने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। एंड नेक्स्ट है यहाँ पर आपके पास आर नाम से एक वेरिएबल बनाते हैं जिसके थ्रू हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर रिजिक्स स्टीमर को इस्तेमाल कर रहे हैं। अब रिजिक्स स्टीमर के अंदर एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, इसके अंदर आपका एक डिफॉल्ट पैरामीटर जाता है जो कि एक्चुअल में क्या होता है, ये रिजिक्स फंक्शन जो होता है उसके बेसिस पे काम करता है। रिजिक्स मतलब रेगुलर एक्सप्रेशन फंक्शंस के ऊपर काम करता है यहाँ पर, और उसके अंदर स्पेशल वर्ड्स वगैरह होते हैं और स्ट्रीमिंग वर्ड्स भी होते हैं जो कि आपके काम करते हैं। तो इसके अंदर एक डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट पास कराना पड़ता है। वो डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट आप देखेंगे तो इसके अंदर I N G आप एक डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट है, एस एक डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट है, ई है, एबल है। तो ये अलग अलग तरीके से अलग अलग काम करते हैं जिनका आप यूज कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं I N G का इस्तेमाल करूंगा यहाँ पर। एंड नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर पोस्ट मास्टर के ऊपर। तो पी नाम से एक वेरिएबल बनाते हैं जिसके अंदर आपका क्या होगा, पोस्ट स्टीमर का इस्तेमाल करेंगे और पोस्ट स्टीमर के अंदर वैसे कुछ पास कराने की जरूरत नहीं है, तो आप इसका डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बोला था स्नोबॉल्स के अंदर आपके पास क्या होती है, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज काम करती है, मतलब फिफ्टीन लैंग्वेज है आपके पास यहाँ पर जिनका इस्तेमाल करती है। तो वो लैंग्वेज भी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो आप जैसे ही यहाँ पर इसको ओपन करेंगे तो देखिए कौन कौन सी लैंग्वेज है। तो देखिए यहाँ पर ये अरेबिक पे, डच पे, आपका डैनिश पे, इंग्लिश पे और भी बहुत सारी लैंग्वेज है जिनके ऊपर काम करता है। तो फिलहाल मुझे तो इसको इंग्लिश पे काम करवाना है, इंग्लिश में दे रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो इंग्लिश के ऊपर देते हैं, रन करते हैं, तो ये सारा काम हो चुका है। अब क्या करते हैं, वन बाय वन इनके ऊपर काम करते हैं। तो देखिए एल डॉट में यहाँ पे क्या होता है, इसके अंदर एक फंक्शन होता है स्टीम फंक्शन। स्टीम फंक्शन के अंदर जो भी आप डेटा देंगे वो क्या करेगा, स्टीमिंग कर देगा। जैसे कि अभी देखिए इसके अंदर कर रहे थे, जैसे कि मैंने आपको एक एग्जांपल के तौर पर बताया कि चेंजिंग दे रहे हैं तभी काम करा है, स्टडी दे रहे हैं तभी काम करा है, स्टडिंग दे रहे हैं तभी काम करा है। तो फिलहाल मैं चेंजिंग देता हूँ, तो C H A N G I N G changing that run करता हूँ, तो देखिए इसने चेंज के अंदर कन्वर्ट कर रखा है। अच्छा, इसी तरीके से आप क्या करें यहाँ पर आर डॉट यहाँ पर स्ट्रीमिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आर डॉट स्ट्रीमिंग का इस्तेमाल करेंगे और इसके अंदर भी आप यहाँ पर चेंज का वर्ड देंगे यहाँ पर, कुछ भी दे दीजिए, जस्ट मैंने कुछ भी दिया तो इसमें चेंगो को कर दिया। <laughs> वैसे भी आप यहाँ पर चेंजिंग देंगे तो आप इसे रन करेंगे तो चेंज के अंदर कन्वर्ट कर देगा, राइट। तो इसी तरह से आपका चेंजिंग के अंदर काम किया। फिर इसके अंदर पोस्टर स्टीमर का इस्तेमाल कर सकते हैं, सॉरी पोस्ट मास्टर बोल रहा हूँ यहाँ पर बार बार, तो पोस्ट स्टीमर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पोस्ट स्टीमर के अंदर भी यही काम करना है दैट. इसके बाद में यहाँ पर आपके पास स्नो बॉल का इस्तेमाल करेंगे तो स्नो बॉल्स का इस्तेमाल करने के बाद रन करेंगे तो इसमें भी सेम काम करेगा। तो ये क्या कर रहा है, आपके पास वर्ड को चेंज कर रहा है। अब देखिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, चेंज के अंदर ईडी लगा देता हूँ, रन करेंगे तो देखिए चेंज ईडी है यहाँ पर हटा दिया। और फिर यहाँ से भी ईडी लगाएंगे यहाँ पर, रन करेंगे तो देखिए यहाँ पर इसने ईडी रख दिया यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर आप ईडी का इस्तेमाल करेंगे तो देखिए इसने इस ईडी को हटा दिया। और यदि मैं इसके अंदर भी ईडी का इस्तेमाल करूँगा यहाँ पर तो ईडी लगाऊंगा, रन करूँगा तो इसने हटा दिया। तो बेसिकली स्टीमिंग जो होती है, मतलब आर वाली जो रिजिक्स वाली है, वो काफ़ी बार काम नहीं कर पाती है, लेकिन आप यहाँ पर Lancaster post post steamer poster steamer and snowballs का इस्तेमाल करेंगे तो ये आपका क्या करेगा, काम करेगा, राइट। तो ये सारे आपका क्या है यहाँ पर स्टीमिंग के तरीके हैं जिनको आप डिफरेंट डिफरेंट वे के अंदर काम ले सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस हैं जिनका इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं आप बात करना चाहूंगा लेमिनाइजेशन के बारे में कि लेमिनाइजेशन क्या करता है। तो बेसिकली लेमिनाइजेशन और स्टीमिंग सेम काम करते हैं यहाँ पर, लेकिन इनके बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस है, वो अभी हम देखेंगे यहाँ पर। लेकिन पहले समझते हैं लेमिनाइजेशन काम कैसे करता है। तो लेमिनाइजेशन क्या है, एक टेक्निक्स है जिसके जरिए आपके पास क्या करता है कि जो भी आपके वर्ड है उस वर्ड को क्या करता है, स्टीमिंग करता है। अब लेमिनाइजेशन के अंदर क्या होता है कि जैसे कि आपने स्टडिंग दी तो ये स्टडी के अंदर कन्वर्ट करता है, स्टडीज दी तो ये स्टडी के अंदर कन्वर्ट करेगा, स्टडी दी तो स्टडी के अंदर करेगा, मतलब ये भी आपके पास क्या करेगा, ट्रिमिंग का ही काम करेगा। लेकिन अब इसके अंदर दोनों के बीच में एक बेसिक डिफरेंस समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। देखिए आपका जो स्टीमर है, जैसे हम यहाँ पर पहले स्टीमर की बात कर रहे थे, यहाँ पर स्टीमिंग की बात कर रहे थे, और अब हम लेमिनाइजेशन की बात करते हैं। तो देखिए स्टीमिंग क्या करता है, केवल ब्रांचेस को कट करने का काम करता है। मतलब जो भी आपका आपके जो अनइम्पॉर्टेंट वर्ड्स हैं यहाँ पर, जो कि आपके वर्ड के अंदर आ रखे होते हैं, उनको हटाने का काम करता है, आपका क्या करता है, स्टीमिंग करता है। लेमिनाइजेशन भी सेम काम करेगा, लेकिन लेमिनाइजेशन के अंदर एक और स्पेशल फीचर्स हैं जो कि क्या करता है, बेसिक बात करें कि आप जो भी वर्ड दे रहे हैं, जो भी वर्ड दे रहे हैं उसका एक अलग से मीनिंग निकलता है। जैसे कि मैं माइस दे रहा हूँ यहाँ पर, माइस मतलब चूहा होता है यहाँ पर, और तो माइस का माउस आपको बना के देता है। मतलब जो भी आपका सिमेंटिक वर्ड्स जो होते हैं यहाँ पर, वो सिमेंटिक वर्ड्स भी आपको देता है यहाँ पर। इसके साथ ये आपका कटिंग तो करेगा ही करेगा, लेकिन आपका सिमेंटिक वर्ड्स आपको निकाल के देगा। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है यहाँ पर। तो बेसिकली ज़्यादातर केसेस के अंदर हम लेमिनाइजेशन का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि क्या होता है कि आपके पास काफ़ी ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनका राइट मीनिंग निकालना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है आपके पास स्टीमिंग से ज़्यादा, तो फिर वहाँ पे लेमिनाइजेशन सही तरीके से वर्क करता है। तो लेमिनाइजेशन आपके पास क्या करता है, आपका स्टीमिंग भी करता है, दैट आपके पास यहाँ पर राइट वर्ड के अंदर आंसर भी निकाल के देता है। कैसे काम करता है जरा इसको समझते हैं यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आपके लेमिनाइजेशन को ले रहा हूँ, तो इसके लिए मैं थोड़ा एक गैप छोड़ देता हूँ। ओके, तो अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, फ्रॉम की हेल्प से, कैप्स लॉक में नहीं चलाना है हमें। ओके, फ्रॉम की हेल्प से मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सबसे पहले मैं NLT के जो लाइब्रेरी है उसका इस्तेमाल करूँगा। इसके अंदर मैं स्टीमिंग के जाऊँगा, स्टीम के अंदर जाऊँगा, स्टेम के अंदर जाने के बाद मैं यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा और स्टॉप इंपोर्ट किसे करने वाला हूँ, यहाँ पर वर्ड लेमिनाइजेशन को कर रहा हूँ। तो मैं डब्ल्यू डाल के यहाँ पर वर्ड लेमिनाइजेशन का इस्तेमाल करूँगा। अब वर्ड लेमिनाइजेशन की हेल्प से हम क्या करेंगे, लेमिनाइज करेंगे। कैसे करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पर W L, yes word lemmatization है, डब्ल्यू एल बनाता हूँ यहाँ पर, और वर्ड लेमिनाइजेशन जो आपके पास क्लास है उसे मैं क्या करूँगा, कॉल करूँगा।
रन करते हैं, ये कॉल हो गई है आपके पास यहाँ पर। अब इस डब्ल्यू एल के अंदर आपके पास क्या है, लेमिनाइज नाम का फंक्शन है जो कि आपका इस वर्ड को क्या करेगा, लेमिनाइज करेगा। चलिए देखते हैं कैसे लेमनाइज करता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे देखता हूँ आपके पास H E L L O hello, run किया मैंने यहाँ पर, तो रन किया तो ये मेरे को क्या दे रहा है, हेलो ही दे रहा है यहाँ पर, बेसिक हेलो ही मुझे यहाँ पर आउटपुट में दे रहा है। और यदि इसके अंदर कैपिटलाइज करेंगे तभी ये हेलो ही देगा। अच्छा एक काम करते हैं, इस हेलो का ओ हटा देते हैं, दैट रन करेंगे तो ये हेलो कर देगा यहाँ पर, मतलब हेड भी एक इंपॉर्टेंट वर्ड्स है तो वो आपको देगा। अब एक काम करते हैं, H E L O L O देते हैं तो हेलो भी देते हैं आपके पास यहाँ पर, राइट। अब मैं यहाँ पर करता हूँ C H A N G C H A N G I N G changing changing, okay changing देता है तो ये चेंजिंग को चेंजिंग ही देता है। और दैट्स मैंने कुछ भी वर्ड लिख दिया यहाँ पर, लेकिन अब ये स्पेशल वर्ड निकालेगा। देखिए M I C E mice दूंगा यहाँ पर तो ये माउस देगा, माइस का मुझे माउस देता है, मतलब आपका जो सही सिमेंटिक वर्ड्स का आंसर जो होता है वो आपको देता है। काफ़ी बार ये लेमनाइज भी करता है, मतलब लेमनाइज मतलब कट भी करता है, लेकिन ये आपका ज़्यादातर केसेस के अंदर राइट आंसर निकालने के लिए काम में लिया जाता है। तो ये आपके पास तरीके थे जो कि आपके पास काम करते हैं। फर्स्ट हमने देखा यहाँ पर स्टीमिंग के बारे में देखा, स्टीमिंग के अलग अलग मेथड्स देखे हमने यहाँ पर, जिसके अंदर लैंकेस्टर आपके पास है, यहाँ पर आपके पास रेजेक्स स्टीमर है, आपके पास पोर्टर स्टीमर है, स्नोबॉल्स है, ये सारे काम करते हैं। और फिर हमने देखा यहाँ पर लेमनाइजर के अंदर, तो लेमनाइजर के अंदर क्या करता है, यहाँ पर जो सिमेंटिक वर्ड्स होता है, जो राइट आंसर होता है, वो आपको यहाँ पर निकाल के देता है। हे गाइस, कैसे आप सभी। और आज के इस वीडियो के जरिए हम समझने वाले हैं एनग्राम्स के बारे में कि एनग्राम्स क्या होता है। और जैसे कि आप सबको पता है, हम टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और ये सभी चीजें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आगे चलते हुए हम इसको आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क में अप्लाई कर सकें। अब ये एनग्राम्स क्या होता है, तो एनग्राम्स को मैं समझाने से पहले मैं आपको एनग्राम्स का प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन बताऊंगा ताकि आपको क्लियर हो सके। देखिए आप सभी क्या करें, मेरे साथ साथ अपने जो व्हाट्सएप अकाउंट है उसे ओपन करें। जो भी व्हाट्सएप अकाउंट आप यूज़ करते हैं, चाहे किसी का भी या किसी को भी टेक्स्ट लिखते हैं वो ओपन करें। और जब भी आप उसमें मैसेज करते हैं तो एक गूगल कीबोर्ड निकल के आता है, ठीक है। अब आपके अलग अलग फोन के अंदर अलग अलग कीबोर्ड निकल के आता है, लेकिन जनरली मैं गूगल कीबोर्ड को प्रेफर करता हूँ क्योंकि गूगल कीबोर्ड जो होता है वो सबसे बेस्ट होता है, राइट। अब गूगल कीबोर्ड के अंदर क्या होता है कि एक सिस्टम है यहाँ पर कि ये जो गूगल कीबोर्ड है इसके अंदर जैसे ही आप कुछ लिखेंगे, मतलब मैं यहाँ पे लिखता हूँ हेलो, यस मैं हाई लिखता हूँ, हाई के बाद यहाँ पर डियर सर एंड ब्रो लिखा हुआ जाता है। दैट मैं सर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आई लिखा रहा है। अब जैसे यदि मैं आई को प्रेस करता हूँ, स्पेस करता हूँ, तो यहाँ पे कुछ ऐसा <laughs> वर्ड लिखा हुआ आ रहा है, जस्ट मैं वो आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ठीक है। अब हमारी भी पर्सनल लाइफ होती है, दैट्स यदि मैं एल को प्रेस करूँ तो फिर आप समझ गए होंगे अगला वर्ड लव लिखा रहा है और फिर उसके बाद यू भी लिखा रहा है, दैट्स ये पूरा लिखा रहा है एंड आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं बहुत से मैसेज। दैट्स ये जो आपके पास ऑटो सजेशन जो होता है आपके सिस्टम के अंदर, ऑटो सजेशन मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे आप कोई वर्ड प्रेस करते हैं ना तो अपने आप अगला जो वर्ड है वो आपको सजेस्ट कर देता है कि दैट्स दिस इज वर्ड. या फिर यदि आप सिंपल सा एक, जैसे मैं एक स्पेलिंग भूल चुका हूँ और स्पेलिंग भूलने के बाद में मैं कोई सिंपल सी स्पेलिंग लेता हूँ, जैसे ग्रीन की स्पेलिंग लेता हूँ, ठीक है, तो जी आर ई, अब यार जी आर ई लिखा है तो मुझे ग्रीन दिखाई दे रहा है यहाँ पर, और जी आर डबल ई एन करूँ, डबल ई करूँ तो मुझे ग्रीन भी दिखा रहा है यहाँ पर, और ग्री भी दिखा रहा है, दैट्स फ्री भी दिखा रहा है। तो ये जो होता है ना यहाँ पर कि आपको ये पूरा सेंटेंस को नहीं आता आपको यहाँ पर, और सेंटेंस को नहीं आने के बाद यहाँ पर आप क्या करते हैं, बस वो छोटे छोटे जो वर्ड्स होते हैं वो लिख के आप यहाँ पर पूरा सेंटेंस आपको दिखा देता है। या फिर मैं बात करूं आपको पूरी पूरी जो स्पेलिंग है वो आपको दिखा देता है। That is a processor of यहाँ पे एनग्राम्स। यस, ये है प्रोसेसर एनग्राम का। तो आई थिंक अब मुझे <laughs> एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है कि एनग्राम्स क्या है, लेकिन मैं एक बार फिर से इसकी डेफिनेशन के ऊपर जाऊंगा और आपको समझाऊंगा कि एनग्राम्स क्या है।
यदि आपको Python, machine learning, data science and data analysis जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है, इसके लिए WsCube Tech के online एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप हमारी टू डेमो फ्री क्लासेस ले सकते हैं।
तो एनग्राम्स क्या होता है बेसिकली कि जो भी आपके वर्ड्स होते हैं, जो भी आपके वर्ड जो बार बार सीक्वेंसली आते रहते हैं, उन वर्ड्स को यहाँ पे क्या करता है, सजेस्ट करता है कि हाँ ये जो वर्ड है इसके बाद जो अगला वर्ड से आपका ये इस्तेमाल किया गया है, उसके अगला वर्ड जो है वो ये इस्तेमाल किया गया है। तो मतलब क्या हो रहा है कि आप कोई भी सेंटेंस लिखते हैं, आप गूगल कीबोर्ड के अंदर ये सारे वर्ड्स कैसे गए, जैसे मैंने लिखा था आई लव यू, दैट्स किसी को भी भेजा ना, दैट्स आई लव यू यदि मैंने लिखा है यहाँ पर तो मुझे आई लगाने के बाद मुझे लव यू को दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये जो वर्ड है मैंने काफी बार किसी न किसी को भेजा है पर्सन को, दैट जितनी आप किसी पर्सन को भेजेंगे तो वो क्या करता है, गूगल कीबोर्ड उसे सर्व कर, सेव कर लेता है, और सेव करने के बाद जब भी आप नेक्स्ट टाइम जाते हैं तो उस वक्त क्या करता है कि वो जो आई लव यू जो वर्ड लिखा है आपने उसमें से केवल आई को प्रेस करते हैं, दैट्स लव आपको दिखा देता है कि आप लव को लिखने वाले हैं अगला सेंटेंस, या फिर कुछ और भी लाइक वगैरह जैसे समथिंग लाइक कुछ इस तरह से करता है। तो जो कंटिन्यूसली सीक्वेंस के अंदर वर्ड चल रहे होते हैं उनका जो आपके पास क्या करता है, ये कॉम्बिनेशंस बनाता है और वो कॉम्बिनेशंस आपको क्या करता है, प्रेजेंट करता है। तो यही जो काम होता है वो किसका है, आपका एनग्राम्स का होता है। तो एनग्राम्स के अंदर बात करें तो एनग्राम्स के अंदर क्या होता है कि आपके पास नंबर ऑफ वर्ड्स को आप देते हैं और उसके हिसाब से आपके पास क्या होता है, सीक्वेंसली वर्ड आपको दिखाता है। अब ये क्या काम करता है, बेसिकली प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे काम करता है। अब प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे कैसे काम करता है, तो बेसिकली कौन सा वर्ड कितनी बार आपके पास रिपीट हुआ है उसकी प्रोबेबिलिटी रखता है, और उसके साथ कौन सा वर्ड यहाँ पर रिपीट हुआ है। जैसे कंडीशनल प्रोबेबिलिटी पढ़ा था हमने कब, Machine Learning के अंदर। तो Machine Learning के अंदर आपने देखा होगा कि Machine Learning के अंदर क्या होता है कि प्रोबेबिलिटी आपके पास होती है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, कि पहली कंडीशन होने के बाद दूसरी कंडीशन उसके साथ कितनी सेटिस्फाई कर रही है ताकि वो दूसरी कंडीशन को भी उसके साथ रख सके, that is a condition probability. और यही भी आपके पास यहाँ पे भी क्या होता है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का फॉलो किया जाता है। अब जैसे इसको छोटे से एग्जांपल से समझते हैं यहाँ पर, जैसे मैंने कुछ सेंटेंस दिखाए जैसे कि I am a person who is the positive about the every will aspect of my life, that बहुत कुछ लिखा मैंने यहाँ पर, ठीक है। अब होता क्या है कि इसके अंदर एनग्राम्स के अंदर आपके पास बहुत सारे ग्राम्स होते हैं। बहुत सारे ग्राम्स का मतलब क्या होता है यहाँ पर, जैसे सबसे पहले यदि आप एक सिंगल वर्ड के ऊपर चलते हैं, जैसे मैं केवल पॉजिटिव को लेकर चलता हूँ और मैं चाहता हूँ कि केवल पॉजिटिव के ऊपर ही मेरा काम हो, जैसे मैंने यहाँ पे ले लिया पॉजिटिव ले लिया यहाँ पर, अब पॉजिटिव के ऊपर ही मैं सबको लगाना चाहता हूँ, जैसे कि आप लिखते हैं ना पी ओ एस लिखते हैं तो अपना पॉजिटिव पूरा वर्ड दिखा देता है। दैट इज काम होता है आपका किसका, यूनिग्राम का। यस, इसके अंदर आता है यूनि, आपके पास यहाँ पे ग्राम्स आता है, यूनिग्राम के बेसिस पे काम होता है। अब यूनिग्राम्स क्या करता है यहाँ पर कि यहाँ पे पेयरिंग्स करते हैं आपके पास सिंगल सिंगल वर्ड्स की, दैट्स अ पी, पी के बाद में आपके पास ओ आ जाएगा, फिर एस आ जाएगा, फिर आई आएगा, दैट्स टी आएगा, फिर आई आएगा, फिर ओ आएगा, फिर दैट्स एन आएगा, ठीक है। तो ये एक एक वर्ड्स को लेके आपके पास काम। फिर उसके बाद जब आप देखते हैं कि भाई मैं सिंगल सिंगल वर्ड टाइप कर रहा हूँ, उसके बाद भी मेरे को अगला वर्ड लिखने की जरूरत है, तब जाके मुझे पॉजिटिव मिलेगा, दैट्स उसके अंदर आप यहाँ पे यूज करते हैं बाईग्राम। तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट मिलेगा बाईग्राम। बाईग्राम के अंदर होता क्या है कि आपके पास दो दो के पेयर्स बनाए जाते हैं। दैट्स यहाँ पे पीओ का एक पेयर बना दिया, दैट्स फिर उसके बाद ओएस का एक पेयर बना दिया, फिर उसके बाद एसआई का एक पेयर बना दिया, फिर टीआई का एक पेयर बना दिया मैंने यहाँ पर, यस टीआई का एक पेयर और बना दिया, फिर उसके बाद आईओ का एक पेयर बना दिया, और आई ओ नहीं है आई वी है, दैट्स आई वी का एक पेयर बना दिया एंड वी का एक पेयर बना दिया। तो मैंने यहाँ पे पेयर बना दिया। अब ये पेयर आपके पास कितनी बार रिपीट्स हो रहे हैं यहाँ पर इस पूरे सब के अंदर, इसके अंदर जैसे पॉजिटिव वर्ड एक बार और इस्तेमाल कर लिया, फिर मैंने एक बार और इस्तेमाल कर लिया, दैट्स ये पीओ पीओ आपके पास बहुत टाइम रिपीट होगा। तो जब भी नेक्स्ट टाइम मैं पीओ लिखने वाला हूँ तो उसके हिसाब से आपके पास चलने वाला है। अब मैं बात करूंगा कि जब मेरे पास कोई सेंटेंस होता है, ये तो हमारे पास एक पर्टिकुलर वर्ड हो गया जिसके अंदर हमने यूनिग्राम और बाईग्राम को इस्तेमाल किया। अब इसी तरह से ट्राईग्राम होता है और इसी तरह से आपके पास आगे से आगे बढ़ते रहते हैं। नंबर ऑफ एन की वैल्यू जितनी देंगे उतने हिसाब से आपके पास उतने ग्राम्स बनते रहेंगे, राइट। अब जैसे इसके अंदर बात करें कि एक पूरा सेंटेंस मिला है, उस सेंटेंस के अंदर क्या होगा, तो सेंटेंस के अंदर देखिए आई और एम का एक पेयर बन जाता है, उसके बाद यहाँ पे एम और ए का एक पेयर बन जाता है, दैट्स ए और पर्सन का एक पेयर बन जाता है, फिर पर्सन और यहाँ पे हु का एक पेयर बन जाता है, यदि मैं बाईग्राम की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, दैट्स उसके लिए। फिर उसके बाद हु और यहाँ पे इस का एक पेयर बन जाता है। ऐसे ऐसे करते हुए बहुत सारे नंबर ऑफ पेयर्स बन जाते हैं और उस नंबर ऑफ पेयर से आपका जो रिजल्ट है वो आपको निकलने को मिलता है। और जब भी आप दूसरी बार चलते हैं उसके ऊपर ट्राई करने की कोशिश करते हैं तो फिर आपके पास वही वर्ड आपको प्रेडिक्ट होते हुए दिखाई। तो इस तरह से आपके पास एनग्राम्स यहाँ पे काम करते हैं। चलिए इसको जरा प्रैक्टिकली समझते हैं और अच्छे ढंग से समझते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो प्रैक्टिकली ले चलता हूँ जुपिटर नोटबुक के ऊपर, जहां पे हम एनग्राम्स को समझने वाला है। लेकिन उससे पहले मुझे एक टेक्स्ट की जरूरत पड़ेगी, तो मैं एक्स इज इक्वल टू एक टेक्स्ट बना रहा हूँ यहाँ पर सिंपल सा, और उसके अंदर मैं लिख रहा हूँ I am a Gaurav and that's बहुत सी पर्सन लिख रहा हूँ, जैसे कि आई स्मॉल केस में लिख देते हैं शायद I am Gaurav and that's Prajapat, ठीक है, मैंने ये लिखा, दैट्स कॉमा लगाते हुए मैं एक बार और कुछ लिखना चाहता हूँ, जैसे कि I am a WsCube Tech या I am a WsCube Tech, ठीक है, मैं WsCube Tech में काम करता हूँ, दैट्स WsCube Tech में काम करता हूँ, वो नहीं लिखा मैंने, I am WsCube Tech लिखा ताकि मैं आपको वर्ड्स के सेंटेंस के अंदर जो रिपीटिशन हो रहा है वो आपको दिखा सकूँ। एंड दैट मैं नेक्स्ट लिख रहा हूँ यहाँ पर I am I am a good boy, I am a good boy, okay, and good man लिखते हैं यार, अब मैन हो गया है, <laughs> दैट्स तो ऐसे कुछ भी सेंटेंस आप लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन वर्ड का, तीन सेंटेंस का इस्तेमाल किया है, जिसके अंदर मैंने I am Gaurav Prajapat, I am WsCube Tech, I am good man का इस्तेमाल किया है। एंड दैट्स मैं एक बार और इस्तेमाल करूंगा आई एम गौरव का, राइट, आई एम गौरव का इस्तेमाल करो, प्रजापत नहीं लगा रहा, ठीक है। तो ये मैंने तीन अलग अलग वर्ड का इस्तेमाल किया है जो कि मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है, और मैं इस सबको लेके इस तरह से प्रेडिक्शंस इस्तेमाल करना चाहता हूँ एनग्राम्स के जरिए, तो वो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। मतलब ये एनग्राम्स क्या करता है, सेंटेंस का कॉम्बिनेशन आपके पास बनाता है। अब इसके अंदर सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे टोकनाइजर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो चलिए टोकनाइजर का इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रॉम मैं जाऊंगा यहाँ पर NLTK के अंदर जाऊंगा और NLTK के अंदर जाके डॉट यहाँ पर किसका इस्तेमाल करेंगे, टोकनाइजर का इस्तेमाल करेंगे। दैट्स uh, मैं टोकनाइज का इस्तेमाल करूंगा और टोकनाइज के अंदर जाने के बाद मैं यहाँ पे इंपोर्ट करने वाला हूँ, और इंपोर्ट किसे करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे वर्ड टोकनाइज को करने वाला हूँ, क्योंकि वर्ड टोकनाइज ही यहाँ पे काम आएगा। सेंटेंस टोकनाइजर मेरा इतना इस्तेमाल नहीं होगा, दैट्स वर्ड टोकनाइजर मेरे लिए जरूरी है।
और उसके बाद वर्ड टोकनाइज का आंसर जो है वो डब्ल्यू में इकट्ठा कर लूंगा मैं यहाँ पर, और वर्ड टोकनाइज में जाऊंगा और वर्ड टोकनाइज के अंदर जाएंगे तो आप यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे तो आपको टेक्स्ट चाहिएगा, दैट्स इंग्लिश के अंदर चाहिएगा, लैंग्वेज आप चेंज कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें। तो मैं इसके अंदर एक्स दे दूंगा यहाँ पर। और उसके बाद यदि मैं डब्ल्यू को देखूँ तो डब्ल्यू मेरे पास यहाँ पे टोकनाइज हुआ हुआ मिल चुका है यहाँ पर। अच्छा, आप चाहें तो इसमें से ये जो कॉमा सेपरेटेड वैल्यू है ये आप हटा सकते हैं, ये कॉमा आपके पास फिर रिपीटेशन के अंदर आ जाएगा। दैट्स मैं यहाँ पे कॉमा को हटा लूंगा क्योंकि मुझे कॉमा से मतलब नहीं है, क्योंकि जब भी आपके पास आता है तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, स्टॉप वर्ड को रिमूव करते हैं। और स्टॉप वर्ड कैसे रिमूव होता है तो ये चीज हम देख चुके हैं स्टॉप वर्ड रिमूवल के अंदर। तो ये मेरे सारे वर्ड्स आ चुके हैं जिनका हम इस्तेमाल करने वाले थे। ओके, अब मुझे एनग्राम के ऊपर बढ़ना है, तो एनग्राम के ऊपर बढ़ना है तो वापस मुझे सेकंड लाइन की लाइब्रेरी की जरूरत पड़ेगी, जिसके अंदर मैं NLT के जो लाइब्रेरी है यहाँ पर उसका इस्तेमाल करूंगा, डॉट यहाँ पर। अब मेरे पास यहाँ पे है कलेक्शंस, यस मैं कलेक्शंस का इस्तेमाल करने वाला हूँ। उसके बाद मेरे पास है यहाँ पे को कलेक्शंस का इस्तेमाल करना है, और को कलेक्शन का इस्तेमाल कर तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, को कलेक्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दैट्स मैं इंपोर्ट करने वाला हूँ, और इंपोर्ट किसे करने वाला हूँ, देखिए आपके पास बाईग्राम होता है और यहाँ पे यूनिग्राम भी होता है, ट्राइग्राम भी होता है, एंड इसके बाद आपको बात करें तो एनग्राम्स भी होता है। तो मैं सारी चीजें बताऊंगा यहाँ पर। दैट्स मैं बाईग्राम का इस्तेमाल करूंगा तो बाईग्राम को कलेक्शन फाइंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, और यदि आप ट्राइग्राम का इस्तेमाल करना है तो ट्राइग्राम को कलेक्शन फाइंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, और भी ऐसी इसके अंदर अभी चीजें हैं यहाँ पर जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप इस्तेमाल करेंगे तो मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा एनग्राम्स भी आपका है, दैट्स एनग्राम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारे ग्राम्स हो गए जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बाईग्राम के अंदर क्या होता है, दो दो का कलेक्शन बनता है, ट्राइग्राम के अंदर तीन तीन का कलेक्शन बनता है, और एनग्राम्स के अंदर नंबर ऑफ इनपुट जितने भी आप देंगे उतने हिसाब से आपका कलेक्शन बन जाएगा। अब मैं बाईग्राम का इस्तेमाल करता हूं तो बी नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूं, और जहां पे मैं बाईग्राम का इस्तेमाल करूंगा, बाईग्राम कलेक्शन फाइंडर का इस्तेमाल करूंगा, और डॉट यहाँ पर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर फ्री वर्ड्स, यस हम वर्ड्स के ऊपर काम कर रहे हैं, दैट्स फ्री फ्रॉम वर्ड्स का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। और वर्ड के अंदर मैं इस्तेमाल करूंगा किसका, डब्ल्यू का, क्योंकि यही हमारे पास यहाँ से आया है। दैट्स मैं रन करूंगा तो डब्ल्यू आ चुका है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर बी डॉट यहाँ पर आपके पास जो फ्रिक्वेंसी वर्ड जो आपके पास आए हैं उसका इस्तेमाल करूंगा यहाँ पर। तो एनग्राम एफडी का इस्तेमाल करूंगा और जस्ट रन करूंगा तो देखिए मेरे पास वो वर्ड आ चुके हैं जो कि बार बार रिपीट हुए हैं। अच्छा देखिए यहाँ पर आपके पास एक डिक्शनरी आई है, तो आप इस डिक्शनरी को देख सकते हैं। तो मैं काम करता हूँ, इस डिक्शनरी को इटरेट करता हूँ और इटरेट करके दिखाता हूँ, या फिर आप इसमें से की और वैल्यू का पेयर्स आप देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल अभी इसमें से कुछ समझते हैं। इसमें क्या दिखा है यहाँ पर, आई और एम का जो कंटिन्यूसली यूज किया गया है that is a four times, इसका मतलब इसकी कंडीशनल प्रोबेबिलिटी कितनी आई, फोर टाइम्स आई है। देखिए एक बार देख लेते हैं कि I am एक बार है, I am दूसरी बार भी है, I am तीसरी बार भी है, then I am four time भी है, दैट इज इसकी प्रोबेबिलिटी फोर टाइम्स आई है। तो I am जो वर्ड है वो फोर टाइम आया है, दैट्स वो बार बार आपका रिपीट हो रहा है। उसके बाद एम गौरव जो है वो दूसरी बार दो बार आ चुका है यहाँ पर। देखिए एम गौरव आपके पास दूसरी बार आया क्या, यस एम गौरव दो बार हमने यूज किया है, दैट्स वो भी आपके पास दो बार दिखा रहा है। उसके बाद देखिए गौरव प्रजापत जो है वो एक बार आया है, प्रजापत और आई के साथ जो कॉम्बिनेशन बना वो एक बार बना है, एम और WsCube Tech के साथ बना है वो एक बार बना है, और WsCube Tech का जो बना है वो एक बार बना है। तो आपने यहाँ पर जितनी बार भी टेक्स्ट किया है, आपने यहाँ पर जितनी बार भी टेक्स्ट किया है उसके अकॉर्डिंग है आपके पास क्या कर रहा है, डिसीजन दिखा रहा है। जैसे I am यहाँ पर WsCube Tech लिखता हूँ फिर से, तो डब्ल्यू एस क्यूब लिख दूंगा और टेक नहीं लगा रहा, दैट्स. उसके बाद मैं देखिए I am और मैं टेक लिख देता हूँ, I am a tech, ओके दैट्स फिर से रन करते हैं रन करते हैं दैट्स रन एंड उसके बाद फिर से रन दैट रन और फिर से रन करें। तो अब देखिए अब यहाँ पे नया हो चुका है, I am जो है वो सिक्स टाइम्स आपका दिखा रहा है, एम गौरव दो टाइम हो चुका है, I M W S M W S cube tech भी आपका दो टाइम आ चुका है। और उसके बाद देखिए टेक का किसके साथ है, WsCube Tech का एक साथ ही दिखा रहा है, टेक और आई का एक भी एक साथ दिखा रहा है। तो इस तरह से आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका जो डेटा है वो आपका दिखा रहा है कि कौन किसके साथ रिपीटेशन हुआ है। यदि आप डिक्शनरी में से जो डेटा बार बार रिपीट हो रहा है उसको बार बार निकालना चाहते हैं, दैट्स यहाँ पर आप की का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कीज़ का इस्तेमाल करूंगा यहाँ पर डेटा को दिखाने के लिए। दैट्स कीज़ के अंदर जो भी मेरा डेटा है यहाँ पर जो बार बार रिपीट हुआ है दैट्स वो मुझे दिख जाएगा। फिर उसके बाद आप जैसे ही आई को प्रेस करेंगे तो आप एम को सजेस्ट कर सकते हैं, एम को प्रेस करेंगे तो गौरव को सजेस्ट कर सकते हैं, गौरव को सजेस्ट प्रेस करते हैं दैट्स प्रजापत को भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप WsCube Tech को प्रेस करते हैं तो आपको टेक आपको मिल जाएगा, मतलब डब्ल्यू एस क्यूब को प्रेस करेंगे तो टेक भी आपको मिल जाएगा। तो ये आपके पास क्या होता है, चीजें होती है जो आपके पास बार बार रिपीटेड होती है। दैट इसी तरह से आप ट्राईग्राम का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए मैं ट्राईग्राम को करके दिखाता हूँ, यहाँ पर टी लगाएंगे आप यहाँ पर और ट्राईग्राम को कॉल करेंगे, ट्राईग्राम कलेक्शन फाइंड और इसके अंदर जो आपका डेटा आएगा ना यहाँ पर मैं डॉट यहाँ पर फॉर्म वर्ड्स का इस्तेमाल करूंगा कि हम वर्ड से काम करें। दैट इसके अंदर जो डेटा आएगा वो भी हमारा वैसे ही होगा जैसे हम यहाँ पर यूज करें। और उसके बाद यहाँ पर मुझे बाईग्राम फाइंडर की जगह मुझे यहाँ पे क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा, ट्राईग्राम फाइंडर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मैं टी डॉट यहाँ पर एनग्राम्स फाइंड्स का इस्तेमाल करूंगा और फिर उसके बाद एक बार इसे रन करूंगा। तो देखिए अब यहाँ पर देखिए तीन तीन वो वर्ड हो गए हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। देखिए I am गौरव जो है वो दो बार रिपीट हुआ है पूरे अंदर, और I am W S cube tech भी जो है वो आपका दो बार रिपीट हुआ है। मतलब कोई पर्सन यहाँ पे आई और एम को एक बार प्रेस करता है तो उसके बाद उसको गौरव और डब्ल्यू एस क्यूब दोनों एक बार सजेस्ट होने चाहिए। तो उसके बाद M A Gaurav Prajapat, that M A Gaurav Prajapat का अंदर यदि मैं एम लगाता हूँ तो गौरव प्रजापत पूरा लिखा होना चाहिए। अब देखिए एम के बाद में भी क्या है, जैसे देखिए I am गौरव लिखा तो उसके बाद ऑटोमेटिकली ये यहाँ पे आएगा और एम के बाद में गौरव और प्रजापत, प्रजापत को सर्च करके मेरे सामने लेकर आ जाएगा। तो आप इसे लगातार सर्चिंग इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। अब इसी तरह से हमारे पास एनग्राम है जिससे हम नंबर ऑफ एन के हिसाब से हम यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं। दैट्स मैं एनग्राम का इस्तेमाल करूंगा। तो एनग्राम का इस्तेमाल किया, एनग्राम के अंदर आपके पास यहाँ पर देखिए सबसे पहले वो मांगता है सीक्वेंस, मतलब कितने सीक्वेंस, मतलब कौन सा डेटा है वो आप दीजिए, और कितने नंबर ऑफ टाइम मुझे रिपीट करना है दैट्स वो भी मुझे बता दीजिए। तो मैं काम करता हूँ यहाँ पर, आ, मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूंगा सीक्वेंस का, that sequence is a W. उसके बाद मुझे नंबर ऑफ टाइम देना है तो नंबर ऑफ टाइम मुझे फोर टाइम लगाना है, या फिर नंबर ऑफ टाइम मैं वन टाइम लगा सकता हूँ। और फिर उसके बाद रन करता हूँ, एनग्राम आ चुका है। अब एनग्राम जो आपको डेटा देता है दैट्स आपके पास उसे आप इस तरह से एनग्राम डॉट फिट से नहीं देख सकते, उसके लिए फिर आपको इटरेशन करना पड़ता है। तो यदि आप एन को प्रेस करेंगे तो दैट्स एक जिप फाइल है और जिप फाइल को हमें इटरेट करना पड़ेगा। तो मैं फोर लगाता हूँ, फोर आई इन यहाँ पे किसका इस्तेमाल करूंगा, फोर आई इन एन का इस्तेमाल करूंगा और उसके बाद मैं प्रिंट कर दूंगा और किसी की प्रिंट करूंगा मैं आई का इस्तेमाल करूंगा। दैट्स देखिए आई, आई के बाद मैं एम, गौरव, प्रजापत सब कुछ जो सिंगल सिंगल वर्ड है वो मुझे मिल चुका है। एक काम करते हैं, इसको थोड़ा चेंज करते हैं और इसको चेंज करके टू का इस्तेमाल करता हूँ कि भाई बाईग्राम के इस्तेमाल से क्या होगा। तो देखिए वही आपके पास दिखा रहा है, I am a Gaurav, I am Gaurav Prajapat, Gaurav Prajapat and one one जो भी आपके पास है दैट्स वो आपको दिखा रहा है। इस तरह से यदि मैं थ्री का इस्तेमाल करता हूँ कि तीन बार बार कौन से रिपीटेशन हुए हैं दैट वो देखेंगे तो I am ए गौरव दिख रहा है, I am ए गौरव प्रजापत दिख रहा है, गौरव प्रजापत दैट्स आई दिख रहा है, प्रजापत I am दिख रहा है, दैट्स इस तरह से आपका दिख रहा है। तो ये सारा खेल किसका है, प्रोबेबिलिटी का है कि जो वर्ड आपके पास बार बार रिपीट हो रहा है उस वर्ड को आपको कंटिन्यूसली दिखाया जाता है, जिसका इस्तेमाल करके आप यहाँ पर, जैसे कि आप गूगल सर्च के अंदर देखते हैं कि जो चीज़ें आप आधी अधूरी लिखते हैं दैट्स वो पूरी लिख दी जाती है। जैसे मैं यहाँ पे पी लिखता हूँ ना, तो पी वाई, तो मुझे Python पूरा सजेस्ट होता है, क्योंकि Python दैट्स मैं यहाँ पे बार बार यूज़ कर रहा हूँ। ओके, इसी तरह से यदि मैं यहाँ पे कुछ और दिखाऊँ आपको, तो मैं Python को पूरा लिखता हूँ पहले तो, ठीक है। मैंने Python को पूरा लिखा, स्पेस लगाया दैट सी डब्ल्यू, क्योंकि मैंने इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया है, दैट इसको हटाऊंगा यहाँ पर, और जैसे एम लगाऊंगा देखिए मुझे Machine Learning वगैरह से रिलेटेड दिख जाएगी। जैसे एम ए सी एच लगाया तो देखिए Python Machine Learning दिख गया यहाँ पर, Python Machine Learning प्रोजेक्ट दिख गया। तो ये जितने भी सर्चिंग प्रोसीजर जहाँ पे इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे एनग्राम का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा किया जाता है। काउंटर वेक्टराइजेशन टेक्निक, जिसके जरिए आप क्या कर सकते हैं, किसी भी NLP का जो इनपुट्स होते हैं उस इनपुट्स को कन्वर्ट करके आप एएनएन मॉडल को दे सकते हैं। अब देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब भी हम आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क को इस्तेमाल करते हैं तो आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के अंदर जो हमारे इनपुट्स होते हैं उस इनपुट्स के अंदर जो डेटा दिया जाता है that is a numerical data. मतलब जब भी आप एएनएन का मॉडल बनाते हैं या एएनएन के कंसेप्ट को समझा होगा आपने, तब वहां आपने देखा होगा कि कुछ इस तरह से एएनएन का जो डेटा है वो आपके पास जाता है, और आगे चलते हुए फिर आपके पास जहां पे भी आपका जो समीशन पॉइंट है दैट्स वो समीशन पॉइंट्स के पास जाता है, और उसके बाद वो जो डेटा होता है वो आपके पास कहाँ जाता है कि एक्टिवेशन फंक्शन के पास जाता है, और वहां से आपका आउटपुट वाई आपको देखने को मिलता है। तो ये जो इनपुट्स होते हैं दैट इज इनपुट्स आपके पास यहाँ पर x one, x two and x three जो इनपुट्स आपके पास दिख रहे हैं, ये जो इनपुट्स होते हैं that is a number. Yes, हमारे पास क्या होता है नंबर्स के तौर पे यहाँ पे लिया जाता है ताकि इनके बीच में सबमिशन किया जा सके और इनके ऊपर एक एक्टिवेशन फंक्शन को अप्लाई किया जा सके। तो अब हम बात करना चाहेंगे कि ये जो इनपुट्स होते हैं ये नंबर्स होते हैं, और जब हम NLP के जरिए काम करते हैं तो NLP में हम यहाँ पर टेक्सचुअल डेटा के ऊपर काम करते हैं, मतलब पूरा पूरा टेक्स्ट वाला जो डेटा होता है उसके ऊपर काम करते हैं। NLP का जो डेटा होता है वो हम डायरेक्टली कभी भी एएनएन को नहीं दे सकते। तो फिर उस केसेस के अंदर हमें जो आपके पास NLP का जो डेटा होता है उसे कन्वर्ट करना पड़ता है किसके अंदर, नंबर्स के अंदर, ताकि आपके पास एएनएन के मॉडल के ऊपर अप्लाई किया जा सके या फिर Machine Learning एल्गोरिथम्स के ऊपर अप्लाई कर सके, क्योंकि दोनों के केसेस के अंदर आपका जो डेटा लिया जाता है एज ए न्यूमेरिकल डेटा लिया जाता है। अब इसके लिए आप यहाँ पर label encoding, one hot encoding, उन सारी चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन काउंटर वेक्टराइजेशन एक बहुत अच्छी टेक्निक है जिसके जरिए आप क्या कर सकते हैं, किसी भी डेटा को नंबर्स के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अब जरा समझते हैं काउंटर वेक्टराइजेशन क्या है। तो काउंटर वेक्टराइजेशन क्या है कि किसी भी टेक्सचुअल डेटा को क्या करता है, कन्वर्ट करता है, और कन्वर्ट करके किस में कन्वर्ट करता है, नंबर्स के अंदर कन्वर्ट करता है, ताकि आप आगे से आगे यहाँ पर इसे यूज कर सकें। अब इसको यूज करने का केस कैसे होता है जरा उसको समझते हैं यहाँ पर। जैसे कि क्या होता है कि इसके अंदर आपका जितना भी डेटा होता है, जैसे कि my name is X Y Z, I am complete this B and S, बहुत सारी चीजें लिखी हुई होती है आपके पास यहाँ पर। पहले इन सारे डेटा को क्या करता है, एक फिक्स फॉर्मेट के अंदर अरेंज कर दिया जाता है।
देन इसके अंदर जो भी डेटा रिपीटेड हो रहा है उन सभी डेटा को सिंगल सिंगल वर्ड के अंदर कंप्रेस कर लिया जाता है और उसके बाद उनको इकट्ठा करके रख लिया जाता है। जैसे माय नेम इज लिखा हुआ है यहाँ पर, तो ये क्या करेगा, सबसे पहले माई को अलग कर देगा, नेम को अलग कर देगा, दैट इज को अलग कर देगा, एक्स वाई जेड एक अलग कर देगा, मतलब जो कंप्लीटली एक वर्ड बन रहे हैं उन सभी को अलग कर देगा। फिर उसके बाद आई को अलग कर लेगा एंड कंप्लीटेड को अलग कर लेगा यहाँ पर, एंड उसके बाद बी को अलग कर देगा और इन को अलग कर देगा एंड 2019 को अलग कर देगा। इस तरह से आपका जो पूरा सेंटेंस है वो क्या हो चुका है, ब्रेक हो चुका है, मतलब वर्ड टोकनाइजेशन इसके अंदर लग चुके हैं। अब वर्ड टोकनाइजेशन करने के बाद अब आपका नेक्स्ट प्रोसेसर क्या होता है, इनको नंबर्स देना। जैसे कि इनको नंबर्स यहाँ पर अल्फाबेटिक ऑर्डर के अंदर दिए जाएंगे, तो जो सबसे फर्स्ट आएगा दैट उसका नंबर फर्स्ट हो जाएगा, फिर उसका सेकंड आएगा उसका सेकंड हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा, इस तरह से दिए जाते हैं। अब इसके अंदर भी डिपेंड करता है कि आपके पास यहाँ पे बैग ऑफ द डेटा लग रहा है, यहाँ पर बैग ऑफ डेटा नहीं लग रहा है। अभी बैग ऑफ डेटा क्या होता है तो इसको हम हमारे अगले वीडियो के अंदर समझेंगे। अभी फिलहाल हम काउंटर वेक्टराइजेशन को समझ रहे हैं। तो काउंटर वेक्टराइजेशन की जो टेक्निक होती है जो कि आपके पास एसकेलर्न लाइब्रेरी इस्तेमाल करती है, यस, अलग अलग लाइब्रेरी अलग अलग तरीके से काउंटर वेक्टराइजेशन करती है। तो अभी हम एसकेलर्न लाइब्रेरी के ऊपर चलेंगे। तो एसकेलर्न लाइब्रेरी क्या करती है कि इसके अंदर नंबरिंग देती है by the using of order of alphabetic order. अब यहाँ पे अल्फाबेटिक ऑर्डर के अंदर बात करें तो अल्फाबेटिक ऑर्डर के अंदर जो सबसे पहला आएगा, जैसे सी कंप्लीटेशन जो है उसका सी आपके पास फर्स्ट आ रहा है, दैट इसका नंबर फर्स्ट दे दिया जाएगा। उसके बाद जो अगला वर्ड आएगा दैट्स उसका अगला number, that second word, then third word, three fourth word, इससे नंबर दे दिया जाएगा। फिर उसके बाद जब भी आपके पास my name is this X Y Z is this complete the B आपको पास मिलेगा तो उनके नंबर्स यहाँ पे मिल जाएगा। मतलब इसका यदि वेक्टर बनेगा तो वेक्टर कुछ इस तरह से बनेगा कि वन बन जाएगा, then two three four five, इस तरह से वेक्टर्स आपके पास कन्वर्जन हो जाएंगे। तो मतलब कुल मिला के आपका जो टेक्सचुअल डेटा था वो एज ए न्यूमेरिकल डेटा के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। अब इसको प्रैक्टिकली समझते हैं तो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। यदि हम थ्योरी के ऊपर बात करेंगे तो इतना इफेक्टिव नहीं रहने वाला है। मैं इसको प्रैक्टिकली लेके चलता हूँ आपके पास यहाँ पर। तो ये हमारे पास यहाँ पे जुपिटर नोटबुक के अंदर आ चुके हैं। अब इसके अंदर सबसे पहले तो मुझे क्या करना है, अपना एक सेंटेंस लिखना है जिसके अंदर मुझे उसको कन्वर्ट करना है, राइट। अब एक काम करना है, देखिए जब भी आप यहाँ पर सेंटेंस को इस्तेमाल कर रहे हैं एक डेटा फ्रेम के अंदर होना चाहिए। एक्चुअल में जब आप यहाँ पर वर्क करते हैं तो एज ए डेटा फ्रेम के ऊपर वर्क करते हैं साइकिट लर्न लाइब्रेरी के अंदर। अब जब साइकिट लर्न लाइब्रेरी के अंदर जब आप डेटा फ्रेम के ऊपर वर्क करते हैं तो उसके अंदर एक चीज आपने नोटिस की होगी कि वहां पे क्या होता है, एक रो होती है और एक रो के अंदर एक सिंगल डेटा होता है, फिर second row that second data, third row is third data. जैसे मैं स्पैम मेल के ऊपर काम करना चाहता हूँ, राइट, स्पैम मेल के ऊपर काम करना चाहता हूँ कि मेल स्पैम है या हैम है, तो उसके अंदर आपके पास एक सिंगल मेल होगा, फिर उसका आउटपुट यहाँ पर स्पैम और हैम लिखा होगा, फिर दूसरा आपका पास मेल होगा उसका स्पैम और हैम लिखा आएगा, फिर तीसरा मेल होगा उसके अंदर स्पैम और हैम लिखा आएगा। दैट्स कुछ इस तरीके से आपका पास चलता रहता है। तो वहां पे भी जो डेटा आपके पास आ रहा है दैट इज एक कंप्लीट मेल आता है आपके पास यहाँ पर। तो जब वो मेल आता है ना यहाँ पर, तो उस मेल को आपको नंबर्स के अंदर कन्वर्ट करना होता है, तो वहां पे इस टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जस्ट लाइक पहले मैं एक डेटा फ्रेम तैयार करता हूँ, फिर उसके बाद आगे बात करते हैं यहाँ पर। तो अब डेटा फ्रेम तैयार करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक लिस्ट बनानी पड़ेगी। दैट मैं एक लिस्ट तैयार करता हूँ यहाँ पर, और लिस्ट ओवर लिस्ट तैयार कर सकते हैं या फिर आप जो भी आप डेटा लेना चाहे दैट्स वो तैयार कर सकते हैं। तो फिलहाल मेरे को एक डिक्शनरी तैयार करनी है और डिक्शनरी के अंदर सारा डेटा डालना है। तो पहला डेटा मैं डाल देता हूँ जैसे कि my name is W S cube, yes मेरा नाम डब्ल्यू एस क्यूब है, that W S cube tech, okay. And second एक और डेटा डाल देते हैं, My name is Gaurav, my name is, यहाँ पर डाल देते हैं गौरव, ठीक है। दैट्स ये मैंने कुछ डेटा डाल दिया। अब मुझे इसकी आपके पास एक डेटा फ्रेम तैयार करना है, तो डेटा फ्रेम तैयार करने के लिए मुझे पांडास की जरूरत पड़ेगी। दैट मैं इंपोर्ट करना चाहूँगा किसे, pandas alias of P D, right. And फिर उसके बाद डेटा फ्रेम क्रिएट करते हैं, तो डी नाम से एक डी एफ नाम से एक डेटा फ्रेम क्रिएट करता हूँ और इसके अंदर क्या लगाते हैं यहाँ पर पी डी डॉट यहाँ पर डेटा फ्रेम नाम का जो फंक्शन है उसका इस्तेमाल करते हैं। अब इस डेटा फ्रेम के अंदर मुझे की और वैल्यू का पेयर्स देना पड़ेंगे। एट्स मुझे एक डिक्शनरी तैयार करनी पड़ेगी और उस डिक्शनरी के अंदर मैं जानना चाहूँगा की, की के लिए मैं डाल देता हूँ नेम नाम की की डाल देता हूँ एट्स कॉलन, और उसके बाद मैं इसके अंदर एल नाम का डेटा डालता हूँ। फिर उसके बाद डी एफ को चेक करते हैं यहाँ पर, तो ये देखिए मेरे पास my name is WsCube Tech and my name is Gaurav, ये दोनों डेटा आ चुके हैं। दैट जीरो और वन उसका इंडेक्स नंबर आ चुका है। तो इस तरह से आपका जो पूरा डेटा है वो आपके पास आ चुका है। अब मुझे क्या करना है, इसको कन्वर्ट करना है एज ए नंबर फॉर्मेशन के अंदर, मतलब एक वेक्टर तैयार करना है इसका, दैट्स तैयार करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या जाना पड़ेगा, फ्रॉम एसकेएलएन की जो लाइब्रेरी है उसके अंदर जाना पड़ेगा, डॉट इसके अंदर आपके पास क्या होता है, फीचर एक्सटेंशन नाम की एक चीज होती है, राइट। पहला होता है feature selection, that feature extension. Feature extension क्या करता है, आपके पास फीचर को कन्वर्ट करने के लिए काम आता है। तो इसके अंदर फीचर एक्सटेंशन नाम की आपके पास क्या होती है, एक लाइब्रेरी होती है दैट उसके अंदर हमारे पास जो टेक्सेस के ऊपर काम होता है वो आपको लिखना होता है। तो आप टेक्स्ट के ऊपर काम करें बेसिकली, तो टेक्स्ट लिखेंगे दैट इंपोर्ट करना है यहाँ पे आपको, और इंपोर्ट कैसे करना है यहाँ पर काउंटर वेक्टराइजेशन को करना है, राइट। तो काउंटर वेक्टराइज आपके पास ये काम करेगा। अब काउंटर वेक्टराइज नाम की आपके पास क्या एक क्लास है, तो उस क्लास का आपको एक ऑब्जेक्ट तैयार करना पड़ेगा। तो मैं सीवी के नाम से एक ऑब्जेक्ट तैयार कर रहा हूँ जिसके अंदर जो काउंटर वेक्टराइज जिसका हमने इस्तेमाल किया है उसको कॉल करेंगे और फिर उसके बाद हम इसके थ्रू मॉडल को तैयार करेंगे, राइट। और हमारे पास जो नया डेटा आएगा उसे हम यूज़ करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक new underscore, yes new underscore data के नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ। उसके अंदर क्या कर रहा हूँ, मैं सीवी को कॉल कर रहा हूँ और सीवी के थ्रू मैं मॉडल को क्या कर रहा हूँ, फिट ट्रांसफॉर्म कर रहा हूँ। फिट ट्रांसफॉर्म के अंदर मुझे यहाँ पर जो हमारा डेटा है वो हमें देना पड़ेगा, मतलब डेटा फ्रेम मुझे देना पड़ेगा। तो मैं डेटा फ्रेम के अंदर जाऊँगा, उसका नाम मेरे पास क्या है, डीएफ है, देन स्क्वायर ब्रैकेट, और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर मेरा इसका नाम क्या है, नेम है। दैट uh, मैं नेम नाम का जो डेटा फ्रेम है उसे मैं कॉल करने वाला हूँ। दैट्स मैंने यदि मैं न्यू डेटा को देखूँ यहाँ पर, दैट इज मेरे पास एक क्या आता है यहाँ पर, एक क्लास आती है जिसके अंदर नमपाई एरे होता है, राइट। तो इस क्लास के जरिए मुझे नमपाई एरे को करना कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब इस पूरे जो डेटा आपके पास आया है ना, इस पूरे को मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा किसके अंदर, एरे के अंदर। जब भी आप इसे कन्वर्ट करना चाहें तो इसके अंदर टू एरे नाम के फंक्शन है उसे कॉल कर सकते हैं, और टू एरे क्या करेगा, उसे कन्वर्ट कर देगा एरे के अंदर। तो देखिए ये आपके पास इसका वेक्टराइजेशन बन चुका है, जिसके अंदर देखिए यहाँ पर zero one one that one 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 इनके वेक्टर्स बन चुके हैं। अब आप यदि देखना चाहते हैं कि किसको किस तरीके से वोकेबुलरी के हिसाब से अरेंज किया गया है, तो उसके लिए आप क्या इस्तेमाल करेंगे, सीवी के अंदर जाना है और सीवी के अंदर जाने के बाद सिर्फ वोकेबुलरी अंडरस्कोर को कॉल करना है। दैट जैसे ही रन करेंगे तो देखिए माई को आप यहाँ पर दो नाम दे रहे हैं, मतलब टू नंबर्स भी दे रहे हैं, नेम को यहाँ पर थ्री दे रहे हैं, इसको यहाँ पर वन दे रहे हैं, WsCube Tech को फाइव दे रहे हैं और टेक को यहाँ पे फोर दे रहे हैं, गौरव को क्या दे रहे हैं, जीरो दे रहे हैं, राइट। तो इन्होंने कुछ अरेंज किया है यहाँ पर, जस्ट लाइक जी जो है वो पहले आता है, दैट्स इसको जीरो दिया है यहाँ पर, और इस जो फर्स्ट आता है दैट्स फर्स्ट नंबर दिया है, और उसके बाद यहाँ पर माई को सेकंड दिया है, एंड उसके बाद देखिए यहाँ पर नेम को थर्ड दिया है and WsCube Tech जो है इसके अंदर जो डब्ल्यू है वो सबसे लास्ट में आता है, दैट्स आपके पास फाइव दिया है और टेक को यहाँ पे फोर दिया है। और फिर इसी के हिसाब से इन्होंने क्या किया, एक वेक्टर तैयार किया है यहाँ पर, जो फर्स्ट आपके पास रो आई है, जैसे कि my name is WsCube Tech, right. तो ये आपके पास क्या है, एक रो आई है, तो इस रो को इन्होंने क्या किया, एक आपके पास इस तरह से वेक्टर तैयार किया है। फिर इसके अंदर बात करेंगे तो यहाँ पे भी आपके पास क्या किया है, एक वेक्टर तैयार किया है कुछ इस तरीके से। तो वेक्टर के अंदर क्या किया है इन्होंने, देखें यहाँ पर, तो माई को एज जीरो दिया है, name is WsCube Tech, तो name is WsCube Tech यहाँ पे क्या हो रहा है, I think bar bar repeat हो रहा है, दैट्स उस वजह से वन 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 दिया है यहाँ पर। और उसके बाद माई नेम इज गौरव को यहाँ पे फिर से वन वन दिया है। तो ये पूरा एक वेक्टर तैयार हो चुका है। अब ये जो वेक्टर आपका तैयार हुआ है, ये पूरा वेक्टर आप क्या करते हैं, ए एन एन के अंदर देते हैं। तो ये आपका वेक्टराइजेशन करने की टेक्निक है। वैसे वेक्टराइजेशन करने की बहुत सी और भी अलग अलग टेक्निक्स है, आप टेंसर फ्लो के जरिए कर सकते हैं और NLTK के जरिए भी कर सकते हैं, आ, लेकिन हमारे पास जो सबसे बेस्ट आती है that is a scikit learn library, जिसके जरिए आप वेक्टराइजेशन कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के जरिए हमने क्या देखा, काउंटर वेक्टराइजेशन के बारे में समझा था यहाँ पर किस तरीके से किया जाता है, लेकिन ये कौन सी लाइब्रेरी है, हमारी साइकिट लर्न लाइब्रेरी है। Mouse is running and mouse is working, दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है? यदि मैं आप लोगों से पूछूं कि इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, mouse is running and mouse is working के अंदर क्या डिफरेंस है? देखिए माउस दौड़ रहा है, दैट ये समय समझ में आता है, और माउस इज वर्किंग मतलब माउस वर्क कर रहा है, राइट, माउस काम कर रहा है। तो यदि मैं आप लोगों से यदि ये सवाल पूछता हूं तो आप लोग मुझे क्या आंसर देते हैं कि पहले वाले के अंदर जो माउस के बारे में बात की गई है that is a mouse is चूहा, मतलब जो रैट होता है आपके घर में, दैट इज अ वो आपके पास काम करता है। सेकंड चीज के अंदर जो माउस बात की गई है that is a physical mouse, जो कि हमारे लैपटॉप के अंदर ये होता है माउस, जिसके बारे में बात की गई है, राइट। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि आपके जो वर्ड्स आप यहाँ पर ले रहे हैं, जो दो वर्ड्स यहाँ पे ले रहे हैं that is a mouse and mouse, दोनों के अंदर क्या है, सेम चीज है। देखिए आपके पास जब भी आप NLP के अंदर काम करते हैं तो आपके पास क्या होता है कि सेम वर्ड्स बहुत सारे आते हैं और सेम वर्ड्स के अलग अलग टाइम के अंदर अलग अलग मीनिंग निकलते हैं। यदि मैं बोलूं mouse is working, that is मतलब फिजिकल माउस की बात हो रही है, माउस इज रनिंग का मतलब आपके पास क्या हो रहा है यहाँ पर कि आपके पास जो नेचुरल जो माइक माउस <laughs> होता है यहाँ पर जो दौड़ता है, रैट इज माउस, ठीक है, उसके बारे में बात की गई है। तो ऐसे वर्ड्स के अंदर बहुत ही कॉम्प्लिकेशंस आ जाता है, तो उसी के बारे में आज हम इस पर्टिकुलर वीडियो के जरिए समझने वाले हैं। My name is गौरव और आज के इस वीडियो के जरिए हम बात करेंगे वर्ड सेंस डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। अब ये क्या टेक्निक होती है, तो इस टेक्निक के अंदर हमें ये बताया जाता है कि जब भी आप कोई सेंटेंस इस्तेमाल कर रहे हैं और सेंटेंस के अंदर जो माउस के बारे में बात की गई है वो माउस किस चीज के बारे में बात की गई है। माउस किस चीज के बारे में बात करने का मतलब यहाँ पर यह है कि कौन से माउस के बारे में किस समय बात की गई है।
यदि आपको Python, machine learning, data science and data analysis जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है, इसके लिए WsCube Tech के online एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप हमारी टू डेमो फ्री क्लासेस ले सकते हैं।
जैसे एक छोटे से एग्जांपल के जरिए समझते हैं। यहाँ पर यहाँ पर दो चीजें, यहाँ पर दो अलग अलग मैंने माउस के स्ट्रक्चर्स दिए हैं, दोनों अलग अलग माउस हैं। पहला एक चूहा है और दूसरा क्या है, एक माउस है, मतलब जिसके हम कंप्यूटर माउस को बोलते हैं यहाँ पर। लेकिन जब आप सेंटेंस का इस्तेमाल करते हैं तो आपको नहीं पता होता है कि कौन से माउस के बारे में बात की गई है। तो उस समय आपके पास वर्ड सेंस डॉक्यूमेंटेशन काम करता है और वो आपको बताता है कि यहाँ पर कौन से माउस की बात की गई है।
मतलब यहाँ पे वो जो माउस है दैट इज़ अ रैट या फिर that is a physical mouse जो कंप्यूटर के अंदर काम कर रहा है, राइट। तो यहाँ पे इन दोनों चीजों के बारे में एक्सप्लेनेशन किया जाता है। तो I think I hope so समझ में आ चुका होगा कि क्या चीज के बारे में बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। ओके, जैसे कि मैं एक छोटी सी बात करना चाहूँगा यहाँ पर, जैसे लिखा है I can hear bass sound, मतलब मेरे को यहाँ पर बेस साउंड सुनना है, यहाँ पर मैं बेस साउंड सुन सकता हूँ यहाँ पर। एंड दूसरा लिखा है he likes to eats garlic base, मतलब वो गार्लिक बेस को ईट करना पसंद करता है, राइट। तो अब यहाँ पे देखिए गार्लिक बेस के अंदर जो बेस होता है दैट इज अ बेस, मतलब नीचे वाला तलिया, राइट। मतलब होता है ना यहाँ पर जैसे पिज्जा के अंदर जो नीचे वाला तलिया होता है, दैट्स वो उस बेस के बारे में बात की गई है। लेकिन फर्स्ट लाइन के अंदर क्या किया गया, साउंड के बेस की बात की गई है। साउंड का बेस मतलब होता है उसके बीट्स, मतलब उसके जो बीट्स वगैरह होता है जो साउंड को एक्सप्लेन करता है यहाँ पर, दैट्स उसके बेस के बारे में बात की गई है। तो ये दोनों बेसिकली बहुत ज्यादा डिफरेंस होते हैं आपके पास यहाँ पर सेंटेंस के अंदर। तो इसके बारे में आपके पास वर्ड सेंस डायग्मेटेशन आपको एक्सप्लेन करके बताता है कि ये कौन सा वर्ड किस सेंटेंस के बारे में बताया गया। और इसके लिए जो यूज की जाती है लाइब्रेरी दैट इज NLP की लाइब्रेरी, और NLP की लाइब्रेरी के जरिए से ही एक्सप्लेनेशन किया जाता है। तो आप जरा यहाँ पर इसके जरिए समझते हैं, प्रैक्टिकली समझते हैं कि किसी सेंटेंस के अंदर यदि मुझे ऐसे कुछ चीजें सर्च करनी हो तो मैं कैसे सर्च कर सकता हूँ। तो इसको जरा प्रैक्टिकली समझते हैं, प्रैक्टिकली समझ के इसके बारे में डिस्कशन करते हैं। चलिए तो अब मैं काम करता हूँ यहाँ पर आ, सबसे पहले एक सेंटेंस लेता हूँ, एक्स is equal to एक सेंटेंस लेता हूँ और जस्ट सनराइज के बारे में यहाँ पर सेंटेंस लेते हैं। तो मैं यहाँ पे सनराइज के बारे में यहाँ पर सेंटेंस लेता हूँ, एज ए विकीपीडिया से ले लेते हैं सनराइज के बारे में कि सनराइज क्या है, और फिर उसकी डेफिनेशंस वगैरह हमें पता चल जाएगी यहाँ पर। तो मैं ऐसे कॉपी करता हूँ यहाँ पर और ये स्ट्रिंग के अंदर सनराइज में डाल देता हूँ और फिर से रन कर देते हैं। अब नेक्स्ट क्या है यहाँ पर, मुझे NLT की लाइब्रेरी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो फ्रॉम मैं यहाँ पर जाऊँगा NLT की लाइब्रेरी के अंदर और NLT के अंदर जाके डॉट यहाँ पर आपके पास होता है WSD, मतलब वर्ड सेंटेंस डायग्मेटाइजेशन होता है, दैट उसको आप इंपोर्ट करेंगे और इंपोर्ट के अंदर इसके अंदर लसक्स नाम के आपके इसके अंदर क्लास होती है जिसका आप इस्तेमाल करते हैं। फिर उसके बाद आपके पास क्या आता है फ्रॉम, फ्रॉम के बाद यहाँ पर NLT का इस्तेमाल करना पड़ेगा फिर से, क्योंकि आप यहाँ पर जो वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं दैट्स वो टोकनाइज हुए होते हैं। तो मैं यहाँ पे WD के यहाँ पे टोकनाइज का इस्तेमाल करूंगा और टोकनाइज के जरिए मैं यहाँ पे इंपोर्ट करने वाला हूँ और इंपोर्ट किसे करने वाला हूँ, यहाँ पर वर्ड टोकनाइजर का इस्तेमाल करने वाला हूँ। दैट्स मैंने यहाँ पे इस दोनों को रन कर दिया। अब मुझे लसक के लिए एक यहाँ पे क्लास बनानी पड़ेगी दैट लस्क, एंड उसके अंदर देखिए दो चीजें आपके पास यहाँ पे मांगी जाती है मेजरली। पहला होता है यहाँ पर constant content of sentence and दूसरा होता है आगमेंटेड वर्ड, मतलब जो आप जिस वर्ड को यहाँ पर फैच करके कुछ उसके बारे में इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं दैट्स वो होता है। और पहला आपके पास सेंटेंस होता है, ठीक है। तो सेंटेंस की बात करें तो सेंटेंस हमारे पास एक्स के अंदर है यहाँ पर और इसको टोकनाइज करके देना हमें यहाँ पर, तो दैट्स मैं वर्ड टोकनाइज का इस्तेमाल करूंगा यहाँ पर और वर्ड टोकनाइज के अंदर मैं इस एक्स का इस्तेमाल करने वाला हूँ। अब इसके अंदर मुझे किसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो मुझे देना पड़ेगा। दैट मैं सबसे पहले यहाँ पर जानना चाहूंगा सन के बारे में कि व्हाट इज अ सन, तो दैट्स मैं सन के बारे में इंफॉर्मेशन ले चुका हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये रन हो चुका है। अब जैसे आप एल को रन करेंगे तो ये आपको बताएगा कि सन जो है वो आपके पास सिस्टम के अंदर, मतलब जो आपके पास WSD है, मतलब आपके पास वर्ड सेंटेंस डॉक्यूमेंटेशन की एक लाइब्रेरी है, उस लाइब्रेरी के अंदर सन किस पोजीशंस पे है एंड देन उसके बारे में कौन सी डेफिनेशन दे रखी है वो आपका सब कुछ बता रहा है। यदि आप इसके डेफिनेशन को जानना चाहते हैं दैट्स यहाँ पर आप क्या का इस्तेमाल कर सकते हैं, डेफिनेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसे रन करेंगे तो देखिए यहाँ पर सन के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मिल चुकी है कि सन क्या है। जैसे कहा the star that Is the source of the light, the heat and the plant and solar system. तो उसके बारे में सोलर सिस्टम के अंदर जो प्लांट आपका हीट सिस्टम है उसके बारे में बताया गया। चलिए एक काम करते हैं, कंप्यूटर माउस के बारे में इंफॉर्मेशन लेते हैं। तो मैं यहाँ पे माउस को ढूंढता हूँ, mouse Wikipedia and computer mouse के बारे में इंफॉर्मेशन देखते हैं कि कंप्यूटर माउस के बारे में क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है। A computer mouse is the, बस यहाँ तक ही मैं लूंगा, यहाँ पर ये इतना जो सेंटेंस है इसका इस्तेमाल करूंगा मैं यहाँ पर। और इसको एक काम करते हैं, इसको एक वेरिएबल के अंदर डाल देते हैं। दैट मैं वाई नाम का एक वेरिएबल बनाऊंगा और उसके अंदर ये सारी जो है सेंटेंस वो डाल दूंगा। अच्छा, इसके अंदर काफ़ी प्रॉब्लम्स नहीं है, ठीक है, सही है यहाँ पर, ओके। और मैं इसको रन कर देता हूँ, फिर इसको रन करता हूँ और इस एक्स की जगह मैं अब वाई को इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि मैंने वाई नाम का एक वेरिएबल बनाया है जहाँ पे मैं कंप्यूटर माउस के बारे में जानना चाहूँगा। दैट रन किया और डेफिनेशन को चेक किया, ओके। यहाँ पे ये सन को ही ढूंढ रहा है, अब मैं सन को हटा देता हूँ और यहाँ पे क्या करता हूँ, माउस को लिखता हूँ। तो M O U S E mouse का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। और अब एक बार देखिए फिर से, से इस वाली क्लास को रन करता है, सिक्स नंबर क्लास को रन करता है, सेवन वाली, एट एंड नाइन। तो देखिए माउस के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दे रहा है। The hand operate the electronic device that's control of coordinates of the cursor your computer screens वगैरह। तो आपके पास पूरी एक इन्फॉर्मेशन दे रहा है जो कि पूरी एक किसके बारे में है, माउस के बारे में डिफरेंशिएशन है कि आपका जो कंप्यूटर माउस होता है वो कुछ इस तरह से काम करता है, राइट। तो I think I hope so समझ में आ चुका होगा कि वर्ड सेंटेंस डायग्रामेटाइजेशन क्या काम करता है, कि आपके पास कोई भी वर्ड होता है उस वर्ड के बारे में यदि आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए कि वो वर्ड किस तरह से काम कर रहा है उस सेंटेंस के अंदर, तो उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देता है। तो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हमारे अगली वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ यहीं बने रहिए। Till then, then goodbye.